आज की डेट में बिजनेस वेबसाइट डेवलप करना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। आप वर्डप्रेस की हेल्प से बिना कोडिंग नॉलेज की ऑलमोस्ट किसी भी तरह की वेबसाइट कुछ ही आवर्स में बना करके रेडी कर सकते हो। किसी भी तरह कोडिंग वगैरह की ज़रूरत वाकई आपको नहीं पड़ने वाली है, क्योंकि वर्डप्रेस में हज़ारों थीम्स और plugins अवेलेबल हैं। फ्री वर्जन भी अवेलेबल है, प्रीमियम वर्जन भी अवेलेबल है, जिसकी हेल्प से आप ऑलमोस्ट किसी भी तरह की वेबसाइट को बहुत ईजिली डिज़ाइन एंड डेवलप कर सकते हो। बट सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि जब भी आप कोई थीम अपनी वर्डप्रेस वेबसाइट के लिए चूज़ करते हो तो आपको कुछ फैक्टर्स पे हमेशा ध्यान देना चाहिए, जैसे कि जो थीम आप यूज़ करने वाले हो वो बहुत हैवी थीम तो नहीं है। अगर हैवी थीम होगी, ज़्यादा कोड्स की हेल्प से उस थीम को बनाया होगा या कॉम्प्लेक्स कोड अगर उसमें यूज़ किए गए हैं, तो उस केस में आपकी वेबसाइट बहुत स्लो लोड होगी। वेबसाइट लोडिंग अगर स्लो होगी तो यूज़र एक्सपीरियंस ख़राब हो जाएगा। साथ ही साथ में जो फ्री वर्जन आप यूज़ करते हो किसी भी थीम का, तो हो सकता है उस फ्री वर्जन में ऐसे फीचर्स आपको ना मिलें जिसकी आपको वाकई ज़रूरत है। जैसे मान लीजिए आपको कस्टम हेडर डिज़ाइन करना है, अब कस्टम हेडर आपको फ्री वर्जन में मोस्टली थीम्स में नहीं मिलता है, उसके लिए आपको प्रीमियम थीम परचेज करनी पड़ती है। जैसे अगर ओशन डब्ल्यू पी थीम आप यूज़ करोगे तो उस केस में कस्टम हेडर बनाने के लिए या स्टिकी हेडर बनाने के लिए आपको प्रीमियम वर्जन परचेज करना पड़ता है। तो आज के इस वीडियो में हम यूज़ करने वाले हैं rishi theme का फ्री वर्जन। Rishi theme एक कमाल की थीम है, बहुत लाइट कोडेड थीम है, फास्ट लोड होती है। साथ ही साथ में इसके फ्री वर्जन में आपको इतने सारे प्रीमियम फीचर्स मिलेंगे जो किसी और प्रीमियम थीम में भी आपको नहीं मिलने वाले हैं। सो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको दिखाता हूं कि अभी मैंने एक वेबसाइट rishi theme के ऊपर बना रखी है और मेरी वेबसाइट कितनी फास्ट लोड होती है। गूगल पे हमने पेज स्पीड स्कोर को भी चेक किया है, साथ ही साथ में जीटी मैट्रिक्स पे भी मैंने अपनी साइट की परफॉर्मेंस को चेक किया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये है जीटी मैट्रिक्स का रिजल्ट। ये है मेरी वेबसाइट जो मैंने रिसेंटली डेवलप की है rishi theme की हेल्प से। और यहाँ पे आप देखो जीटी मैट्रिक्स पे ए ग्रेड मुझे मिला है, 91% परफॉर्मेंस है और स्ट्रक्चर वेबसाइट का 92% जाता है, 1.6 सेकंड लोडिंग स्पीड है इसकी और ऑलमोस्ट काफ़ी सारे यहाँ पे पॉजिटिव फैक्टर्स मुझे दिखाई दिए। साथ ही साथ में मैंने चेक किया है गूगल पेज स्पीड इनसाइट के ऊपर भी, तो आप देख सकते हो 95% पेज स्पीड स्कोर यहाँ पर भी मेरी वेबसाइट को मिला है। और ये है rishi theme का home page. So basically Rishi theme के दो वर्जन हैं, फ्री वर्जन भी अवेलेबल है और प्रीमियम वर्जन भी अवेलेबल है। बट राइट now आज के इस वीडियो में हम सिर्फ फ्री वर्जन को यूज़ करने वाले हैं। अब फ्री वर्जन में कौन कौन से फीचर्स आपको मिलते हैं वो मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। सो ये है मेरा वर्डप्रेस का डैशबोर्ड। यहाँ पे देखो आप काफ़ी सारे टैब्स अवेलेबल हैं। आप साइट आइडेंटिटी भी प्ले कर सकते हो, इसके साथ ही साथ में अपनी वेबसाइट की कलर स्कीम को अपने अकॉर्डिंग सेट कर सकते हो कि आपका जो डिफ़ॉल्ट वेबसाइट है कलर है वो किस टाइप का होगा। कुछ कलर कॉम्बिनेशंस वगैरह आप यहाँ पे स्पेसिफाई कर सकते हो। देखिए काफ़ी सारे यहाँ पे कलर पैलेट वगैरह दिया हुआ है, आप अपने अकॉर्डिंग कलर पैलेट वगैरह को यहाँ पे चूज़ कर सकते हो, जस्ट लाइक this. जो भी आपको लगे वैसा आप यहाँ पे कस्टमाइजेशन बहुत ईजिली कर सकते हो। साथ ही साथ में आप यहाँ पे देख सकते हो आप कस्टम हेडर अपने अकॉर्डिंग डिजाइन कर सकते हो। टॉप रो है, मेन रो है, बॉटम रो है, इसमें आप अपने अकॉर्डिंग कस्टम हेडर को बहुत ईजिली डिजाइन कर पाओगे, जो कि आपको किसी अदर फ्री थीम में नहीं मिलता है।
वेयर एज कस्टम फुटर का भी आप यहाँ पे डिजाइनिंग कर सकते हो, अपने अकॉर्डिंग विजेट्स को आप ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हो, कॉपीराइट कंटेंट को अपने अकॉर्डिंग आप चेंज भी कर सकते हो। ये सारे फीचर्स अदर थीम में आपको प्रीमियम वर्जन में ही मिलते हैं, बट rishi theme में फ्री वर्जन में ही आपको ये सारी चीज़ें मिल जाती हैं। इसके बाद है हमारे पास टाइपोग्राफी वाला सेक्शन, जहाँ पे आप अपने अकॉर्डिंग फॉन्ट्स वगैरह सेट कर सकते हो कि बाय डिफॉल्ट हेडिंग का फॉन्ट क्या होना चाहिए, पैराग्राफ का फॉन्ट क्या होना चाहिए, बॉडी टेक्स्ट क्या होना चाहिए, वो सब चीज़ें आप यहाँ से बहुत ईजिली कंट्रोल कर सकते हो। एसईओ का पार्ट भी है, ये थीम 100% एसईओ ऑप्टिमाइज्ड है, यानी अगर आप सही तरीके से एसईओ करते हो अपने ब्लॉग पोस्ट वगैरह का, अपने पेजेस का, तो वो गूगल की किसी भी एसईओ एल्गोरिदम को वॉयलेट नहीं करते हैं। थीम बहुत कमाल की है। इसके साथ ही साथ में पेजेस का, पोस्ट पेज का लेआउट वगैरह यहाँ पे आप डिफाइन कर सकते हो कि ब्लॉग पेज एक्चुअल में किस टाइप का दिखाई देगा। देखिए क्लासिक लेआउट है, ये लिस्टिंग लेआउट है, ये ग्रिड है एंड ये मेसनरी है। दूसरी थीम में आप कंपेयर करके देख लीजिएगा, ये सब आपको प्रीमियम वर्जन में ही मिलेगा, बट ऋषि में आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाता है। इसके बाद काफ़ी सारे और भी यहाँ पे फीचर्स हैं, जैसे कुकी कॉन्सेंट है। अदर थीम्स में आपको plugins इंस्टॉल करने पड़ते हैं कुकी कॉन्सेंट डिस्प्ले करवाने के लिए, बट rishi theme में ये आपको इनबिल्ट ही मिलता है, यानी आपको अलग से कहीं भी परचेज करने की ज़रूरत नहीं है। और यहाँ पर भी दो तरह के डिज़ाइन लेआउट हैं, टाइप वन है, टाइप टू है, and type two left hand side पे यहाँ पे डिस्प्ले होता है। एनीवेज कंटेंट वगैरह आप यहाँ पे इसका चेंज भी कर सकते हो। Let's go back. बाकी और भी काफ़ी सारे कमाल के फीचर्स हैं इस rishi theme के अंदर, जो कि आप यूज़ करके एक ब्यूटीफुल वेबसाइट बना सकते हो। सो आज की डेट में हम कुछ इस टाइप की वेबसाइट बनाने वाले हैं। ये मैंने rishi theme की हेल्प से ही साइट को बनाया हुआ है, आप देख सकते हो। टॉप पे हेडर है जहां पे हमने कुछ कॉन्टैक्ट डिटेल्स वगैरह को पुट किया हुआ है, सोशल मीडिया आइकन्स है विद होवर इफेक्ट। इसके बाद हमने यहाँ पे हेडर पुट किया हुआ है, हेडर स्टिकी है, आप देख सकते हो ये स्टिकी हेडर है, मतलब अगर आप स्क्रॉल डाउन करोगे तो उस केस में हेडर ऊपर स्टिक हो जाएगा। फिर इसके बाद हमने काफ़ी अच्छे यहाँ पे बटन्स वगैरह लिए हैं, इमेजेस लिए हैं, कुछ यहाँ पे कॉलम्स वगैरह बनाए हैं जिसके अंदर हमने कंटेंट पुट किया हुआ है बटन से होवर इफेक्ट के साथ में। Along with that icon list लेकर के हमने कुछ फीचर्स वगैरह को यहाँ स्पेसिफाई किया हुआ है, बैकग्राउंड में भी कुछ इमेजेस वगैरह ली हैं। ये काउंटर्स हैं, मैं एक बार पेज को रिफ्रेश करके दिखाता हूँ कि जब भी आपका पेज लोड होगा तो नंबर डायनेमिकली रन होते हैं जस्ट लाइक this. तो इस टाइप का सेक्शन भी आज हम क्रिएट करने वाले हैं। फिर यहाँ पे डॉक्टर्स का सेक्शन हमने दिया हुआ है और ये है हमारा कस्टम फुटर जिसमें हम सोशल मीडिया लिंक्स वगैरह पुट किए हैं और काफ़ी सारे और भी कंटेंट हमने यहाँ पर रखा हुआ है। आप अपने अकॉर्डिंग कंटेंट यहाँ पर भी चेंज कर सकते हो। Along with that contact us page के ऊपर हमने एक इंक्वायरी फॉर्म क्रिएट किया हुआ है जिसमें कस्टमर अपनी डिटेल फिल करके आपको कॉन्टैक्ट कर सकता है। तो ये भी काफ़ी कमाल का फीचर है। सो rishi theme के ऑलमोस्ट सारे फीचर्स को हमने यूज़ किया है इस पूरे वीडियो में। I mean rishi theme के फ्री वर्जन के सारे फीचर्स को यूज़ किया है और साथ ही साथ में मैंने आपके लिए एक पूरी चेकलिस्ट रेडी की है। इस चेकलिस्ट को फॉलो करके हम पूरी की पूरी वेबसाइट आज बिल्ड करने वाले हैं। सो, यहाँ पे कुछ पॉइंट्स आपके लिए मेंशन हैं, जैसे कि number one, domain name and web hosting, यानी हम डोमेन नेम और Web Hosting परचेज करना सीखेंगे। इसके बाद how we can install WordPress, Then after WordPress के डैशबोर्ड में जितने भी एलिमेंट्स हैं वो मैं आपको दिखाऊंगा। आफ्टर that हम rishi theme का फ्री वर्जन इंस्टॉल करने वाले हैं। Then after rishi theme में काफ़ी सारे रिकमेंडेड plugins होते हैं, उसे हम अपनी वेबसाइट में इंस्टॉल करेंगे। आफ्टर that जितने भी रिक्वायर्ड पेजेस हैं उन्हें क्रिएट करना सीखेंगे, मेन्यूज़ क्रिएट करना सीखेंगे, कस्टम हेडर रेडी करेंगे। हेडर में आप लोगो वगैरह स्पेसिफाई कर सकते हो, मेन्यूज़ को दिखा सकते हो, सर्च बॉक्स वगैरह पुट कर सकते हो, तो ये भी आज हम सीखने वाले हैं। होम पेज के ऊपर कंटेंट पुट करना सीखेंगे, जैसे कि इमेजेस पुट करना है, बटन्स पुट करना है, हेडिंग्स हैं, टेक्स्ट है, ये सारी चीज़ें हम वहाँ पे पुट करना सीखेंगे। कॉन्टैक्ट पेज के ऊपर इंक्वायरी फॉर्म्स क्रिएट करना सीखेंगे, कॉन्टैक्ट डिटेल्स को पुट करना सीखेंगे और एट लास्ट हम एक कस्टम फुटर बनाने वाले हैं। फुटर आपकी वेबसाइट का सबसे बॉटम का पार्ट होता है जो हर एक पेज पे कॉमन होता है। सो ये सारी चीज़ें आज के इस वीडियो में हम कवर अप करने वाले हैं। मेरा नाम है Saddam Kassim, मैं वर्डप्रेस इंस्ट्रक्टर हूं। So without further delays let's start this video. So हमारा फर्स्ट स्टेप है we need to buy a domain name and web hosting. Domain name आपकी वेबसाइट का नाम होता है, जैसे कि Google dot com, Amazon dot com, Sony dot com या कोई भी आप डॉट कॉम डोमेन या डॉट इन डोमेन वगैरह ले सकते हो। और दूसरी होती है web hosting. Web hosting means आपकी वेबसाइट के लिए इंटरनेट पे स्पेस जहां पर आपकी वेबसाइट के कंटेंट को पुट किया जाता है and with the help of web hosting आपकी वेबसाइट इंटरनेट पे लाइव होती है। सो डोमेन नेम और Web Hosting परचेज करने के लिए सिंपली आपको वेबसाइट ओपन करनी है Saddam Kasim dot com then forward slash Hostinger. So right now हम होस्टिंजर की वेबसाइट पे आ चुके हैं और होस्टिंजर काफ़ी सस्ती और काफ़ी अच्छी Web Hosting है as compare to other companies, क्योंकि यहाँ पे जो मंथली होस्टिंग का प्लान है वो सिर्फ 149 इंडियन रुपीज़ पर मंथ से स्टार्ट हो जाता है और डोमेन नेम भी आपको यहाँ पे सिर्फ 75 रुपीज़ पर ईयर का मिल जाएगा। सो Web Hosting परचेज करने के लिए आपको सिंपली होस्टिंग मेन्यू पे क्लिक करना होता है। अब होस्टिंजर में काफ़ी सारे Web Hosting प्लान्स होते हैं, बट मैं आपको रेकमेंड करूंगा कि आप वर्डप्रेस होस्टिंग इंडिया को सेलेक्ट करें, क्योंकि हम यहाँ पे वर्डप्रेस वेबसाइट बनाने वाले हैं और ये Web Hosting वर्डप्रेस के लिए बहुत ही अच्छी होती है। काफ़ी स्पीड अप आपकी साइट हो जाएगी और काफ़ी अच्छे फीचर्स भी आपको वर्डप्रेस के यहाँ पे मिल जाते हैं। सो सिंपली आपको स्टार्ट नाउ पे क्लिक करना होता है और ये हैं कुछ प्राइसिंग प्लान जो इस Web Hosting में ऑफर किए जाते हैं। सो राइट now starting के टाइम में मैं आपको रेकमेंड करूंगा कि आप सिर्फ सिंगल वर्डप्रेस वाले प्लान को सेलेक्ट करें, जिसका प्राइस सिर्फ 99 रुपीज़ पर मंथ होता है और इस प्लान में आप एक वेबसाइट होस्ट कर सकते हो। थर्टी जी बी का एस एस डी स्टोरेज आपको मिलता है, वन बिजनेस ईमेल आपको मिलेगा, इसमें आपको फ्री एस एस एल सर्टिफिकेट भी मिल जाता है। S S L means H T T P S. Right now आप यहाँ पे देखो, ये है पैडलॉक सिंबल। आप जैसे इस पर क्लिक करोगे तो मैसेज लिख करके आता है कनेक्शन सिक्योर। इससे कस्टमर का ट्रस्ट भी बिल्डअप होता है। सो ये पैडलॉक सिंबल आप भी अपनी वर्डप्रेस वेबसाइट में इंटीग्रेट कर पाओगे, बट इस प्लान में आपको फ्री डोमेन नहीं मिलेगा। बट मैं अभी कुछ सेकंड्स में आपको बताने वाला हूँ कि सिर्फ सेवेंटी फाइव रुपीज़ पर ईयर पे आप डोमेन नेम कैसे ले सकते हो। बाकी और भी काफ़ी सारे फीचर्स हैं, वहीं अगर हम बात करें इस वर्डप्रेस स्टार्टर प्लान की, तो इसका प्राइस है one ninety nine rupees per month, जिसमें आप हंड्रेड वेबसाइट होस्ट कर सकते हो। इसका मतलब ये है कि होस्टिंग प्लान सिर्फ एक ही रहेगा और इसमें आप हंड्रेड डोमेन्स को ऐड करके hundred different type of websites को इसी सिंगल प्लान पे होस्ट कर सकते हो। मतलब आपको बार बार होस्टिंग नहीं खरीदनी पड़ेगी, सिर्फ आप बार बार डोमेन परचेज करोगे और एक ही होस्टिंग प्लान पे आप हंड्रेड वेबसाइट्स को आप बिल्ड कर सकते हो। एनीवेज, फर्स्ट ऑफ ऑल हम स्टार्ट करते हैं सिंगल वर्डप्रेस प्लान से। आपको सिंपली ऐड टू कार्ट पे क्लिक करना होता है। ओके, तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये है बिलिंग साइकिल। अब होस्टिंग या तो आप एक मंथ के लिए ले सकते हो या फिर ट्वेल्व मंथ्स के लिए ले सकते हो, दो साल के लिए ले सकते हो या सीधे चार साल के लिए ले सकते हो। अब इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है अगर आपने वन मंथ का सेलेक्ट किया है तो प्राइस आपको यहाँ पे महंगी मिलेगी, दो सौ निन्यानवे रुपये पर मंथ का कॉस्ट होता है, यानी एक महीने के बाद फिर से आपको तकरीबन तीन सौ रुपये पे करने पड़ेंगे। वहीं अगर हम सेलेक्ट करते हैं ट्वेल्व मंथ्स, दैट मीन्स एक साल की अगर आप होस्टिंग ले लेते हो तो आपको ये प्राइस पड़ जाएगी around one forty seven rupees and eighty seven पैसे पर मंथ, यानी कि एक साल की Web Hosting आपको पड़ती है सिर्फ एक हज़ार सात सौ चौहत्तर रुपये एंड बत्तीस पैसे। तो जितनी ज़्यादा बिलिंग साइकिल यहाँ पे बढ़ाते चले जाओगे उतना ही प्राइस आपका कम होता जाता है। इसके बाद हम स्क्रॉल डाउन करते हैं। अब यहाँ पे क्रिएट अकाउंट का ऑप्शन आ रहा है। या तो आप मैनुअली अपना ईमेल यहाँ पे एंटर कर सकते हो या फिर आप सोशल लॉगिन के थ्रू भी अकाउंट क्रिएट कर सकते हो। तो यहाँ पे गूगल का भी ऑप्शन दिया हुआ है, फेसबुक का भी ऑप्शन यहाँ पर दिया हुआ है। तो किसी भी ऑप्शन पे, किसी भी आइकन पे आप क्लिक करके यहाँ पर एक अकाउंट क्रिएट कर सकते हो। आफ्टर दैट होस्टिंजर काफ़ी सारे पेमेंट गेटवेज को सपोर्ट करता है, जैसे क्रेडिट कार्ड्स है, यूपीआई है, पेटीएम है। सो जो भी आपके पास पेमेंट मेथड अवेलेबल है आप यहाँ से उसको सेलेक्ट करके पेमेंट करके इस Web Hosting प्लान को परचेज कर सकते हो। और यहाँ पर आपको एक चीज़ और भी देखनी है, एक कूपन कोड अप्लाई किया गया है सद्दाम सेवन, जिसकी हेल्प से आपको काफ़ी सारा डिस्काउंट मिल जाता है। एक बार हम इस कूपन कोड को पहले यहाँ से हटा लेते हैं। तो अब आप देखो प्राइस कितना हो गया, पाँच हज़ार छः सौ सात रुपये छत्तीस पैसे। तो आपको simply have a coupon code पहले क्लिक करना है और यहाँ पर आप कूपन कोड अप्लाई करोगे Saddam and then number seven. After that आपको प्लस पे क्लिक करना होता है और देखो इसके बाद आपको काफ़ी अच्छा डिस्काउंट यहाँ पर मिल जाता है। अप्रॉक्स चार सौ रुपये आपके यहाँ पे सेव हो गए। सो आफ्टर दैट आपको simply submit secure payment button पे क्लिक करना होता है। जैसे ही आपको पेमेंट सक्सेसफुल हो जाएगा, इसके बाद आपको वेलकम ईमेल आ जाएगा होस्टिंजर की तरफ से। सो सक्सेसफुल पेमेंट करने के बाद आपको सिंपली लॉगिन करना होता है अपने होस्टिंजर अकाउंट में। तो यहाँ पे टॉप पे आप देख सकते हो साइन इन का बटन दिया हुआ है। इन केस अगर ये पेज आपके एंड पे क्लोज हो जाता है तो आपको सिंपली वेबसाइट ओपन करनी होगी, that is Hostinger dot in. Okay, और यहाँ पे आप नेक्स्ट टाइम आओगे, आपको सिंपली लॉगिन पे क्लिक करना होता है और यहाँ पर जा कर के आप अपने अकाउंट में लॉगिन करोगे। सो मैं फटाफट अपने होस्टिंजर अकाउंट में लॉगिन कर लेता हूँ।
Okay, so I have successfully logged in into my Hostinger account. अभी तक हमने होस्टिंग परचेज़ कर ली है। जब आप होस्टिंजर में लॉगिन करोगे तो आपके एंड पे भी होस्टिंग वाला इस टाइप का टैब दिखाई देगा और यहाँ पर आपने जो भी होस्टिंग प्लान परचेज़ किया होगा उसका नाम लिख करके आएगा। ये मेरा बिजनेस प्लान है हंड्रेड वेबसाइट्स वाला, दैट इज़ द रीज़न यहाँ पे वर्डप्रेस स्टार्टर होस्टिंग लिख करके आ रहा है। बट जो प्लान आप परचेज़ करोगे उसका नाम यहाँ पे लिख करके आएगा। एनीवेज, यहाँ पे आप देख सकते हो ये लिखा हुआ है एस एस एल सर्टिफिकेट एक्टिवेशन, यानी कि आप अपने डोमेन नेम के ऊपर एस एस एल को इंटीग्रेट कर सकते हो। यहाँ पे सेटअप का बटन भी दिया हुआ है, बट एक्चुअल में अभी इन दोनों ऑप्शंस में से हमें किसी को भी टच नहीं करना है। रीज़न ये है कि अभी तक हमने डोमेन नेम परचेज नहीं किया है और एस एस एल सर्टिफिकेट सिर्फ डोमेन नेम पर ही इंस्टॉल होता है। सो हमारा नेक्स्ट स्टेप है we need to buy a domain name. So यहाँ पर टॉप पे दिया हुआ डोमेन्स का menu, let's click on it. Okay, अब आपको simply get a new domain पे यहाँ पर क्लिक करना होता है या फिर आप लेफ्ट हैंड साइड पे भी क्लिक कर सकते हो get a new domain. Now जो भी डोमेन नेम आपने अपने बिजनेस के लिए सेलेक्ट कर रखा है या डिजायर्ड डोमेन है आपका, उस डोमेन नेम को आप इस बॉक्स में एंटर करोगे। यहाँ पर अगर आप प्राइस देखोगे, डॉट कॉम डोमेन का प्राइस है nine dollar and ninety nine cents, ये पर ईयर का प्राइस है। वहीं अगर डॉट ऑनलाइन डोमेन आप लेते हो तो इसका प्राइस है सिर्फ ज़ीरो पॉइंट नाइन नाइन डॉलर्स, यानी कि एक डॉलर से भी कम प्राइस है। अगर इंडियन रुपीज़ में आप कन्वर्ट करोगे तो ये होता है अप्रॉक्स सेवेंटी फाइव रुपीज़। तो आप सिंपली यहाँ पे अगर प्रैक्टिस कर रहे हो तो उस केस में आप डॉट ऑनलाइन डोमेन ले सकते हो। सो लेट्स से मैं यहाँ पे एक डोमेन नेम सर्च करता हूँ, मेडी house dot online. After that हमें सर्च पे क्लिक करना होता है। अगर ये डोमेन नेम किसी और ने परचेज नहीं किया होगा तो हमें मिल जाएगा। सो आप यहाँ पे देख सकते हो मैसेज लिख करके आ रहा है domain is available, green tick भी यहाँ पे बना हुआ है और प्राइस है सिर्फ zero point nine nine dollar per year. एक साल के बाद इसका प्राइस फिर थर्टी फाइव डॉलर के अराउंड हो जाएगा। बट अगर आप प्रैक्टिस कर रहे हो तो उस केस में फर्स्ट ईयर के लिए इतना कम प्राइस पे करने में कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं होनी चाहिए। आप सिंपली बाय नाउ पे क्लिक करो। ओके, अब यहाँ पे ये आपसे पूछेगा ड्यूरेशन, कितने साल के लिए आपको इस डोमेन को रजिस्टर करना है। तो मैं आपको रेकमेंड करूँगा आपसे वन ईयर यहाँ पे सेलेक्ट करो, जिसका प्राइस सिर्फ होता है वन डॉलर से भी कम। एंड देन आफ्टर यहाँ पे आप देख सकते हो पेमेंट मेथड वगैरह दिया हुआ है। राइट नाउ मैंने अपना पेपाल का पेमेंट मेथड सेट कर रखा है, तो पेपाल के थ्रू ही मैं यहाँ पे पेमेंट करूँगा। ओके, सो मैंने डोमेन नेम सक्सेसफुली परचेज कर लिया है। अब इसके बाद हमें डोमेन की प्रोफाइल कंप्लीट करनी होती है, यानी ये डोमेन नेम किसके नाम पे रजिस्टर्ड है, आपका एड्रेस वगैरह। सो आपको सिंपली यहाँ पे फिल करना होता है अपना डिटेल वगैरह, क्योंकि जब तक आप ये डिटेल फिल नहीं करोगे तब तक ये डोमेन नेम का रजिस्ट्रेशन कंप्लीट नहीं होगा। सो मेरी ऑलरेडी एक एग्जिस्टिंग प्रोफाइल है जो यहाँ पे सिलेक्टेड है। आप चाहो तो न्यू प्रोफाइल भी ऐड कर सकते हो ऐड न्यू प्रोफाइल पे क्लिक करके। सो राइट नाउ फिलहाल मैं यहाँ पे यूज़ करने वाला हूँ अपनी एग्जिस्टिंग प्रोफाइल को, दिस वन।
Okay, after that finish registration पे क्लिक कर देंगे और ये डोमेन नेम मेरे नाम पे रजिस्टर्ड हो जाएगा। ओके, सो यहाँ पे हम देख सकते हैं कंफर्मेशन मैसेज आ चुका है, you are almost there, your contact information is under review, we will inform you about your domain registration status in short while. यानी कि अब होस्टिंजर की टीम मेरी डिटेल्स को वेरीफाई कर रही है। अगर मेरी डिटेल्स सही हैं तो ये डोमेन नेम बहुत ही जल्दी मेरे अकाउंट में डिस्प्ले होने लग जाएगा। तो हम सिंपली यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। सो आप यहाँ पे देख सकते हो डोमेन का स्टेटस एक्टिव है, ईमेल वेरिफिकेशन भी वेरीफाइड हो चुका है, ये नेम सर्वर्स वगैरह होते हैं। अब वापस हम चलते हैं होस्टिंग वाले मेन्यू पे। ये है hosting, let's click on it. Okay, अब यहाँ पे देखो जितने भी डोमेन ऑलरेडी मेरे अकाउंट में एग्जिस्टिंग है वो यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। नाउ मैं एक बार एक काम कर लेता हूँ, 25 की लिस्ट यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ। ओके, सो फिलहाल वो डोमेन नहीं आ रहा है जो डोमेन मैंने अभी रिसेंटली परचेज़ किया है। इसके लिए हमें एक काम करना होता है, आपको ऐड वेबसाइट पे पहले क्लिक करना होगा और यहाँ पर आपको अपना डोमेन नेम एंटर करना होता है। सो लेट्स से मेडी हाउस डॉट ऑनलाइन और यहाँ पर आप कुछ भी पासवर्ड वगैरह क्रिएट कर सकते हो। ये पासवर्ड हालांकि किसी काम का नहीं है बट हम फिर भी क्रिएट कर लेते हैं। And then after we need to click on add website. Okay, यहाँ पे आ चुका है message website created successfully. Now let's go back on the home menu. Okay, अब आप यहाँ पे देखो होम मेन्यू पे हमारा डोमेन नेम भी डिस्प्ले हो रहा है Medi house dot online. Now domain name भी परचेज कर लिया है, Web Hosting भी परचेज कर ली है। अब इस डोमेन के ऊपर हमें एसएसएल सर्टिफिकेट को इंस्टॉल करना है। तो यहाँ पे आप देखो एसएसएल सर्टिफिकेट एक्टिवेशन लिखा हुआ है। आप सिंपली सेटअप पे क्लिक करोगे, एक पॉपअप यहाँ पे आ जाएगा। अब जिस डोमेन के ऊपर आपको एसएसएल इंस्टॉल करना है उस डोमेन को आप यहाँ से सेलेक्ट करोगे। आपके केस में हो सकता है डोमेन नेम ऑलरेडी यहाँ पे दिखाई देगा, तो मैं सिंपली ड्रॉप डाउन से सेलेक्ट करूँगा जो हमने डोमेन अभी परचेज किया, that is Medi house dot online. Install S S L पे क्लिक करते हैं, कुछ ही सेकंड्स में एसएसएल हमारे डोमेन पे इंस्टॉल हो जाएगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हो your SSL is being installed for this one in the background. H T T P S will be automatically forced on your domain. यानी अब जब भी कोई आपकी वेबसाइट ओपन करेगा मेडी हाउस डॉट ऑनलाइन या जो भी डोमेन आपने परचेज़ किया हुआ है तो उसके आगे ऑटोमेटिकली एच टी टी पी एस लग जाएगा, जो कि सिक्योरिटी का एक प्रोटोकॉल है। So let's click on close. Okay, scroll down करते हैं तो आप यहाँ पे देख सकते हो मेडी हाउस डॉट ऑनलाइन पे अभी एस एस एल इंस्टॉल हो रहा है। अब एक बार एक काम कर लेते हैं, इस डोमेन नेम को यहाँ से पहले कॉपी कर लेंगे हम और इसे न्यू टैब में ओपन करके देख भी लेते हैं कि एक्चुअल में क्या हो रहा है हमारे डोमेन पर। सो राइट now अब देखो यहाँ पे एक एरर मैसेज आ गया, हम्म, we are having trouble finding that site, यानी कि ये वेबसाइट अभी फाउंड नहीं हो सकती है। कोई इशू नहीं है बिकॉज यहाँ पे एसएसएल अभी इंस्टॉल हो रहा है। सो आपको कुछ मिनट्स यहाँ पे वेट करना होता है और उसके बाद हम अपने डोमेन नेम के ऊपर वर्डप्रेस को इंस्टॉल करेंगे। सो अब हम वापस चलते हैं होस्टिंग मेन्यू पे। ओके, नाउ यहाँ से फिर से हम 10 सेलेक्ट करेंगे, 25 जितने डोमेन सब दिखाई देंगे। नाउ आपको अपने डोमेन नेम के जस्ट बाद जो मैनेज बटन लिखा हुआ है उस पर क्लिक करना होगा ताकि इसका कंट्रोल पैनल ओपन हो जाएगा और यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शंस आपको देखने को मिलेंगे।
इस मैसेज पे ध्यान मत दीजिए, your domain is not pointing to Hostinger, ये एक टेम्प्रेरी एरर भी हो सकती है, तो इसको आप एज इट इज़ छोड़ सकते हो। नाउ यहाँ पर देखो काफ़ी सारे ऑप्शंस दिए हुए हैं, जैसे कि आप यहाँ पर देखो ईमेल अकाउंट्स दिया है, यानी आप बिजनेस ईमेल यहाँ से क्रिएट कर सकते हो। बिजनेस ईमेल का मतलब ऐसे ईमेल अकाउंट जो आपके डोमेन नेम पे बेस्ड होंगे, जैसे कि info at medi house dot online, यानी कि आपको जी मेल डॉट कॉम वाला ईमेल नहीं क्रिएट करना है, आपके डोमेन नेम के बेस्ड ईमेल से आप यहाँ पे क्रिएट कर सकते हो। नाउ स्क्रॉल डाउन करते हैं और यहाँ पर देखिए आपको एक ऑप्शन मिलेगा ऑटो इंस्टॉलर। आपको इस वर्डप्रेस पे नहीं जाना है, आपको क्लिक करना होता है ऑटो इंस्टॉलर पे। ओके, एक नई स्क्रीन आपके सामने लोड हो जाएगी। नाउ स्क्रॉल डाउन करते हैं और आप यहाँ पे देख सकते हो ये दिया हुआ है वर्डप्रेस। तो आप यहाँ पे सिंपली सेलेक्ट पे क्लिक करके वर्डप्रेस अपने डोमेन नेम पे इंस्टॉल करोगे। सो इस टाइप का पॉपअप आ जाएगा। ये आपसे कुछ डिटेल्स पूछेगा, जैसे कि वेबसाइट का टाइटल। सो राइट नाउ मैं यहाँ पे टाइटल डाल दूंगा मेडी हाउस, ठीक है। बाद में टाइटल हम चेंज भी कर सकते हैं। यहाँ पे हमें एंटर करना होता है अपना एडमिनिस्ट्रेटर ईमेल। सो मैं यहाँ पे अपना ईमेल एड्रेस एंटर कर देता हूँ, ताकि इन केस अगर मैं पासवर्ड वगैरह भूल गया तो पासवर्ड रीसेट हो जाएगा। ये ईमेल बेसिकली किसके लिए है, मेरे वर्डप्रेस इंस्टॉलेशन के लिए है। अब दो चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं, एक होता है एडमिनिस्ट्रेटर यूज़र नेम और दूसरा एडमिन पासवर्ड। ये दोनों चीज़ें हमारी वेबसाइट के बैकएंड में लॉगिन करने के लिए होती हैं। सो आप यहाँ पे बहुत केयरफुली अपना यूज़र नेम क्रिएट करोगे जो कि अल्फ़ा न्यूमेरिक कैरेक्टर्स का हो सकता है, और पासवर्ड भी आप यहाँ पे क्रिएट कर सकते हो। ओके, आफ्टर दैट एडवांस्ड को एक बार एक्सपैंड कर लेते हैं। आप यहाँ पे देखो ये है डोमेन नेम, यानी अब आपको सेलेक्ट करना होता है कि किस डोमेन के ऊपर आप वर्डप्रेस इंस्टॉल करने वाले हो। सो मेडी हाउस डॉट ऑनलाइन तो ऑलरेडी सेलेक्टेड है। इसके पहले आप देखो ये लिखा हुआ है एच टी टी पी, हमने ऑलरेडी एस एस एल अपने डोमेन नेम पे इंस्टॉल कर लिया है, तो आप यहाँ से सेलेक्ट करोगे H T T P S. Okay, और ये एंटर सब डायरेक्टरी वाले बॉक्स को आपको बिल्कुल एम्प्टी छोड़ देना है, इसमें कुछ भी आप एंटर नहीं करोगे। डेटाबेस वाले सेक्शन को भी एज इट इज़ छोड़ दीजिए, पासवर्ड वगैरह कुछ भी क्रिएट करने की ज़रूरत आपको नहीं है। Then after we need to click on next. Okay, अब आप यहाँ पे देख सकते हो ये है select language English, already selected है। फिलहाल आपको यहाँ पे कुछ भी टच नहीं करना है, आप सिंपली इंस्टॉल बटन पे क्लिक कीजिए। कुछ ही सेकेंड्स में वर्डप्रेस आपके डोमेन नेम पे इंस्टॉल हो जाएगा। ओके, सो आप यहाँ पे देख सकते हो वर्डप्रेस ऑलरेडी इंस्टॉल हो चुका है और ये वर्डप्रेस के यानी होस्टिंजर में जो वर्डप्रेस से कुछ कोर फीचर्स दिए होते हैं वो ऑलरेडी यहाँ पे डिस्प्ले हो रहे हैं। अब जैसे कि आप जानते ही हो हमने ऑलरेडी एस एस एल अपने डोमेन नेम पे इंस्टॉल कर लिया है, तो यहाँ पर आपको फोर्स एच टी टी पी एस को इनेबल करना होगा ताकि आपकी वेबसाइट के जितने भी पेजेस हैं मेन डोमेन से लेकर के इंटरनल पेजेस वो सब एच टी टी पी एस के साथ में ही ओपन होंगे। नाउ वर्डप्रेस हमने ऑलरेडी इंस्टॉल कर लिया है अपने डोमेन नेम के ऊपर। एक बार फिर से अपने डोमेन पे चलते हैं और इसको रिफ्रेश करके देखते हैं कि एक्चुअल में कोई चेंजेस हुए या नहीं।
सो आप यहाँ पे देख सकते हो पहले एक एरर पेज आ रहा था, नाउ यहाँ पर एक डिफ़ॉल्ट वेबसाइट बन करके आ गई है। दैट मीन्स जब भी आप वर्डप्रेस इंस्टॉल करते हो तो बाय डिफ़ॉल्ट एक थीम इंस्टॉल हो जाती है और एक बेसिक सी वेबसाइट ऑटोमेटिकली आपके लिए बन करके रेडी हो जाती है। अब हमें कुछ नेक्स्ट स्टेप्स में इस पूरी की पूरी वेबसाइट को कस्टमाइज करना होगा with the help of Rishi theme. हम पूरी वेबसाइट को बहुत ही स्टनिंग, बहुत ही अमेजिंग बनाने वाले हैं। सो ये बेसिकली कहलाता है फ्रंट एंड। फ्रंट एंड यानी जब भी कोई यूजर डोमेन नेम एंटर करके आपकी वेबसाइट को ओपन करेगा तो जो व्यू उसके सामने आता है उसे हम कहते हैं front end. So WordPress website को क्रिएट करने के लिए, पेजेस क्रिएट करने के लिए, मेन्यूज क्रिएट करने के लिए हमें इस वेबसाइट के बैक एंड में लॉगिन करना होगा। बैक एंड यानी एडमिन पैनल। तो उसके लिए सिंपली आपको अपने डोमेन नेम के जस्ट बाद लगाना होता है forward slash, then W P, then hyphen का सिंबल लगाइए and then A D M I N. So ये बेसिकली वर्डप्रेस के एडमिन का डिफ़ॉल्ट लॉगिन यूआरएल होता है। अब यहाँ पर आपको अपना यूज़र नेम एंटर करना है, वो यूज़र नेम जो आपने वर्डप्रेस के इंस्टॉलेशन के टाइम पे क्रिएट किया था। सो आपको याद होगा मैंने क्रिएट किया था सद्दाम 789 और यहाँ पर हम एंटर कर देंगे password like this. After that we have to click on login. Okay, so हम सक्सेसफुली अपने वर्डप्रेस वेबसाइट में लॉगिन हो चुके हैं और ये एरिया कहलाता है बैकएंड, यानी कि एडमिन पैनल, जहां से आप पूरी की पूरी वेबसाइट को कंट्रोल करोगे। हर एक एलिमेंट को आप यहां से एडिट कर सकते हो, चेंज कर सकते हो एंड डिलीट कर सकते हो। लेफ्ट हैंड साइड पे आपको काफ़ी सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं, जैसे कि पोस्ट। आपने ब्लॉग पोस्ट वगैरह का नाम सुना होगा, लोग ब्लॉगिंग वगैरह करते हैं तो जो पोस्ट आर्टिकल्स राइट किए जाते हैं वो इस सेक्शन से राइट करते हैं। इसके बाद ये है मीडिया का सेक्शन। आप अपनी वर्डप्रेस वेबसाइट पे पेजेस पे जितना भी कंटेंट अपलोड करने वाले हो, चाहे वो इमेजेस है, वीडियोज़ है या किसी भी तरह की फाइल है, वो सब मीडिया लाइब्रेरी में जा करके स्टोर होती है। फिर है हमारे पास पेजेस सेक्शन। पेजेस से हम सारे पेजेस क्रिएट करते हैं, just like home, about, contact, services. So अभी आने वाले कुछ मिनट्स में हम पेजेस वगैरह क्रिएट करने वाले हैं। Then after we have this comment section. So जितने भी लोग आपके आर्टिकल्स पे, पोस्ट पे कमेंट करते हैं वो सारे कमेंट्स यहाँ पे आपको दिखाई देंगे। इसके बाद है अपीयरेंस। अपीयरेंस में आप थीम्स इंस्टॉल कर सकते हो। अब ये थीम होती क्या है एक्चुअल में? Theme is a package of style sheets, यानी काफ़ी सारे स्टाइल शीट्स होते हैं जिसका पैकेज होता है थीम, और थीम इंस्टॉल करने से आपकी वेबसाइट का डिज़ाइन स्पेसिफाई होता है कि एक्चुअल में आपकी वेबसाइट किस टाइप की दिखाई देगी या आपकी वेबसाइट का कलर स्कीम वगैरह क्या होगा। सो ओवरऑल अगर हम एक सेंटेंस में बात करें तो थीम आपके वेबसाइट के पूरे के पूरे डिज़ाइन को स्पेसिफाई करती है कि एक्चुअल में आपकी वेबसाइट किस टाइप की दिखने वाली है। Then after we have this plugins. अब plugins क्या चीज़ है? Plugins are basically kind of small software, small scripts जो आपकी वेबसाइट में फीचर्स को, फंक्शनैलिटीज़ को ऐड करता है। जैसे मान लीजिए अगर आपको कॉन्टैक्ट फॉर्म क्रिएट करना है तो आप कॉन्टैक्ट फॉर्म के प्लगइन को यूज़ करोगे, क्योंकि contact form is a kind of functionality.
जो आपकी वेबसाइट में इंटीग्रेट होती है। तो ये सारी चीज़ें अभी हम करने वाले हैं। आफ्टर that users का सेक्शन है जहाँ से आप और भी एडमिन यूज़र्स या सब्सक्राइबर्स वगैरह के अकाउंट यहाँ से आप मैनुअली क्रिएट कर सकते हो। यहाँ पे फिर टूल्स का ऑप्शन दिया हुआ है, इसकी फिलहाल हमें ज़रूरत नहीं पड़ेगी। सेटिंग्स भी है, इसमें थोड़े बहुत ऑप्शन हम बाद में यूज़ करने वाले हैं, जस्ट लाइक रीडिंग्स है, परमालिंक्स है। और एट लास्ट आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा लाइट स्पीड कैश। ये लाइट स्पीड कैश बेसिकली एक डिफॉल्ट प्लगइन है जो होस्टिंजर हमारी वर्डप्रेस वेबसाइट में ऑटोमेटिकली इंस्टॉल कर देता है। इस प्लगइन की हेल्प से आपकी वेबसाइट की स्पीड इंप्रूव हो जाती है। सो मैं आपको हमेशा रेकमेंड करूंगा, जब भी आप वर्डप्रेस को फर्स्ट टाइम इंस्टॉल करोगे होस्टिंजर सर्वर पे, तो इसके बाद आपके सामने ये लाइट स्पीड का ऑप्शन यहाँ पे आता है। इस ऑप्शन पे जाकर के एक बार आपको यहाँ पर पर्ज ऑल एल एस कैश पे क्लिक करना होता है, ताकि जितनी भी डिफॉल्ट कैश मेमोरी आपकी वेबसाइट पे स्टोर हो गई है वो सब क्लियर हो जाएगी। ओके, इसके बाद हम एक काम करते हैं, एक न्यू टैब में अपनी वेबसाइट का मेन डोमेन नेम ओपन कर लेते हैं। वंडरफुल। सो नाउ यहाँ पे अब आप देखोगे टॉप पे एक आपको ब्लैक बार दिखाई देगा, ठीक है। ये ब्लैक बार सिर्फ उन लोगों को ही दिखाई देगा जिन्होंने ऑलरेडी ब्राउजर में एडमिन में लॉगिन कर रखा है। ये ब्लैक बार सबको दिखाई नहीं देगा। मतलब अगर कोई एंड यूजर आपकी वेबसाइट के ऊपर आता है, कोई नॉर्मली कोई भी विजिटर अगर ओपन करेगा आपके साइट को, तो ये ब्लैक पट्टी जो यहाँ पे दिखाई दे रही है टॉप पे, ये उसको नहीं दिखने वाली है। Now our next step is we have to install the Rishi theme. Rishi एक काफ़ी कमाल की थीम है, काफ़ी लाइट वेटेड थीम है। सो rishi theme को डाउनलोड करने के लिए सिंपली आपको वेबसाइट ओपन करनी है rishi theme dot com. So basically Rishi theme में दो वर्जन्स अवेलेबल हैं, free theme भी अवेलेबल है और प्रीमियम थीम भी अवेलेबल है। बट free theme की हेल्प से आज हम पूरी की पूरी वेबसाइट बनाने वाले हैं और मैं आपको एक्चुअल में दिखाऊंगा कि free theme में भी इतने सारे प्रीमियम फीचर्स आपको मिल जाते हैं जो किसी और कंपनी की थीम में आपको नहीं मिलने वाले हैं। So first of all Rishi theme को डाउनलोड करने के लिए आपको simply download Rishi for free पे क्लिक करना होता है। एक पॉपअप आपके सामने आ जाएगा। इस पॉपअप में आपको फर्स्ट ऑफ ऑल अपना ईमेल एड्रेस एंटर करना होता है। So let's enter my email address. इसके बाद आप अपना नाम एंटर कर दीजिए and you can enter your last name as well. After that simply आपको डाउनलोड नाउ पे क्लिक करना है और कुछ ही सेकंड्स में आपका ऑर्डर कंप्लीट हो जाएगा without paying even a single penny. So यहाँ पे आप देख सकते हो लाइसेंस की वगैरह भी दी हुई है, फिलहाल इसको एज इट इज़ छोड़ दीजिए। ये दी हुई है rishi theme, आप सिंपली इस लिंक पे क्लिक कीजिए और ये थीम आपके कंप्यूटर पे डाउनलोड हो जाएगी। मैंने ऑलरेडी इस थीम को डाउनलोड कर रखा है, ये है rishi theme. सो मुझे फिलहाल इसको डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं है, बट सेम प्रोसेस आपको रिपीट करना है अगर आपको rishi theme को अपने कंप्यूटर पर डाउनलोड करना है, ठीक है। अब नेक्स्ट स्टेप है कि हम इस थीम को अपनी वर्डप्रेस वेबसाइट में इंस्टॉल कैसे करेंगे। सो इंस्टॉल करने के लिए सिंपली आपको अपीयरेंस में माउस होवर करना होता है and then you can see over here themes. Let's click on it. Okay, now at the very top आपको मिलेगा ऐड न्यू का button, let's click on it.
ओके, नाउ यहाँ पर देखिए अपलोड थीम का एक बटन आ चुका है। वैसे काफ़ी सारे फ्री थीम्स यहाँ पे अवेलेबल हैं, बट जैसा कि मैं आपको पहले बता चुका हूँ rishi theme काफ़ी अच्छी थीम है और फ्री वर्जन में भी काफ़ी सारे आपको एडवांस फीचर्स मिल जाते हैं। तो आपको फिलहाल यूज़ करना है rishi theme. यहाँ पे आप सिंपली अपलोड थीम बटन पे क्लिक करोगे, इस टाइप का ब्राउज नाउ का बटन आएगा, लेट्स क्लिक ऑन इट. और थीम आपने जहाँ पर भी डाउनलोड कर रखी है अपने कंप्यूटर पे, उसको आप सिंपली अपनी वर्डप्रेस वेबसाइट में इंस्टॉल करोगे। तो यहाँ पर यह है rishi theme जो कि डॉट जिप फॉर्मेट में डाउनलोड होती है। आप सिंपली इसको ओपन कीजिए and then install and activate this theme. Okay, let's activate it. All right, so Rishi theme successfully install और एक्टिवेट हो चुकी है। अब एक काम करते हैं, थीम हमने इंस्टॉल कर ली है। मैंने आपको बताया था कि थीम आपकी वेबसाइट के डिज़ाइन को स्पेसिफाई करती है। तो थीम इंस्टॉल करने के बाद हम चलते हैं अपने फ्रंट एंड पे, एक बार इस पेज को रिफ्रेश करके देखते हैं कि चेंजेस हुए हैं या नहीं। सो आप यहाँ पे देख सकते हो डिज़ाइन में चेंजेस हो चुकी हैं। पहले कुछ और थीम थी जिसका नाम था 2022, but right now Rishi theme कुछ इस टाइप की दिखाई देती है। I know अभी ये काफ़ी अच्छा नहीं लग रहा है। रीज़न इज़ कि यहाँ पे सिर्फ एक डिफ़ॉल्ट, अ, ब्लॉग पेज डिस्प्ले हो गया है। ये साइड बार कहलाता है। यहाँ पे हेडर में कोई लोगो नहीं है, कोई मेन्यूज़ वगैरह नहीं है और फुटर में भी बाय डिफ़ॉल्ट जो rishi theme के क्रेडिट्स हैं वो पड़े हुए हैं। तो पूरे के पूरे इस पेज को हम कस्टमाइज़ करने वाले हैं। एक बहुत ही अमेजिंग होम पेज आज हम बनाने वाले हैं। सो बेसिकली मेरे पास ऑलरेडी rishi theme पे बना हुआ एक डेमो साइट है। इस साइट को आज हम अपनी वेबसाइट में क्रिएट करने वाले हैं। आप देख सकते हो काफ़ी कूल वेबसाइट है। ये मेडिकल इंस्टीट्यूट वगैरह की साइट हो सकती है, किसी क्लिनिक की साइट हो सकती है, किसी डॉक्टर के लिए आप इस टाइप की साइट बना सकते हो। Alright, so now theme installation complete हो गया है। अब हमारा नेक्स्ट स्टेप है we have to create pages. तो पेजेस क्रिएट करने के लिए सिंपली आपको पेजेस मेन्यू पे पहले होवर करना है और यहाँ पे देखो दो ऑप्शंस आ रहे हैं, ऑल पेजेस है और ऐड न्यू है। फर्स्ट ऑफ ऑल हम ऑल पेजेस पे क्लिक करते हैं। ओके, सो जितने भी पेजेस आपकी वेबसाइट में ऑलरेडी बने होंगे वो सारे पेजेस आपको यहाँ पर दिखने वाले हैं। बट एक्चुअल में प्राइवेसी पॉलिसी का पेज और सैम्पल पेज हमने क्रिएट किया नहीं था, तो ये कहाँ से आ गया? जब आप फर्स्ट टाइम वर्डप्रेस को इंस्टॉल करते हो तो उस टाइम पे दो पेजेस बाय डिफॉल्ट आपकी वर्डप्रेस वेबसाइट में क्रिएट हो जाते हैं। सो राइट नाउ मैं आपको रेकमेंड करूंगा इन पेजेस को हम यहाँ से कंप्लीटली डिलीट करने वाले हैं। डिलीट करने के लिए देखो जैसे आपने प्राइवेसी पॉलिसी पे माउस ओवर किया, यहाँ पे आ गया ट्रैश का option, let's click on it. Okay, ये पेज डिलीट हो गया। In the same way sample page को भी ट्रैश कर देते हैं। नाउ पेजेस क्रिएट करने से पहले एक स्टेप और हमें कंप्लीट करना है। आप यहाँ पर देखो इंस्टॉल ऋषि कंपेनियन, ये बेसिकली एक rishi theme का डिफॉल्ट प्लगइन है। जब आप इस प्लगइन को इंस्टॉल कर लोगे तो कुछ एडवांस फीचर्स आप अपनी वेबसाइट में यूज कर सकते हो, just like extensions, demo starter templates और काफ़ी सारे और भी एसेंशियल फीचर्स हैं जो rishi theme आपको प्रोवाइड करती है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको सिंपली इंस्टॉल ऋषि कंपेनियन पे क्लिक करना होता है और ये प्लगइन आपकी वेबसाइट में इंस्टॉल हो चुका है। अब जैसा कि आप देख सकते हो एक नया डैशबोर्ड आपके सामने आ गया। तो यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शंस दिए हुए हैं, ये सब आपको सिर्फ rishi theme में ही मिलेगा। सो, यहाँ पर कुछ टैब्स आपको देखने को मिलते हैं, जैसे कि होम टैब है, स्टार्टर साइट्स है, तो सबको वन बाय वन हम एक्सप्लोर करेंगे।
होम टैब के नीचे आपको मिलेगा साइट आइडेंटिटी। साइट आइडेंटिटी का मतलब एक ऐसा ऑप्शन जहां से आप अपनी वेबसाइट के लिए लोगो सेट कर सकते हो, साइट का टाइटल वगैरह चेंज कर सकते हो। साइट का टाइटल मीन्स जैसा हमने यहाँ पे मेडी हाउस लिख रखा है, तो इसे चेंज करके आप कुछ भी यहाँ पे पुट कर सकते हो। Then after we have colour settings. Colour settings means आपकी वेबसाइट का डिफ़ॉल्ट कलर स्कीम क्या होगा वो आप यहाँ से सेट कर सकते हो। टाइपोग्राफी सेटिंग का मतलब जो फॉन्ट स्टाइल वगैरह आप यूज़ करने वाले हो हेडिंग्स में, पैराग्राफ टेक्स्ट में, वो क्या होगी। फिर लेआउट सेटिंग्स है यहाँ पे, हेडर बिल्डर यानी कस्टम हेडर भी आप यहाँ पे बहुत ईजिली क्रिएट कर सकते हो। कुछ ब्लॉक की सेटिंग्स यहाँ पे दी हुई है, देन पेज सेटिंग्स हैं, साइड बार सेटिंग्स है, फुटर बिल्डर भी है, यानी आप फुटर अपने हिसाब से कस्टमाइज भी कर सकते हो। तो इन सारे ऑप्शंस पे हम बाद में आएंगे। नाउ यहाँ पर दिया हुआ है स्टार्टर साइट्स, यानी rishi theme में जो पहले से ही बनी बनाई वेबसाइट्स हैं जिन्हें आप डेमो साइट्स भी कह सकते हो, उनको आप सिर्फ वन क्लिक में ही इंपोर्ट कर सकते हो। तो यहाँ पे फिलहाल हम डेमो साइट को इंपोर्ट नहीं करने वाले हैं बिकॉज मैं आपको सारी चीज़ें स्क्रैच से सिखाने वाला हूँ, बिगनिंग से सिखाने वाला हूँ। अब इसके बाद हम चलते हैं एक्सटेंशंस वाले टैब पर। एक्सटेंशंस मतलब कुछ एक्सटेंशंस अवेलेबल हैं जिन्हें आप अपनी वेबसाइट में इंस्टॉल कर लो, जैसे कि कुकीज़ कॉन्सेंट है। आजकल आपने काफ़ी सारी वेबसाइट्स पे देखा होगा, जैसे ही आपको साइट ओपन करते हो तो नीचे एक्सेप्ट कुकीज़ का ऑप्शन आता है, आपको कुकीज़ वगैरह एक्सेप्ट या डिक्लाइन करनी होती है। सो ये वो प्लगइन है जो आपकी वेबसाइट में जीडीपीआर रेगुलेशंस के अकॉर्डिंग कुकीज़ कॉन्सेंट को इंटीग्रेट कर देगा। आप सिंपली इस एक्सटेंशन को एक्टिवेट कर दो और ये आपकी वेबसाइट में वन क्लिक में ही इंटीग्रेट हो जाएगा। ओके, आफ्टर दैट यहाँ पे कस्टमाइजर रीसेट है, फिलहाल इसे एक्टिवेट करने की ज़रूरत नहीं है। फिर यहाँ पे परफॉर्मेंस के लिए एक एक्सटेंशन दिया हुआ है, enable this extension in order to enable performance related settings. फिलहाल इसको भी एज इट इज छोड़ देते हैं। यहाँ पे दिया हुआ है रीडिंग प्रोग्रेस बार, इसको भी मैं आपको बाद में समझाऊंगा कि एक्चुअल में ये एक्सटेंशन आपके लिए क्या करता है। ये बेसिकली ब्लॉग पेज पे वर्क करता है। जब कोई भी यूजर सिंगल ब्लॉग पोस्ट को रीड करेगा और जैसे जैसे वो स्क्रॉल डाउन करता जाएगा तो जितना परसेंटेज ऑफ कंटेंट उसने रीड कर लिया है उसके अकॉर्डिंग प्रोग्रेस बार अपने आप कंप्लीट होता जाता है। देन आफ्टर सोशल शेयरिंग का यहाँ पे ऑप्शन दिया हुआ है, आप सोशल शेयरिंग के आइकन्स को वन क्लिक में एक्टिवेट कर सकते हो। सो राइट नाउ आप इसे एक्टिवेट कर लो। ओके, स्क्रॉल अप करते हैं। अब हम चलते हैं यूजफुल plugins में। Rishi theme के डेवलपर्स ने पहले से ही कुछ ऐसे plugins आपके लिए अवेलेबल करवा रखे हैं जो आपकी वेबसाइट बिल्डिंग में काफ़ी यूजफुल हैं, काफ़ी हेल्पफुल हैं, जैसे कि affiliate X Gutenberg blocks for affiliate marketing. इस प्लगइन को आप चाहो तो यूज़ कर सकते हो अगर आप अपनी वेबसाइट में एफिलिएट मार्केटिंग यूज़ करने वाले हो। राइट नाउ इसको हम एक्टिवेट नहीं करेंगे, बट हमारे पास कुछ और प्लगइन है जैसे Elementor page builder. Elementor page builder एक ऐसा प्लगइन है जो आपकी वेबसाइट में कंटेंट को बिना कोडिंग के क्रिएट करने में हेल्प करता है। तो आप सिंपली इस प्लगइन को इंस्टॉल और एक्टिवेट कर लीजिए। आफ्टर दैट ये है woocommerce प्लगइन जिसकी हेल्प से आप अपनी वेबसाइट में शॉपिंग कार्ट को इंटीग्रेट कर सकते हो और आप कोई भी प्रोडक्ट ऑनलाइन सेल कर सकते हो, whether it is a physical product और a digital product. And then we have this contact form seven plugin जिसकी हेल्प से आप कॉन्टैक्ट फॉर्म वगैरह क्रिएट कर सकते हो, बट फिलहाल इस प्लगइन को आपको एक्टिवेट करने की जरूरत नहीं है बिकॉज elementor पेज बिल्डर पहले से ही फॉर्म का एक विजेट अवेलेबल होता है जिसकी हेल्प से आप कॉन्टैक्ट फॉर्म क्रिएट कर सकते हो विदाउट राइटिंग कोड।
यहाँ पर एक प्लगइन और भी है elementor के लिए जो कि है mega elements add-ons for elementor. इसे भी आप इंस्टॉल और एक्टिवेट कर लीजिए। ओके, आफ्टर दैट यहाँ पे चेंज लॉग है, यानी जो कुछ भी, अ, rishi theme में अपडेट्स वगैरह आएंगी उसकी सारी डिटेल आपको चेंज लॉग वाले पेज पे मिलती रहेगी। सो करंट वर्जन है 1.1.2 जिस टाइम मैं इस वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूँ। ओके, अब हम चलते हैं वापस पेजेस वाले सेक्शन पे, ऑल पेजेस पे, और हम सभी रिक्वायर्ड पेजेस को यहाँ पे क्रिएट करेंगे। So at the very top आपको ऑप्शन मिलेगा ऐड न्यू का, let's click on it. Okay, so ये by default Gutenberg page builder आपकी वेबसाइट में इंस्टॉल्ड और एक्टिवेटेड होता है और इस गटनबर्ग पेज बिल्डर का ही ये पॉपअप है, इसे आप यहाँ से क्लोज कर दीजिए। एंड then यहाँ पे आप देख सकते हो ऐड टाइटल का एक बॉक्स दिया हुआ है, आप सिंपली यहाँ पे क्लिक करो और जो भी आपका पेज का नेम होने वाला है उसे आप यहाँ पे टाइप कर दोगे, जस्ट लाइक होम। ओके, अभी फिलहाल हम सिर्फ पेज का नाम यहाँ पे असाइन करेंगे एंड then पब्लिश कर देते हैं। एक बार फिर से कंफर्मेशन आ गया, पब्लिश कर दीजिए। तो हमने फिलहाल अभी एक ब्लैंक पेज बना लिया है जिसका नाम है होम। यहाँ पे आप देखो व्यू पेज का ऑप्शन आ गया, एक बार इसे न्यू टैब में ओपन कर लेते हैं। ओके, और यहाँ पे आप देख सकते हो कुकीज़ का भी ऑप्शन अवेलेबल है, आप एक्सेप्ट या डिक्लाइन कर सकते हैं। सो राइट नाउ हम इसे एक्सेप्ट कर लेते हैं और ये हमने एक पेज बना लिया है जिसका नाम है होम, ये है पेज का टाइटल और राइट साइड में ये जो एरिया आ रहा है इसे हम कहते हैं साइड बार। सो इस साइड बार को भी हम आगे रिमूव करना सीखेंगे। फिलहाल ये एक ब्लैंक पेज है, दैट इज़ द रीज़न यहाँ पे कोई भी कंटेंट नहीं है। इसी तरह से जितने भी रिमेनिंग पेजेस हैं उनको हम फटाफट क्रिएट कर लेते हैं। अब वापस वर्डप्रेस के डैशबोर्ड में जाने के लिए आप देखो टॉप लेफ्ट कॉर्नर पे वर्डप्रेस का लोगो है, सिंपली आप इस पर क्लिक करोगे और आप वापस वर्डप्रेस के डैशबोर्ड में पहुंच जाओगे। वन बाय वन फिर से आपको ऐड न्यू पे क्लिक करना होता है और अदर पेजेस को आप क्रिएट कर लो। ऑल राइट, सो हमने टोटल पांच पेजेस यहाँ पे क्रिएट किए हैं, home, about us, contact us, gallery and services. अब हम चलते हैं अपने फ्रंट पेज पे। एक बार फ्रंट पेज को रिफ्रेश करके देखते हैं कि जितने पेजेस हमने क्रिएट किए हैं वो मेन्यूज़ में ऐड हो गए या नहीं। सो आप यहाँ पे देख सकते हो राइट नाउ पांचों के पांच पेज हमारे मेन्यू में ऐड हो चुके हैं, बट ये मेन्यू हमने क्रिएट नहीं किया है क्योंकि अगर आप यहाँ पे देखोगे तो ऑर्डर बिल्कुल भी सही नहीं है। पहले अबाउट अस आ रहा है, देन कॉन्टैक्ट अस है, फिर गैलरी है, फिर होम है, फिर सर्विसेज है। तो अब हमारा नेक्स्ट स्टेप है how we can create menu, यानी आप अपने हिसाब से मेन्यूज़ क्रिएट करोगे, मेन्यूज़ के ऑर्डर्स को आप चेंज कर सकते हो। सो, अब मेन्यूज़ क्रिएट करने के लिए वापस हमें वर्डप्रेस के डैशबोर्ड में जाना होता है और यहाँ पर आप देखो अपीयरेंस का एक मेन्यू दिया होता है। अपीयरेंस को जैसे ही आप माउस होवर करोगे तो आपको फोर्थ मेन्यू यहाँ पे मिलेगा, menus. Let's click on it. Okay, so यहाँ से हम पूरे के पूरे मेन्यूज़ अपनी वर्डप्रेस वेबसाइट के लिए क्रिएट करने वाले हैं। नाउ यहाँ पर आप देखो ऑलरेडी मेन्यूज़ बने हुए हैं, बट हो सकता है आपके एंड पे इस टाइप से बने हुए मेन्यू ना दिखाई दें। तो मैं फर्स्ट ऑफ ऑल एक काम करूँगा, सारे मेन्यूज़ को हम एक साथ पहले यहाँ डिलीट कर देते हैं। मैं सारे मेन्यूज़ को डिलीट करके दोबारा आपको स्टार्टिंग से बताऊँगा कि किस तरह से हमें मेन्यू को क्रिएट करना है। Okay, so first of all आप देखो यहाँ पे मेन्यू नेम लिखा है। यहाँ पे आप मेन्यू ग्रुप का एक नाम डालोगे, जस्ट लाइक मेन मेन्यू। आप कुछ भी नाम दे सकते हो, this is just for your reference. Now लेफ्ट हैंड साइड पे आप देखो पेजेस दिया हुआ है। जितने भी पेजेस आपने पेजेस वाले सेक्शन में क्रिएट कर रखे होंगे वो सारे पेजेस आपको यहाँ पे दिखाई देंगे। ये मोस्ट रिसेंट वाला टैब है, आपको व्यू ऑल पे क्लिक करना है और वो सारे पेजेस आपको यहाँ पर दिख जाएंगे। अब यहाँ पर अगर आप गौर करोगे तो आप देखो होम नाम के दो पेजेस हैं, एक ये है एक ये है, बट हमने तो सिर्फ एक ही होम पेज बनाया था। तो एक्चुअल में होता क्या है, जब आप फर्स्ट टाइम वर्डप्रेस को इंस्टॉल करते हो तो यहाँ पर बाय डिफ़ॉल्ट एक होम नाम का कस्टम लिंक बन जाता है। तो फिलहाल अभी हम कस्टम लिंक पे नहीं जाते हैं, हम सारे पेजेस को यहाँ से सेलेक्ट करेंगे और मैं आपको बताऊंगा कि एक्चुअल में कौन सा पेज ऐसा है जो हमने क्रिएट किया था। आपने सारे पेजेस को यहाँ से सेलेक्ट कर लिया, then just click on add to menu और कुछ ही सेकंड्स में यहाँ पे ये डिस्प्ले हो जाएगा। ठीक है, अब आप यहाँ पे गौर करो, देखो ये वाला भी होम है और ये भी होम है, है ना। इस वाले होम के जस्ट नेक्स्ट में लिखा हुआ है कस्टम लिंक, बट यहाँ पे क्या लिखा है, पेज, यानी ये वो वाला होम मेन्यू है जो हमने क्रिएट किया था। मतलब पेजेस वाले सेक्शन में होम नाम का पेज हमने क्रिएट किया था, वो ये वाला है लिंक। ठीक है, तो हमें इस वाले को यहाँ से हटाना होगा। अब इसको डिलीट करने के लिए सिंपली आपको एरो पे क्लिक करना होता है और यहाँ पे देखो रिमूव का ऑप्शन आ गया, लेट्स क्लिक ऑन इट. ठीक है, ये हट गया। इसके बाद अब हमें ऑर्डर चेंज करना है। सबसे पहले होम आना चाहिए, तो मेन्यू में बहुत अच्छा तरीका है, आप इसके ऑर्डर को बहुत ईजिली अरेंज कर सकते हो। सिंपली आप होम के ऊपर माउस रखो, इसे ड्रैग कर दो सबसे टॉप पर लाइक दिस, तो होम सबसे फर्स्ट में आ जाएगा। इसके बाद अबाउट अस है। नाउ अब कॉन्टैक्ट अस हमें सबसे लास्ट में डिस्प्ले करवाना है, तो इसे ड्रैग करके आप सबसे लास्ट में ड्रॉप कर दो लाइक दिस। ठीक है, अगर आप गैलरी और सर्विसेज के ऑर्डर को भी चेंज करना चाहते हो तो सेम तरीके से आप ये भी कर सकते हो। आफ्टर दैट जब आपने ये सारी सेटिंग कर ली है, then just click on create menu. Okay, now अब हम एक बार होम पेज को रिफ्रेश करके देखते हैं कि कोई चेंजेस हुए या नहीं। सो राइट नाउ आप यहाँ पे देखो ऑर्डर में कोई भी चेंजेस नहीं हुए। रीज़न ये है कि अभी हमने सिर्फ मेन्यू क्रिएट किया है, बट एक छोटी सी सेटिंग हमें rishi theme में करनी होती है। आप वापस वर्डप्रेस के बैकएंड में चलो और यहाँ पे हमें जाना होता है rishi theme के ऑप्शन पे। ये आपको अपीयरेंस के अंडर में ही मिलेगा rishi theme. ओके, सो यहाँ पे होम टैब पर आप देखो फिफ्थ ऑप्शन दिया हुआ है header builder, let's click on it. Okay, so ये हेडर का पैनल देखिए यहाँ पे लोड हो चुका है। नाउ यहाँ पर दिया हुआ है मेन्यू वन, आप इस एरो पे क्लिक कीजिए। ओके, नाउ यहाँ पर आप देखो सेलेक्ट मेन्यू का एक ऑप्शन दिया हुआ है। राइट नाउ है डिफॉल्ट, यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना होगा मेन मेन्यू, क्योंकि मेन मेन्यू नाम का हमने मेन्यू क्रिएट किया था। सो अब आप देखो ऑर्डर भी सेम आ चुका है। इसके बाद हम पब्लिश कर देंगे और एक बार अपने फ्रंट पेज को रिफ्रेश करके देख लेते हैं। ओके, सो सारे मेन्यूज़ आप देख सकते हो प्रॉपर तरीके से अरेंज हो चुके हैं एग्जैक्टली जैसा हमने बैकएंड से किया था। सो इस तरह से आप मेन्यूज़ क्रिएट कर सकते हो अपनी वर्डप्रेस वेबसाइट में with the help of Rishi theme.
अब हमारा नेक्स्ट टास्क है that we have to put a logo in our header. So right now अगर आप यहाँ पे देखोगे मेडी हाउस का एक टेक्स्ट लिखा हुआ है। बेसिकली ये साइट टाइटल है, सेम साइट टाइटल है जो हमने पुट किया था at the time of WordPress installation. So अब इस बेसिक से टेक्स्ट की जगह हम एक लोगो पुट करने वाले हैं। लोगो बेसिकली एक ग्राफिक इमेज होती है। अगर आपके पास लोगो ऑलरेडी अवेलेबल है तो आप डायरेक्टली यहाँ पे अपलोड कर पाओगे। अगर आपके पास लोगो अवेलेबल नहीं है तो इस केस में आप डायरेक्टली कैनवा डॉट कॉम पर जाकर के एक फ्री ऑफ कॉस्ट लोगो बना सकते हो। यहाँ पे आपको किसी भी तरह की ग्राफिक डिज़ाइनिंग स्किल की ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है। ओके, सो ऑलरेडी मैंने rishi theme के डेमो का लोगो यहाँ पे अपने पास डाउनलोड कर रखा है, तो उस लोगो को ही मैं अपलोड करने वाला हूँ। बट ऐसा आपको अपने केस में नहीं करना है, ये सिर्फ लर्निंग एजुकेशनल पर्पज़ के हिसाब का वीडियो है, इसलिए मैं ऐसा करके आपको सिर्फ डेमोन्स्ट्रेशन के पर्पज़ से दिखा रहा हूँ। अब लोगो अपलोड करने के लिए आपको सिंपली मैं एक बार फिर से वर्डप्रेस के डैशबोर्ड में चल के दिखा देता हूँ कि एक्चुअल में आपको कहाँ से लोगो वगैरह अपलोड करना होता है। ओके, एक बार इस बैकएंड को हम रिफ्रेश कर लेते हैं। नाउ यहाँ पर आप देखो अपीयरेंस, इसमें आपको मिलेगा option customise. Let's click on it. तो सेम पैनल फिर से ओपन हो जाएगा। नाउ यहाँ पर हमें जाना होता है हेडर टैब पर। Let's click on it. Okay, अब आपको देखो फोर्थ ऑप्शन यहाँ पे मिलने वाला है लोगो। नाउ जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करोगे अंडर जनरल टैब आपको सबसे फर्स्ट पे ऑप्शन मिल जाता है सेलेक्ट लोगो। सो आप यहाँ पे सिंपली क्लिक कीजिए, इस टाइप का ये पॉपअप आपके सामने आ जाएगा। अपलोड फाइल्स टैब पर ये है सेलेक्ट फाइल्स का button, let's click on it और हम अपने डेस्कटॉप से लोगो अपलोड कर सकते हैं। सो राइट now ये लोगो हमने अपने मीडिया लाइब्रेरी में देखिए अपलोड कर लिया है और ये है इसका साइज़ 148 पिक्सल इसकी विड्थ है और 50 पिक्सल इसकी हाइट है। सो इससे मिलते जुलते साइज़ का ही लोगो आप भी अपनी वेबसाइट में अपलोड कीजिएगा। Now let's click on select. Okay, so आप देख सकते हो यहाँ पे लोगो आ गया, बट साइट का टाइटल भी डिस्प्ले हो रहा है। नाउ अब यहाँ पे देखो rishi theme में काफ़ी सारे कस्टमाइजेबल ऑप्शंस अवेलेबल होते हैं जो अदर किसी थीम में अवेलेबल नहीं है। यहाँ पे लोगो स्टाइल दिया हुआ है। अब आपके पास तीन ऑप्शंस हैं, या तो आप सिर्फ लोगो दिखा सकते हो, या लोगो के साथ में आप टाइटल दिखा सकते हो, या लोगो टाइटल एंड टैगलाइन तीनों चीज़ें आप दिखा सकते हो। सो यहाँ पर बेसिकली हम सेलेक्ट करेंगे लोगो, क्योंकि right now by default logo and title selected है, that is the reason logo और टाइटल दोनों आ रहा है। आप सिंपली लोगो सेलेक्ट कर दीजिए तो टाइटल यहाँ से गायब हो जाएगा। ओके, आफ्टर दैट यहाँ पे लोगो की मैक्सिमम विड्थ दी हुई है 150 पिक्सल। आप जितनी विड्थ चाहें उतनी सेट कर सकते हैं। मैं आपको रेकमेंड करूंगा जितना बड़ा आपका लोगो है उतनी ही आप यहाँ पे मैक्सिमम विड्थ को सेलेक्ट कर दीजिए। तो 148 पिक्सल हमारे लोगो की विड्थ थी, वो हमने यहाँ पे सेट कर दिया है। और इस ऑप्शन को आप यहाँ से डिसेबल कर दीजिएगा, साइट टाइटल। वैसे से कोई फ़र्क पड़ने वाला नहीं है बिकॉज हमने ऑलरेडी लोगो स्टाइल में सिर्फ लोगो सेलेक्ट कर रखा है, बट इसे भी आप यहाँ से डिसेबल ही कर दो। ओके, आफ्टर दैट आप सिंपली पब्लिश पे क्लिक कीजिए और ये चेंजेस परमानेंटली सेव हो जाते हैं। यहाँ पे कोई भी टेम्परेरी इशू आ रहा है, इसमें आपको ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है। हम सिंपली अपने होम पेज को रिफ्रेश कर लेते हैं, I mean the front page. Okay, so अब आप यहाँ पे देख सकते हो लोगो आ चुका है, मेन्यूज आ चुके हैं, ठीक है। अब हम वापस चलते हैं rishi theme के डेमो साइट पे और यहाँ पे आप देखो हेडर के जस्ट टॉप पे एक बार और दिया हुआ है। बेसिकली इसे हम टॉप बार भी कहते हैं। तो इस टाइप का बार भी हम क्रिएट करने वाले हैं जिसमें हमारे पास कॉन्टैक्ट डिटेल्स होंगी, ईमेल एड्रेस होगा और टॉप राइट कॉर्नर पे कुछ सोशल मीडिया के आइकन्स भी हम यहाँ पे पुट करने वाले हैं जो कि हमारे सोशल मीडिया पेजेस से कनेक्टेड होंगे। अब अगर आप कोई और थीम यूज़ करोगे तो उसके लिए आपको उसका प्रीमियम वर्जन परचेज करना पड़ेगा, बट rishi theme में ये सारी चीज़ें आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाती हैं। तो वापस हम कस्टमाइज स्क्रीन पे चलते हैं और यहाँ पर आपको बैक में जाना होगा। ओके, सो ये है हमारा हेडर का सेक्शन जहाँ से हम हेडर को डिज़ाइन कर सकते हैं। अब rishi theme में एक बड़ी अच्छी चीज़ दी हुई है कि आप डेस्कटॉप हेडर भी यहाँ पे डिज़ाइन कर सकते हो, प्लस मोबाइल के लिए भी आप सेपरेट हेडर यहाँ पे डिज़ाइन कर पाओगे। सो फर्स्ट ऑफ ऑल हम चलते हैं डेस्कटॉप हेडर पे और डेस्कटॉप व्यू के अकॉर्डिंग हम यहाँ पे हेडर को डिज़ाइन करने वाले हैं। सो ये बेसिकली है टॉप रो का सेक्शन। यहाँ पे आप विजेट्स को ड्रॉप कर सकते हो। लेफ्ट हैंड साइड पे देखो ये है बटन विजेट, आप इसे ड्रॉप कर सकते हो। कॉन्टैक्ट के विजेट को ड्रॉप कर सकते हो, एच टी एम एल कोड आप लिख सकते हो। लोगो और मेन्यू हम ऑलरेडी यूज कर चुके हैं अपनी मेन रो में, इसलिए यहाँ पे देखिए इस टाइप का आइकन नहीं दिख रहा है। So first of all top row में हमें कॉन्टैक्ट डिटेल्स को डिस्प्ले करवाना है। तो ये है देखिए कॉन्टैक्ट्स, इसे सिंपली आप यहाँ से ड्रैग करके इस पूरे सेक्शन के अंदर आप ड्रॉप कर सकते हो लाइक दिस, ठीक है। तो कॉन्टैक्ट हमने यहाँ पे ड्रॉप कर दिया है। इसके बाद नीचे हम फिर से स्क्रॉल डाउन करते हैं और ये है सोशल्स यानी सोशल मीडिया आइकन्स, इसे आप ड्रॉप कर दो राइट हैंड साइड पे लाइक दिस, ठीक है। अब कॉन्टैक्ट डिटेल सेट करने के लिए सिंपली आपको कॉन्टैक्ट्स वाले विजेट पे माउस होवर करना होता है। आपको ये पेंसिल टाइप का आइकन आएगा which is called an edit icon, just click on it. Okay, जैसे आप इस पर क्लिक करोगे लेफ्ट हैंड साइड पे आप देख सकते हो इसका पैनल ओपन हो चुका है, यानी ऑप्शन पैनल है। ईमेल वाले टैब में आप ईमेल सेट करोगे, जो भी आपका बिजनेस ईमेल है या आप जो भी ईमेल डिस्प्ले करवाना चाहते हो। सो फर्स्ट ऑफ ऑल इस एरो पे क्लिक कीजिए, ये सेक्शन एक्सपैंड हो जाएगा। नाउ यहाँ पर दिया हुआ है टाइटल ईमेल, तो आप देख सकते हो प्रीव्यू में भी ईमेल यहाँ पे लिख करके आ रहा है, उसके जस्ट नीचे ईमेल एड्रेस मेंशनड है। तो अगर आप चाहो तो इस टाइटल को भी चेंज कर सकते हो, but I am just leaving it as it is. Content में हम अपना ईमेल एड्रेस यहाँ पे पुट कर सकते हैं, just like Saddam Kassim at the rate Hotmail dot com. Okay, और यहाँ पर आप मेल टू में लगा सकते हो अपना ईमेल एड्रेस, ताकि कोई भी यूजर जब डायरेक्टली क्लिक करेगा तो उस केस में उसका डिफॉल्ट ईमेल क्लाइंट ओपन हो जाएगा और यूजर को मैनुअली इस ईमेल एड्रेस को एंटर नहीं करना पड़ेगा। ओके, इसी तरह से हम यहाँ पे फ़ोन नंबर भी पुट कर सकते हैं। Let's remove this dummy number from here और यहाँ पे मैं नंबर पुट कर देता हूँ। ओके, इसी तरह से इस नंबर को भी हम क्लिक टू कॉल कर सकते हैं।
लाइक this, ठीक है। After that we can click on publish. अब इसके बाद हमें सेट करना है सोशल मीडिया पेजेस के लिंक्स। तो आप यहाँ पे सोशल वाले आइकन पे आओगे and then click on this pencil icon. So इसकी सेटिंग भी लेफ्ट हैंड साइड ओपन हो जाएगी। बट आप यहाँ पे देखो एरो वगैरह नहीं है, यानी अगर आपको अपने फेसबुक पेज का लिंक सेट करना है तो वो ऑप्शन आपको यहाँ पे नहीं मिलने वाला है। इसके लिए देखो नीचे टेक्स्ट लिखा हुआ है, you can add links to your social media profiles here, है ना। हेयर का लिंक यहाँ पे है, इस पे आप राइट क्लिक कीजिए, then open link in new tab. मतलब न्यू टैब में हम अपने पेजेस के सोशल मीडिया लिंक्स को यहाँ पे सेट करने वाले हैं। ओके, सो आप यहाँ पे देखो इसने डायरेक्टली सोशल नेटवर्क्स का पेज ओपन कर दिया है। अब यहाँ पर आप अपने सोशल मीडिया पेजेस के लिंक्स वगैरह पुट कर सकते हो, एच टी टी पी एस के साथ में ही पुट कीजिएगा like this, and then you can click on publish. अब हम वापस प्रीवियस टैब पे चलते हैं और जितने भी सोशल मीडिया पेजेस के लिंक्स हमने इस स्क्रीन पे पुट किए हुए हैं उन सारे आइकन्स को हम यहाँ पे ऐड करने वाले हैं। So by default Facebook, Twitter और इंस्टाग्राम का लिंक ऑलरेडी यहाँ पे ऐड हो जाता है। साथ ही साथ में मैंने I think YouTube का भी लिंक पुट किया था, वर्डप्रेस का भी पुट किया था। सो देखिए मैंने वर्डप्रेस को यहाँ पे सेलेक्ट करके ऐड जैसे ही करेंगे तो यहाँ पे वर्डप्रेस का आइकन भी आ जाएगा और टॉप पे भी देखो वर्डप्रेस का आइकन डिस्प्ले हो रहा है। इसी तरह से हम यूट्यूब का आइकन भी यहाँ से सेलेक्ट कर लेते हैं। So let's find out the YouTube, okay this one add कर देते हैं। सो इस तरह से आप आइकन्स वगैरह ऐड करते चले जाओगे। Then we can click on publish. Okay, इसके बाद हम अपने फ्रंट पेज को एक बार रिफ्रेश करके देख लेते हैं। ओके, सो अब आप यहाँ पे देखो हमने टॉप रो भी ऐड कर ली है, इसमें कॉन्टैक्ट डिटेल्स हैं, साथ ही साथ में सोशल मीडिया पेजेस के लिंक्स भी हमने यहाँ पे पुट किए हुए हैं। अब कुछ और सेटिंग्स भी करते हैं, जैसे अगर आप देखोगे आइकन्स यहाँ पे डिस्प्ले नहीं हो रहे हैं तो हम एक काम करते हैं, आइकन्स के कलर्स वगैरह सब कुछ चेंज करेंगे। अभी फिलहाल हम सोशल नेटवर्क वाले स्क्रीन को बंद कर देते हैं। Now let's go back. Now अब हमें वापस कॉन्टैक्ट्स वाले ऑप्शन पे जाना होगा और यहाँ पे हम जंप करेंगे डिज़ाइन टैब पर। सो अब आप यहाँ पे देख सकते हो फॉन्ट्स कलर भी आप यहाँ से चेंज कर पाओगे, आइकन कलर चेंज कर सकते हो, आइकन का बैकग्राउंड भी यहाँ से आप चेंज कर सकते हो, ठीक है। तो बेसिकली आइकन्स कलर में देखिए आपको दो कलर्स के ऑप्शन मिलते हैं, एक होता है इनिशियल यानी नॉर्मल स्टेट में आइकन कलर क्या रहेगा, और दूसरा होवर यानी जब आप माउस पुट करोगे तो आइकन का कलर क्या हो जाएगा, है ना। देखिए ये नॉर्मल स्टेट है, ये होवर स्टेट है, नॉर्मल एंड देन होवर। तो एक काम करते हैं, नॉर्मल स्टेट में हम इसके कलर को कर देते हैं ब्लू लाइक दिस, ठीक है, और होवर करने पे ये कलर हो जाएगा black. Okay, so I think that looks much better. इसके बाद हम इन सारे चेंजेस को पब्लिश कर देंगे and then we can refresh our front page. I think यहाँ पे कैश मेमोरी की यहाँ प्रॉब्लम है, so let's clear the cache. Okay, so अब आप यहाँ पे देख सकते हो ब्लू कलर के आइकन आ गए इनिशियल स्टेट में, बट जैसे ही मैं इस पर माउस ओवर करूंगा ये ब्लैक हो जाता है। तो इस टाइप से आप हेडर को रेडी करोगे। इसके बाद अगर आप एक चीज़ पे और ध्यान दोगे तो यहाँ पे जो मेन रो है यानी जो मेन हेडर की रो है, इसमें कंटेंट है ये लोगो और ये menus and then search icon. अब इस पूरे कंटेंट के ऊपर और नीचे आप देखो एक्स्ट्रा वाइट स्पेस है, यानी इस पूरे मेन रो की जो हाइट है वो काफ़ी ज़्यादा है। तो हम एक काम कर सकते हैं, इसकी हाइट को थोड़ा कम कर देंगे। तो इसके लिए वापस हम कस्टमाइज ऑप्शन पे चलते हैं। Okay, let's go back.
सो बेसिकली हम हेडर सेक्शन में हैं। एक बार फिर से मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर देखिए आपको मिलेगा हेडर, इस पर हम क्लिक करेंगे तो इस टाइप का सेक्शन फिर से ओपन हो जाएगा। नाउ जैसा कि हमें मेन रो यानी ये वाला रो है जिसमें लोगो और menus and search icon put किया हुआ है, इसकी हाइट को हमें कम करना है। सो आप देखो यहाँ पे ये एक सेटिंग्स का आइकन मिलता है, लेट्स क्लिक ऑन इट। जैसे आप इसे क्लिक करोगे इसकी सेटिंग्स लेफ्ट हैंड साइड पे ओपन हो जाती है। अब आप यहाँ पे देखो कंटेनर की विड्थ तो ठीक है, डिफ़ॉल्ट है। रो मिनिमम हाइट यानी कम से कम 120 पिक्सल के इसकी हाइट यहाँ पे सेट है, तो इसे आपको यहाँ से कम करना होगा। तो यहाँ पे लेट से हम इसको कम करके एटलीस्ट सेट कर देते हैं 60 पिक्सल के अराउंड, ठीक है, इतना हमने कर दिया। इसके बाद एक बार इसे पब्लिश कर देंगे ताकि चेंजेस सेव हो जाएंगे and then we can refresh our front page. Okay, एक बार फिर से कैश मेमोरी क्लियर कर लेते हैं। Here we go. सो अब आप यहाँ पे देखो हेडर की हाइट काफ़ी कम हो गई है, तो मैं आपको रेकमेंड भी यही करूँगा कि आप हेडर की हाइट कम से कम रखें ताकि कंटेंट ज़्यादा विजिबल हो सके डेस्कटॉप पे एंड मोबाइल व्यू पर। अब एक चीज़ मैं आपको और यहाँ पे करना बताऊंगा, आप देखो ये डेमो वेबसाइट है, यहाँ पे जो टॉप बार दिया हुआ है इसका बैकग्राउंड कलर कुछ सेट है। अगर आप मोजिला फायरफॉक्स ब्राउज़र पे काम कर रहे हो तो सिंपली आपको इसका कलर कोड बहुत आसानी से मिल सकता है। आप यहाँ पर राइट क्लिक करो और इंस्पेक्ट का आपको ऑप्शन मिलेगा, लेट्स क्लिक ऑन इट। जैसे आप इंस्पेक्ट पे क्लिक करोगे इस टाइप का बॉटम में पैनल ओपन हो जाता है और ये है कलर पिकर का icon, let's click on it. इसके बाद आप जहां पर भी देखो मूव करोगे कलर कोड आपको दिखाई देगा। अभी आपको देखिए यहाँ पे दिख रहा होगा F seven F B F F, यानी इस बैकग्राउंड का कलर कोड यही है। इसी के साथ ही मैं अगर देखो आप यहाँ मैंने व्हाइट पे ले आया तो व्हाइट का कलर कोड होता है F F F and then F F F. In the same way हम टॉप रो पे मूव करते हैं और यहाँ पे ये कलर कोड आ गया। आप सिंपली लेफ्ट क्लिक कर दो और ये कलर कोड कॉपी हो जाएगा। Now let's come back to the customize option. अब इसके बाद टॉप रो की सेटिंग में चलेंगे तो यहाँ पे आपको इसकी सेटिंग आइकन पे क्लिक करना होता है and then we can jump on design. अब यहाँ पे देखो डिज़ाइन में ये क्या आ रहा है, बैकग्राउंड, राइट। तो ये टॉप बार का बैकग्राउंड है। यहाँ पे आप जैसे क्लिक करोगे इस टाइप का कलर पैलेट ओपन हो जाता है। ओके, सो यहाँ पे देखिए नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो बेसिकली कलर कोड पेस्ट करने का ऑप्शन होता है, बट मुझे फिलहाल दिख नहीं रहा है बिकॉज मेरी स्क्रीन बड़ी है। सो मैं थोड़ा सा अपने ब्राउजर के स्क्रीन को रिसाइज कर लेता हूँ। ओके, ये मैंने देखिए 90% पे सेट कर लिया है। तो यहाँ पे देखिए कलर कोड बॉक्स आ गया। इस कलर कोड को यहाँ से हटा करके जो कलर कोड हमने ऑलरेडी कॉपी कर रखा है उसे यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। ओके, सो अब आप देखो टॉप पे कलर कोड यहाँ पे पेस्ट हो चुका है। बैकग्राउंड कलर एग्जैक्टली सेम होगा जैसे यहाँ पर दिया हुआ है। सो इस टाइप से आप कलर मैचिंग वगैरह भी करवा सकते हो। आफ्टर दैट फिर से अपने फ्रंट पेज को रिफ्रेश कर लेते हैं। ओके, सो हमारा हेडर फिलहाल रेडी हो चुका है। Now it's time to start creating content for the home page. यानी अब हम होम नाम के पेज के ऊपर कंटेंट क्रिएट करना स्टार्ट करेंगे, exactly similar the one that we have on this demo site. यानी कि अब हम इमेजेस वगैरह पुट करने वाले हैं, हेडिंग पुट करेंगे, बटन्स पुट करेंगे, इस टाइप के ब्यूटीफुल सेक्शंस भी हम क्रिएट करने वाले हैं। साथ ही साथ में इस टाइप का आइकन लिस्ट वगैरह क्रिएट करेंगे और काफ़ी सारे कमाल के फीचर्स हैं इस पेज के ऊपर जो आज हम क्रिएट करने वाले हैं। Okay, so let's scroll up. So अब हमें होम पेज पे कंटेंट क्रिएट करना है। दैट मीन्स आपको वर्डप्रेस के बैकएंड में पेजेस पे जाना होता है। Then just click on all pages.
नाउ यहाँ पर आप देख सकते हो जितने भी पेजेस हमने क्रिएट कर रखे हैं उनके लिस्ट अवेलेबल है। तो होम पेज पे कंटेंट क्रिएट करने के लिए आपको सिंपली माउस ओवर करना होता है होम के ऊपर and then you can see over here edit, इस पर आप क्लिक कीजिए ताकि होम पेज का बैक एंड पैनल ओपन हो जाएगा। सो, हमने ऑलरेडी एक ब्लैंक होम पेज बना रखा है जिसके ऊपर कोई भी कंटेंट नहीं था। नाउ यहाँ पे कुछ सेटिंग्स हमें करनी होती है। राइट हैंड साइड पे आप देखो ये दिया हुआ है टेम्पलेट टैब, इस पर आप क्लिक करो। ओके, बाय डिफॉल्ट यहाँ पे डिफॉल्ट टेम्पलेट सेलेक्टेड होता है। आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है elementor फुल विद, ताकि कोई भी साइड बार वगैरह हमारे होम पेज पे नहीं रह जाएगा। जैसे आप यहाँ पे देखो राइट नाउ यहाँ पे साइड बार दिया हुआ है, बट इस ऑप्शन को सेलेक्ट करने से आपका साइड बार कंप्लीटली रिमूव हो जाता है। This one Elementor full width. Okay, इसके बाद इस पेज को एक बार अपडेट कर देते हैं and now it's time to click on edit with Elementor. Elementor एक कमाल का पेज बिल्डर है जो rishi theme के साथ परफेक्टली वर्क करता है। इसकी हेल्प से आप बहुत ईजिली कंटेंट क्रिएट कर सकते हो। ना फर्स्ट टाइम हो सकता है आपको इस टाइप का एक मैसेज आ जाएगा, तो सिंपली आप रिक्रिएट किट पे क्लिक कर दीजिएगा। एक न्यू टैब में यहाँ पे आपको काफ़ी सारे ऑप्शंस मिलते हैं। तो ये है elementor का recreate kit option. Just click on this button और जो भी सेटिंग्स वगैरह रही होगी वो ऑटोमेटिकली आपके लिए यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगी। After that click on save changes. Okay, ना वापस अपने स्क्रीन के ऊपर फिर से आते हैं और इसको एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं। ओके, सो आप यहाँ पे देख सकते हो ये है elementor की एडिटिंग स्क्रीन। यहाँ से हम पूरे पेज के कंटेंट को क्रिएट करेंगे। Elementor page builder Rishi theme के साथ परफेक्टली वर्क करता है। आप यहाँ पे देखो लेफ्ट हैंड साइड पे काफ़ी सारे पहले से ही एलिमेंट दिए होते हैं। जैसे मान लीजिए अगर आपको हेडिंग लिखना है तो ये है हेडिंग विजेट। आप सिंपली इसे यहाँ से उठाकर राइट हैंड साइड पे ड्रॉप कर दोगे और फिर आप हेडिंग अपनी लिख सकते हो। इसी तरह से मान लीजिए अगर आपको बटन क्रिएट करना है तो देखो यहाँ पे बटन का एलिमेंट पहले से ही दिया हुआ है। सिंपली ड्रैग एंड ड्रॉप करके बटन्स भी क्रिएट किए जा सकते हैं। अगर आपको इमेज डिस्प्ले करवानी है तो ये है इमेज विजेट। अगर आपको विमियो या यूट्यूब का वीडियो अपने पेज पर डिस्प्ले करवाना है तो ये है वो एलिमेंट जिसकी हेल्प से आप वीडियोस को बहुत ईजिली अपने वेब पेजेस पे डिस्प्ले करवा सकते हो। और काफ़ी सारे और भी एलिमेंट्स आपको यहाँ पे मिलेंगे। सो बेसिकली elementor के दो वर्जन होते हैं, एक होता है फ्री, एक होता है प्रो। फ्री वर्जन में आपको ये दस एलिमेंट्स मिलते हैं, साथ ही साथ में कुछ और एलिमेंट्स भी आपको नीचे मिल जाएंगे। और प्रो वर्जन में कुछ एडवांस फीचर्स वगैरह मिल जाते हैं। फिलहाल हमें प्रो की जरूरत नहीं है, हम सिर्फ फ्री वर्जन की हेल्प से ही पूरी की पूरी वेबसाइट यहाँ पे बनाने वाले हैं। ओके, now elementor का मैकेनिज्म आप पहले समझ लो। जैसे यहाँ पे हम देखते हैं rishi theme की डमी वेबसाइट है, तो यहाँ पर बेसिकली क्या है, पूरा का पूरा वेब पेज सेक्शंस और कॉलम्स में डिवाइडेड होता है। जैसे यहाँ पे ये वाला जो सेक्शन है बेसिकली ये दो कॉलम्स में डिवाइडेड है। सो लेफ्ट वाले कॉलम में ये हेडिंग लिखी हुई है, यहाँ पे कुछ पैराग्राफ टेक्स्ट लिखा है और एक बटन रखा हुआ है। Where as right hand side पे ये एक इमेज लगी हुई है। सो इस इमेज को हम राइट कॉलम में पुट करने वाले हैं और लेफ्ट कॉलम में हम यहाँ पे टेक्स्ट वगैरह पुट करेंगे। Okay, so first of all हमें एक सेक्शन लेना होता है। यहाँ पे आप देखो ये है plus icon, let's click on it. और देखिए यहाँ पे टोटल 12 स्ट्रक्चर्स अवेलेबल होते हैं जो कि आप सेक्शंस के तौर पे यूज़ कर सकते हो। सो राइट now हम यहाँ पे यूज़ करने वाले हैं वन कॉलम का सेक्शन। ये है वन कॉलम सेक्शन। इस पे जैसे ही आप क्लिक करोगे देखिए ब्लू बॉर्डर का ये सेक्शन यहाँ पे दिखने लग जाएगा। बट मैंने आपको कहा था कि ये जो सेक्शन है ये दो कॉलम्स में डिवाइडेड है, वेयरएज जो मैंने सेक्शन लिया है वो किसी भी कॉलम में डिवाइड नहीं है। आप देखो बीच में से कोई डिवाइड वगैरह नहीं है। एक्चुअल में हम इस सेक्शन के अंदर एक इनर सेक्शन लेने वाले हैं। इनर सेक्शन का मतलब आउटर सेक्शन के अंदर एक और सेक्शन ले लेंगे। तो यहाँ हमें प्लस पे क्लिक करना होता है। लेफ्ट हैंड साइड पे elementor के सारे विजेट्स की लिस्ट फिर से ओपन हो जाती है। सबसे पहला विजेट दिया हुआ है इनर सेक्शन, इसे आप सिंपली ड्रॉप कर दो आउटर सेक्शन के अंदर। जहां पे ब्लू लाइन आएगी वहीं पे आपको छोड़ देना है और ये इनर सेक्शन देखिए इस तरह से डिस्प्ले हो जाएगा। ये आउटर सेक्शन है, ये इनर सेक्शन है। बाय डिफॉल्ट इनर सेक्शन दो कॉलम्स में डिवाइडेड होता है। ये है फर्स्ट कॉलम और ये है सेकंड कॉलम, ठीक है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल एक काम करते हैं हम, फर्स्ट वाले कॉलम के अंदर हमें लिखनी है हेडिंग। तो पहले तो आप इस प्लस पे क्लिक करोगे और यहाँ पर है हेडिंग विजेट, इसे हम ड्रॉप कर देते हैं फर्स्ट वाले कॉलम के अंदर लाइक this, ठीक है। देखिए जैसे ही आपने हेडिंग विजेट को यहाँ पे ड्रॉप किया है, कुछ डिफॉल्ट टेक्स्ट लिख करके आ गया। साथ ही साथ में इस हेडिंग विजेट की सेटिंग्स लेफ्ट हैंड साइड पे ओपन हो जाती है। अगर मान लीजिए सेटिंग्स आपको लेफ्ट हैंड साइड पे नहीं दिख रही है तो एक काम कर सकते हो आप, पहले यहाँ पे होवर करोगे, ये पेंसिल आइकन आएगा, इस पर राइट क्लिक करते हैं और यहाँ पे आएगा एडिट हेडिंग। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे तो लेफ्ट हैंड साइड पे आप देख सकते हो ये है एडिट हेडिंग, यानी इस पर्टिकुलर हेडिंग विजेट की सारी सेटिंग्स आपको यहाँ पे मिल जाती है। अब जो भी टेक्स्ट आपको लिखना है आप सिंपली इस टाइटल बॉक्स के अंदर कुछ भी लिख सकते हो, वो सब राइट हैंड साइड पे डिस्प्ले हो जाएगा, ठीक है। तो अब एक काम करते हैं, हम डमी वेबसाइट पे चलते हैं और यहाँ पे लिखा हुआ है we will take care of your health, ठीक है। तो पहले इसको हम यहाँ से कॉपी कर लेते हैं, लेट्स कम बैक, ओके। इसके बाद यहाँ पर हम सेम टेक्स्ट को पेस्ट कर देंगे लाइक दिस। इसके बाद दूसरी चीज़ हमें क्या करनी है, हमें कलर वगैरह इसका चेंज करना है। साथ ही साथ में जो भी फॉन्ट्स यहाँ पे लिए गए हैं, फॉन्ट साइज, फॉन्ट स्टाइल, वो सब कुछ हम अपनी वेबसाइट पर लेने वाले हैं। एक बार होस्टिंजर को बंद कर देते हैं, ओके। सो यहाँ पे फर्स्ट ऑफ ऑल हम एक काम करते हैं, आप देख सकते हो टेक्स्ट का कलर क्या है, ब्लैक है। तो आप चलो elementor पे, टेक्स्ट कलर का मतलब क्या हुआ, स्टाइलिंग हुआ, यानी इस टेक्स्ट की स्टाइलिंग। तो इसके लिए आपको जाना होता है स्टाइल टैब पे, देखो दिया होता है स्टाइल टैब, इस पर आप क्लिक करो, ओके। अब यहाँ पे टाइटल का टैब आ गया, इसके अंदर आपको मिलेगा टेक्स्ट कलर, टाइपोग्राफी, यानी टाइपोग्राफी मतलब फॉन्ट फैमिली, फॉन्ट साइज आप यहाँ से सेट कर सकते हो। तो फर्स्ट ऑफ ऑल एक काम करते हैं, टेक्स्ट कलर को हम यहाँ से चेंज करेंगे। बाय डिफॉल्ट ब्लू है, आप इसे डायरेक्टली ब्लैक कर सकते हो लाइक दिस, ओके। इसके बाद दूसरी चीज़ हम यहाँ पे देखेंगे कि ये एक्चुअल में कौन सा फॉन्ट स्टाइल है। तो इसके लिए मोजिला फायरफॉक्स ब्राउज़र में बड़ा अच्छा फीचर होता है, आप सिंपली राइट क्लिक करो और इंस्पेक्ट एलिमेंट कर दो। सो अब आप यहाँ पे देख सकते हो ये टेक्स्ट यहाँ पे सिलेक्टेड है। एक काम आपको और करना है, मान लीजिए आपको समझ नहीं आ रहा है कि ये टेक्स्ट सिलेक्टेड है या नहीं है, तो यहाँ पे देखो सबसे पहले एक छोटा सा आइकन दिया होता है एरो का, इस पर आप क्लिक करो।
जैसे ही आप इसको क्लिक करोगे ये ब्लू कलर का हो जाएगा। अब आप सिंपली हेडिंग के ऊपर माउस मूव करो, जब आपको दिखेगा कि हेडिंग सेलेक्टेड हो चुकी है तो उस पर क्लिक कर दो बस। जैसे ही लेफ्ट क्लिक करोगे तो राइट हैंड साइड पे आप देखो ये काफ़ी सारी सेटिंग्स ओपन हो जाती हैं। तो पहले यहाँ पे दिया हुआ है फॉन्ट साइज़, देखिए 56 पिक्सल का इसका फॉन्ट साइज़ है। तो हम चलते हैं अपने elementor की स्क्रीन पे। टाइपोग्राफी में आप यहाँ पे देख सकते हो ये दिया हुआ है फॉन्ट साइज़ का ऑप्शन, तो यहाँ पे आप टाइप कर दीजिए 56, तो फॉन्ट का जो साइज़ हो गया वो एक्चुअल में 56 हो गया। इसके बाद अब हम चेक करते हैं ये कौन सा स्टाइल है, मतलब कौन सी फॉन्ट फैमिली यूज़ की गई है। तो नीचे स्क्रॉल डाउन करके एक बार देखते हैं, अगर फॉन्ट फैमिली आपको यहाँ मिलेगी तो ठीक है, अगर नहीं मिलती है तो फिर आप राइट हैंड साइड पे देखो ये दिया हुआ है font family Nunito sans and sans serif. देखते हैं ये elementor में अवेलेबल है या नहीं। तो टाइपोग्राफी में आपको वापस जाना होता है और ये फैमिली के अंदर आप सर्च करोगे एन यू एन आई, यहाँ पे आ गया न्यूनिटो सैंस, ठीक है, ये आ चुका है। ओके, तो देखिए एग्जैक्टली सेम फॉन्ट आ गया जो यहाँ पे लिया गया है। अच्छा, दूसरी चीज़ एक और हमें यहाँ पे देखनी है कि इसका फॉन्ट वेट कितना है। देखिए हमारा जो फॉन्ट है वो थोड़ा लाइट है, बट यहाँ पर थोड़ा सा डार्क है। इसका मतलब फॉन्ट वेट हमें बढ़ाना पड़ेगा, इसके थिकनेस को थोड़ा सा हमें इंक्रीज करना होगा। तो इसके लिए आप वापस टाइपोग्राफी पे चलोगे और यहाँ पे दिया होता है font weight. So right now 600 selected है, 600 इतना दिखाई देता है। आप 700 करके देखो, थोड़ा सा देखिए थिक हो गया ये, है ना, काफ़ी बेटर है। इसके बाद अब दूसरा हमारे पास टेक्स्ट लिखा हुआ है योर हेल्थ। अब elementor में एक बड़ी अच्छी चीज़ ये होती है कि आप किसी भी बने बनाए एलिमेंट को डुप्लीकेट कर सकते हो, यानी दोबारा आपको फिर से यहाँ से हेडिंग लेने की ज़रूरत नहीं है, आप सिंपली इस हेडिंग विजेट को यहाँ से डुप्लीकेट कर सकते हो। इस पेंसिल पे राइट क्लिक कीजिए एंड देन डुप्लीकेट, ये पूरा का पूरा डुप्लीकेट हो गया। अब सेकेंड वाली हेडिंग को हम एडिट कर लेते हैं, तो यहाँ पे हम टाइप कर देंगे योर हेल्थ। ओके, अब इसके बाद हमें कलर स्कीम भी मैच करनी है। ये कलर ग्रीन टाइप का है, तो मैंने आपको पहले ही बताया हुआ है कि आप मोजिला फायरफॉक्स में किसी भी एलिमेंट का कलर कोड बहुत ईजिली निकाल सकते हो। सिंपली इस कलर पिकर पे क्लिक कीजिए और यहाँ पे हम इस कलर पिकर को लेकर के जाएंगे एच के ऊपर, ये ग्रीन कलर कॉपी हो गया। अब चलते हैं elementor में और यहाँ स्टाइल पे जा करके टेक्स्ट कलर ब्लैक है। ओके, तो यहाँ से कलर कोड को रिमूव कर दीजिए और जो कलर कोड हमने ऑलरेडी कॉपी कर रखा है उसे यहाँ पेस्ट कर देते हैं। देखिए एग्जैक्टली सेम ग्रीन कलर आ चुका है। ओके, यहाँ पे भी सेम ग्रीन कलर था। नेक्स्ट चीज़ क्या है हमारे पास, ये कुछ टेक्स्ट लिखा हुआ है, इसे हम यहाँ से पहले कॉपी कर लेते हैं। अब देखिए टेक्स्ट में और हेडिंग में डिफरेंस होता है। ये बेसिकली पैराग्राफ टेक्स्ट है और ये बड़ी हेडिंग्स है जिसमें एच वन से लेके एच सिक्स तक के टैग एप्लीकेबल होते हैं, वेयर एज पैराग्राफ टेक्स्ट में ऐसा कुछ नहीं होता है। तो अब टेक्स्ट लिखने के लिए आपको वापस इस ग्रिड आइकन पे क्लिक करना है। ये टॉप ग्रिड आइकन बेसिकली सारे elementor के विजेट्स को डिस्प्ले करवाने का काम करता है, ठीक है। तो यहाँ पर पैराग्राफ टेक्स्ट लिखने के लिए ये है टेक्स्ट एडिटर, इसे ड्रॉप कर दीजिए योर हेल्थ के जस्ट नीचे, लाइक दिस। ओके, तो कुछ डमी टेक्स्ट देखिए पहले से आ गया। लेफ्ट हैंड साइड पे देखिए इसकी सेटिंग ओपन हो चुकी है। अब एक काम करते हैं, इस टेक्स्ट को यहाँ से हटाएंगे और जो टेक्स्ट हमने कॉपी कर रखा है उसे यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं, like this. It's very simple.
अब मैं आपको एक रिकमेंडेशन हमेशा करूंगा कि जब भी आप वेब पेजेस पे काम करो तो हमेशा अपने चेंजेस को करने के बाद या पेज को अपडेट करने के बाद या कोई भी आप एलिमेंट वगैरह पुट करते हो, उसके बाद नीचे यहाँ पे अपडेट बटन दिया होता है, इस पर ज़रूर क्लिक कर दीजिए ताकि जितना भी काम आपने किया है वो परमानेंटली सेव हो जाएगा। हो सकता है आपके काम करते के वक्त इंटरनेट आपका चला जाए या आपका कंप्यूटर किसी भी वजह से बंद हो जाए, तो उस केस में आपका काम लॉस्ट नहीं होगा। ठीक है, इतना काम हमने कर लिया है। अब एक बार एक काम करते हैं, अपने होम वाले पेज पे चलते हैं और इसको एक बार रिफ्रेश करके देखते हैं। ओके, सो आप यहाँ पे देख सकते हो ये हेडिंग लिख करके आ गई है, ये दूसरी हेडिंग हो गई, यहाँ पे टेक्स्ट लिखा है। अब अगली नेक्स्ट चीज़ मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि आप यहाँ पे देखो ये जो ऊपर टेक्स्ट लिखा है यानी जो हेडिंग लिखी है we will take care of, और ये नीचे लिखा है योर हेल्थ, इन दोनों के बीच में काफ़ी एक्स्ट्रा वाइट स्पेस है, काफ़ी गैप है। तो इस गैप को बेसिकली हम कहते हैं मार्जिन। ठीक है, तो अब एक काम करेंगे, जो नीचे वाला टेक्स्ट लिखा है या नीचे वाली जो हेडिंग लिखी है इसकी टॉप की मार्जिन को हम कम कर देंगे। तो यहाँ पे हम चलते हैं, नीचे वाली हेडिंग ये है, इसकी सेटिंग में आप पहले चलो एडिट हेडिंग। ठीक है, तो यहाँ पे आप देखो मार्जिन आप कहाँ से सेट कर सकते हो, एडवांस टैब में। ओके, यहाँ पे देखिए चार तरह की मार्जिन होती है इस एलिमेंट के अराउंड। टॉप पे होगी यानी इस एलिमेंट के ऊपर होगी, राइट में मतलब इस एलिमेंट के राइट हैंड साइड पे, बॉटम होगी इसके नीचे होगी, और लेफ्ट हो सकती है यानी इसके लेफ्ट में। तो फिलहाल हमें टॉप की मार्जिन को कम करना है। एक चीज़ आपको और ध्यान देनी है, यहाँ पे देखिए ये आइकन सेलेक्टेड है लिंक वैल्यूज टुगेदर। अगर ये आइकन ऑलरेडी इनेबल्ड है दैट मीन्स आप किसी भी एक मार्जिन को इंक्रीज करोगे तो चारों मार्जिन एक साथ इंक्रीज होती हैं, लाइक दिस. ठीक है, दो तीन चार पाँच जितना भी आप बढ़ाओगे, इसका मतलब ये आइकन सारी वैल्यूज को एक दूसरे पे डिपेंडेंट कर देता है। तो हम एक काम करते हैं, पहले सबको जीरो सेट कर देते हैं, इस आइकन को यहाँ से अनचेक कर देंगे। जैसे ही आप अनचेक करोगे, अब देखिए टॉप में मार्जिन कितनी है, राइट नाउ जीरो है, है ना। तो यहाँ पे जीरो मार्जिन में भी इतना गैप आ रहा है। अगर आप इस मार्जिन को बढ़ाओगे तो गैप और बढ़ता चला जाएगा। इसी तरह से अगर इस मार्जिन को आप कम करोगे, मतलब माइनस वैल्यू में ले जाओगे, तो देखिए गैप यहाँ पे कम होता जा रहा है, है ना। तो यानी कि अगर आपको डिफ़ॉल्ट मार्जिन कुछ ज़्यादा दिखाई देती है दो एलिमेंट्स के बीच में, तो आप सिंपली उसकी टॉप मार्जिन को या बॉटम मार्जिन को निगेटिव में सेट करते चले जाओ। After that we can click on update, और इसके बाद अपने होम पेज को हम रिफ्रेश करके देखते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो गैप काफ़ी कम हो गया और हमने ऑलमोस्ट इसके सिमिलर ये वाला सेक्शन क्रिएट कर लिया है, है ना। काफ़ी ईजी है ये। नाउ अब इस इंस्पेक्ट विंडो को हम बंद कर देते हैं और यहाँ पर हमारे पास नेक्स्ट टास्क है कि हमें राइट हैंड वाले कॉलम में इस इमेज को पुट करना है। तो इसके लिए वापस elementor की स्क्रीन के ऊपर चलते हैं और यहाँ पे ये है राइट कॉलम, इसके प्लस में हम जैसे क्लिक करेंगे लेफ्ट हैंड साइड पे सारे विजेट्स फिर से अवेलेबल हो जाते हैं। अब जैसा कि मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, इमेज डिस्प्ले करवाने के लिए हमें यूज़ करना होगा इमेज विजेट। इसे आप सिंपली ड्रॉप कर दीजिए राइट कॉलम में, तो ये एक प्लेस होल्डर आ चुका है। साथ ही साथ में इसकी सेटिंग्स लेफ्ट हैंड साइड पे ओपन हो गई है। नाउ अब हमें अपनी इमेज को अपलोड करना है, तो यहाँ पर आप देख सकते हो चूज़ इमेज का ऑप्शन है, let's click on it. Okay, इसके बाद अपलोड फाइल्स में चलते हैं। मैंने इस इमेज को भी ऑलरेडी डाउनलोड कर रखा है, सो ये है वो इमेज। इसे हम सिंपली मीडिया लाइब्रेरी में अपलोड कर लेते हैं। Okay, and then we can click on insert media. Here we go. So ये इमेज भी देखिए इस तरह से आ चुकी है। एक चीज़ और हम यहाँ पे करना भूल गए हैं, आप यहाँ पर देखो ये है बुक एंड अपॉइंटमेंट का बटन, हमें इस बटन को भी पुट करना है। तो यहाँ पर आप फिर से इस ग्रिड आइकन पे क्लिक कर सकते हो और ये सारे विजेट्स फिर से आ गए। नाउ बटन को पुट करने के लिए ये है बटन विजेट, इसे ड्रॉप कर दीजिए पैराग्राफ टेक्स्ट के जस्ट नीचे like this. Okay, now left hand side पर बटन की सारी सेटिंग्स ओपन हो चुकी हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है टेक्स्ट, सो राइट नाउ लिखा है click here, the same text appears over here. So first of all इस टेक्स्ट को हम यहाँ से रिमूव करके और यहाँ पर टाइप कर देते हैं book an appointment. Okay, after that अब अगर आपको इस बटन को लिंक करवाना है किसी स्पेसिफिक पेज से, मतलब ये कि कोई भी यूज़र अगर इस बटन पे क्लिक करता है तो एक्चुअल में कौन सा पेज ओपन होना चाहिए, तो उस पेज का लिंक आप इस लिंक बॉक्स में पुट कर दोगे यहाँ पर। ठीक है, तो लेट्स से हमें गूगल का पेज ओपन करवाना है तो आप यहाँ पे टाइप कर सकते हो W W W dot Google dot com या जो भी पेज आप यहाँ से लिंक करवाना चाहते हो। देन आफ्टर ये है बटन का अलाइनमेंट ऑप्शन, आप लेफ्ट में अलाइन कर सकते हो, मतलब ये अपने कॉलम के अंदर लेफ्ट में अलाइन हो जाएगा। बाय डिफॉल्ट ये लेफ्ट ही अलाइंड होता है, आप चाहो तो इसे सेंटर अलाइन भी कर सकते हो, तो ये अपने कॉलम में सेंटर में अलाइन हो जाएगा, या फिर राइट आप कर सकते हो, या फिर आप जस्टिफाई करके फुल विद कर सकते हो लाइक दिस। ठीक है, तो ये आपके ऊपर है। फिलहाल मैं इसको लेफ्ट में कर दूंगा। आफ्टर दैट अब हम चलते हैं rishi theme के डेमो के ऊपर और यहाँ पर देखो बटन का जो कलर है वो एक्चुअल में क्या है। जो इनिशियल कलर है यानी जो डिफॉल्ट कलर है वो ब्लू टाइप का है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल फिर से हम इंस्पेक्ट एलिमेंट ओपन करेंगे और इसका कलर कोड निकालेंगे कि एक्चुअल में ये कौन सा ब्लू कलर है। हमने ले लिया colour picker, let's click on this button. So colour code यहाँ पे कॉपी हो चुका है। लेट्स कम बैक और यहाँ पर अब बटन की सेटिंग में हमें जाना होगा स्टाइल पर, क्योंकि जितनी भी स्टाइलिंग है कलर से रिलेटेड जितनी भी चीज़ें हैं वो सब आप स्टाइल टैब पे ही कर सकते हो। नाउ यहाँ पर आप देख सकते हो ये है बटन की setting. Right now normal state है एंड होवर स्टेट है। सो नॉर्मल स्टेट में जो हमें कलर रखना है वो राइट नाउ ग्रीन है, इसे हटा करके हम यहाँ पर कर देंगे ब्लू, जो कलर कोड हमने कॉपी किया हुआ है लाइक दिस। ठीक है, अब दूसरी चीज़, होवर करने पे कलर चेंज होना चाहिए, मतलब बटन का बैकग्राउंड कलर चेंज होना चाहिए। सो होवर स्टेट पे चलते हैं और यहाँ पर आप देखो होवर स्टेट में एक्चुअल में क्या होता है, ग्रीन कलर हो जाता है, राइट। तो यहाँ पर फिर से कलर पिकर हम ओपन कर लेते हैं और मुझे लगता है जो ग्रीन कलर यहाँ पे हो रहा है वो एक्चुअल में ये वाला ग्रीन कलर है, तो इसे यहाँ से कॉपी कर लेते हैं। लेट्स कम बैक। अब होवर में एक्चुअल में क्या होना चाहिए, जो बैकग्राउंड कलर हो बटन का वो इस वाले से हट करके और यहाँ पे हो जाए Green. Okay, so let's hover it. आप देख सकते हो ग्रीन हो गया। अब दूसरी चीज़ यहाँ पे आप नोटिस करो, ये जो बटन के ऊपर टेक्स्ट लिखा हुआ है book an appointment, normal state में भी इसका कलर वाइट है, होवर स्टेट में भी वाइट है। सेम थिंग हम यहाँ पे भी अप्लाई करेंगे। टेक्स्ट कलर होवर स्टेट में भी हम कर देंगे इसको वाइट, आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना होगा। और नॉर्मल स्टेट में भी टेक्स्ट कलर हम रखेंगे वाइट। बाय डिफ़ॉल्ट वाइट ही होता है नॉर्मल स्टेट में, बट हम मैनुअली भी इसको सेलेक्ट कर देंगे। सो, अब आप यहाँ पे देखो बैकग्राउंड कलर चेंज हो रहा है बट टेक्स्ट कलर सेम है। अब थर्ड चीज़ यहाँ पे क्या है, बटन के ऊपर जो टेक्स्ट लिखा हुआ है बुक एंड अपॉइंटमेंट, इसका फॉन्ट स्टाइल। सो हमें वापस जाना होगा। आई थिंक फॉन्ट स्टाइल भी सेम है जो हमने वहाँ पे लिया हुआ है, आई I mean mean, ये वाला फॉन्ट जो लिया था। सो टाइपोग्राफी में चलते हैं, रोबोटो हटाकर यहाँ पे आई थिंक एन यू करके कुछ फॉन्ट था, एन आई टी ओ या न्यूनिटो सैंस फॉन्ट था, ठीक है। तो ये हमने कर लिया। इसके बाद फॉन्ट साइज़ आप चाहो तो यहाँ से इंक्रीज़ या डिक्रीज़ कर सकते हो, ये भी आपके ऊपर डिपेंड करता है। अब दूसरी चीज़ यहाँ पे आप देखो, बुक एंड अपॉइंटमेंट का जो टेक्स्ट लिखा हुआ है और जो इस बटन की बॉर्डर है, मतलब ये टॉप बॉर्डर है, ये राइट है, ये बॉटम है, ये लेफ्ट है, इसके बीच में काफ़ी स्पेस है। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे डेमो साइट पे बटन भी छोटा है प्लस स्पेस भी कम है। तो एक्चुअल में ये जो इनर स्पेस कहलाता है, मतलब बटन एलिमेंट है, बटन एलिमेंट का बॉर्डर और उसके अंदर जो टेक्स्ट लिखा है, इन दोनों के बीच में जितना भी एक्स्ट्रा स्पेस होता है उसे हम कहते हैं पैडिंग। अगर बटन के बाहर की बात करें तो वो मार्जिन कहलाएगा, बटन के अंदर का एक्स्ट्रा स्पेस को हम पैडिंग कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखो लेफ्ट हैंड साइड पे बटन की सेटिंग में ये दी हुई है पैडिंग, टॉप पैडिंग है, राइट है, बॉटम है एंड लेफ्ट है। फर्स्ट ऑफ ऑल इस आइकन को अनचेक कर दीजिए, ठीक है। अब डिफॉल्ट सब जीरो जीरो सेट होगा, देखिए टॉप पे भी जीरो आ गया जो डिफॉल्ट होता है। अब एक काम करते हैं, टॉप से पहले इसको इंक्रीज करते हैं, तो यहाँ पे हम कर लेते हैं फाइव, फाइव ठीक है। बॉटम पे भी हम कर देते हैं पैडिंग फाइव, देखिए ऊपर और नीचे थोड़ा बहुत स्पेस ऐड हो गया। अब लेफ्ट में हम कर देते हैं इसको टेन, ठीक है, राइट में भी कर देते हैं टेन। तो हमने यहाँ पे एक्चुअल में अपनी कस्टम पैडिंग वगैरह को ऐड किया है। राइट में थोड़ी सी और बढ़ा लेते हैं, सो लेट्स से इसको हम कर देंगे ट्वेंटी, ठीक है, और लेफ्ट में भी कर देते हैं इसे हम ट्वेंटी, इतना ठीक है। इसके बाद अपडेट कर देते हैं। Now it's time to refresh our home page. Okay, so अब आप यहाँ पे देख सकते हो काफ़ी सिमिलर हो गया है ये rishi theme के डेमो साइट की तरह, है ना, काफ़ी सिमिलर हमने बना लिया है। अब एक चीज़ आप यहाँ पे गौर करो, इस पूरे सेक्शन में ये इमेज की हाइट काफ़ी ज़्यादा है, बट यहाँ पे जो लेफ्ट हैंड साइड पे हमने आई मीन लेफ्ट कॉलम के अंदर जो कुछ भी कंटेंट लिया हुआ है, इसकी हाइट सिर्फ यहाँ से स्टार्ट होकर यहाँ पे ख़त्म हो जाती है। दैट मीन्स नीचे एक्स्ट्रा स्पेस बच रहा है। तो हम एक काम कर सकते हैं, इस पूरे के पूरे कंटेंट को बीच में अलाइन कर देते हैं, यानी वर्टिकल अलाइन इसको मिडल कर देंगे ताकि इसके ऊपर भी एक्स्ट्रा स्पेस आ जाए, इसके नीचे भी एक्स्ट्रा स्पेस आ जाए और ये इस पूरे सेक्शन के अंदर बेटर दिखाई देगा। मैं आपको एक्चुअल में करके दिखाता हूँ कि मेरे कहने का मतलब क्या है।
यहाँ पे हम चलते हैं, ये है कॉलम, ठीक है। ये फर्स्ट कॉलम के अंदर हमने पूरा कंटेंट रखा है, तो ये कॉलम का आइकन होता है, इस पर आप पहले क्लिक करो। जैसे ही आप इसको क्लिक करोगे तो लेफ्ट हैंड साइड पे इसकी सेटिंग ओपन हो जाती है। लेआउट टैब के अंदर आपको मिलेगा वर्टिकल अलाइन का एक ऑप्शन, यहाँ पे डिफ़ॉल्ट दिया हुआ है, इसे आप कर दो मिडिल। तो इस कॉलम के अंदर जितना भी कंटेंट होगा वो ऑटोमेटिकली वर्टिकली मिडिल में अलाइन हो जाएगा। सो अब आप यहाँ पे देखो ऊपर भी इक्वल स्पेस आ गया, नीचे भी इक्वल स्पेस आ गया। एक बार इस पेज को अपडेट फिर से कर लेते हैं and then we can refresh our home page. So अब आप देखो ये सेक्शन काफ़ी बेटर लग रहा है। Now let's go back to the Rishi theme demo site. Okay, अब स्क्रॉल डाउन करते हैं। अब इस टाइप का सेक्शन हम क्रिएट करने वाले हैं। सो बेसिकली यहाँ पे पहले आप समझ लो ये सेक्शन कैसे बनाया गया होगा। एक्चुअल में एक पूरा सेक्शन लिया है, उसके अंदर इनर सेक्शन को तीन कॉलम्स में डिवाइड किया है। ये फर्स्ट कॉलम है, ये सेकंड है and then this one is the third one, और उसके बाद फिर उसमें ही सारे कंटेंट को रखा गया है। तो चलिए इस टाइप का सेक्शन हम क्रिएट करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल हम वापस चलते हैं elementor की स्क्रीन के ऊपर और यहाँ पर फिर से हम एक सेक्शन ले लेंगे जो कि आउटर सेक्शन होगा, like this. Okay, after that इसके अंदर हम ले लेते हैं एक इनर सेक्शन लाइक दिस। अब इनर सेक्शन जब भी आप यूज़ करोगे तो बाय डिफ़ॉल्ट वो दो कॉलम्स में ही डिवाइडेड होता है, बट यहाँ पर तो एक्चुअल में ये तीन कॉलम है, वन टू एंड थ्री। तो नया कॉलम कैसे ऐड करेंगे, इसके लिए बड़ा सिंपल सा तरीका है। आप कॉलम के आइकन पे माउस रखो, राइट क्लिक करो और यहाँ पर आप देखो ऐड न्यू कॉलम का ऑप्शन आ गया। Let's click on it. So अब आप यहाँ पे देख सकते हो टोटल तीन कॉलम्स हो चुके हैं, one two and three. Okay, after that अब हम चलेंगे फर्स्ट वाले कॉलम की सेटिंग में। तो यहाँ पे आप देखो किसी भी कॉलम की सेटिंग में अगर आपको जाना है तो आपको उस कॉलम के आइकन पे राइट क्लिक करके एडिट कॉलम करना होता है। तो इस पर्टिकुलर कॉलम की सेटिंग लेफ्ट हैंड साइड पे ओपन हो चुकी है, ठीक है। अब नेक्स्ट चीज़ आप यहाँ पे ध्यान दो, ये जो हमारा फर्स्ट वाला कॉलम है इसका बैकग्राउंड कलर ब्लू टाइप का है। तो फिर से इंस्पेक्ट एलिमेंट कर लेते हैं। ओके, कलर पिकर को यूज़ करेंगे और ये है वो कलर कोड, हमने कॉपी कर लिया। इसका मतलब ये है अब हमें इस पूरे कॉलम का बैकग्राउंड कलर सेट करना होगा। तो इस कॉलम की सेटिंग तो हमने ऑलरेडी ओपन कर रखी है। अब फिर से आपको याद दिलाऊंगा, कलर हमें चेंज करना है, that means we have to use this style tab. Okay, अब यहाँ पे बैकग्राउंड का ऑप्शन दिया हुआ है। राइट now आप देख सकते हो बैकग्राउंड टाइप, यहाँ पे आपको जाना होगा क्लासिक में। अब क्लासिक ऑप्शन के अंदर या तो आप किसी कॉलम के बैकग्राउंड में कलर सेट कर सकते हो, ये ऑप्शन दिया हुआ है, या फिर आप एक इमेज भी सेट कर सकते हो। हमारे केस में हमें कलर को सेट करना है, दैट इज़ द रीज़न मैं यहाँ पे कलर पिकर यूज़ करूँगा और यहाँ पर हम पेस्ट कर देते हैं सेम कलर कोड। ओके, तो देखिए ये ब्लू हो चुका है। आफ्टर दैट अब इसके अंदर हमें कंटेंट पुट करना है। तो बेसिकली आप यहाँ पे देखो ये जो कंटेंट है इसे हम कहते हैं आइकन बॉक्स। एक आइकन है, उसके नीचे एक हेडिंग लिखी हुई है, आफ्टर दैट यहाँ पे कुछ टेक्स्ट लिखा हुआ है। तो ये पूरा कॉम्बिनेशन ही होता है आइकन बॉक्स विजेट का। elementor में ये अवेलेबल है। आप सिंपली पहले इस ग्रिड आइकन पे क्लिक करो और सर्च बॉक्स में आपको सर्च करना है आई सी ओ एन। तो आप देखो यहाँ पे ये आ गया आइकन बॉक्स, इसे ड्रॉप कर दो आप फर्स्ट कॉलम के अंदर लाइक दिस। ओके, अभी फ़िलहाल हमने इतना कर दिया है। अब इसके बाद हमें कुछ सेटिंग वगैरह करनी होगी, जैसे कि आइकन चेंज करना है तो देखो लेफ्ट हैंड साइड पे इसकी सेटिंग ओपन हो गई है। अगर आप अपने हिसाब का आइकन लगाना चाहते हो तो देखो ये आइकन लाइब्रेरी है, लेट्स क्लिक ऑन इट. इस टाइप का पॉपअप आ जाएगा। जो भी आइकन आपको पसंद आता है वो आप यहाँ से लगा सकते हो। फिलहाल मैं इसको ले लेता हूँ, देन इंसर्ट, ओके। तो ये आइकन आ चुका है। इसके बाद यहाँ पे हेडिंग क्या लिखी है, twenty four by seven emergency service. तो यहाँ पर भी हम सेम हेडिंग को टाइप कर देते हैं, twenty four by seven emergency service, okay. और यहाँ पे कुछ टेक्स्ट भी लिखा हुआ है, चलिए चेक करते हैं टेक्स्ट कॉपी होता है या नहीं। Okay, let's try to paste it over here. ठीक है, कॉपी हो गया टेक्स्ट। इसके बाद हम नीचे स्क्रॉल डाउन करके और भी कुछ चीज़ें देख लेते हैं। जैसे आप देखो आइकन की पोजीशन यहाँ पे दी है, यहाँ पर राइट now top है, इसे आप लेफ्ट भी कर सकते हो लाइक दिस। तो आप अपने हिसाब से कंटेंट को यहाँ पे अरेंज कर सकते हो, जैसा आपको कस्टमाइज करना है वैसा कर सकते हो। फिलहाल इसको हम लेफ्ट कर लेते हैं। इसके बाद हम चलते हैं स्टाइल टैब पर, ठीक है। अब स्टाइल टैब में ये है आइकन का टैब, जहाँ से आप आइकन की सेटिंग करोगे, और ये है कंटेंट टैब, यानी जितना भी टेक्स्ट वगैरह लिखा है वो आप यहाँ से चेंज करोगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम आइकन में चलते हैं। नॉर्मल स्टेट में जो प्राइमरी कलर दिया है आइकन का वो ब्लू है, देखो ये ब्लू आ रहा है, इसको हम कर देते हैं वाइट ताकि आइकन प्रॉपर तरीके से विजिबल होगा, ठीक है। इसके बाद हम आइकन का साइज़ भी यहाँ से कंट्रोल कर सकते हैं। तो यहाँ से इस आइकन का साइज़ को हम थोड़ा छोटा कर देते हैं लाइक दिस, ट्वेंटी टू पिक्सल काफ़ी बेटर है। आफ्टर दैट अब हम चलते हैं कंटेंट में, और कंटेंट में सबसे पहले हमारे सामने है टाइटल। टाइटल मीन्स ये twenty four by seven emergency service. तो यहाँ पे आप देखो कलर क्या है, ब्लू, इसे भी कर दो आप वाइट ताकि बेटर विजिबल होगा ये। इसके बाद टाइपोग्राफी में चल के हम यहाँ से फिर से सेम फॉन्ट को यूज़ करेंगे, न्यूनिटो सैंस, ओके, ये हमने यहाँ पुट कर दिया है। फॉन्ट वेट को थोड़ा सा इंक्रीज़ कर लेते हैं लाइक दिस, और फॉन्ट साइज़ थोड़ा छोटा कर देंगे हम यहाँ से, ओके, इतना बेटर है। साथ ही साथ में डिस्क्रिप्शन यानी ये लिखा हुआ है वी आर अवेलेबल, और बाकी जितना भी टेक्स्ट यहाँ पे लिखा है तो इसको देखो कलर क्या दिया हुआ है, ग्रे, यहाँ से इसे भी कर देते हैं हम वाइट, ओके। आफ्टर दैट अब दूसरी चीज़ आपको यहाँ पे ध्यान देनी है, ये जो कॉलम है इसका बॉर्डर यानी यहाँ पर है ना, और इसके अंदर जो कंटेंट लिखा हुआ है इसके बीच में काफ़ी कम स्पेस है। तो आपको ऊपर भी बता चुका हूँ मैं, किसी भी एलिमेंट का बॉर्डर और उसके अंदर जो टेक्स्ट या कंटेंट है उसके बीच की एक्स्ट्रा स्पेस को हम पैडिंग कहते हैं, राइट। तो यहाँ पर भी आपको क्या करना होगा, इस कॉलम के अंदर एडवांस्ड में चलो पहले, और एडवांस्ड में आप देखो ये है पैडिंग, तो यहाँ से हम पैडिंग इंक्रीज कर देते हैं, चारों तरफ की पैडिंग इंक्रीज करेंगे ताकि इक्वल स्पेस इस बॉर्डर और इसके अंदर जो कंटेंट रखा हुआ है उसके बीच में आ जाएगी, टॉप पे भी, लेफ्ट पर भी, बॉटम में भी और राइट में भी, ठीक है। इस टाइप से ये आ गई। इसके बाद में एक बटन भी यहाँ पे रखा गया है लर्न मोर का, तो एक काम करो इस ऊपर वाले बटन को ही यहाँ से डुप्लीकेट कर लेते हैं, बाद में इसे हम कस्टमाइज करेंगे। इसके बाद इसे उठा के आप ड्रॉप कर दो फर्स्ट वाले कॉलम में लाइक दिस, ये बटन आ गया। अब इस बटन के कलर्स वगैरह को हम चेंज करेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल इसका टेक्स्ट यहाँ से चेंज कर देते हैं, लर्न मोर। अब दूसरी चीज़ आप यहाँ पे समझो, इस बटन का नॉर्मल स्टेट में जो बैकग्राउंड कलर है वो ब्लू है, या आप ट्रांसपेरेंट भी कर सकते हो, है ना, ब्लू है। तो चलो नॉर्मल स्टेट में काम करते हैं, इसका कलर ब्लू है, ब्लू ही रहने देते हैं, ऑलरेडी ब्लू है। आ, इसके बाद बॉर्डर कलर नॉर्मल स्टेट में वाइट है, तो चलिए बॉर्डर कलर को यहाँ पे हम सेट करेंगे। बटन के सेटिंग में पहले चलते हैं, फिर स्टाइल में जाएंगे और यहाँ पर आप देखो ये है बॉर्डर का सारा सेक्शन, ठीक है। पहले बॉर्डर टाइप होना चाहिए सॉलिड, बिल्कुल सॉलिड लाइन होगी। दूसरी चीज़, अब जो बॉर्डर की लाइन है वो कितनी चौड़ी होगी, उसकी विड्थ क्या होगी, तो यहाँ से आप विड्थ को सेट कर सकते हो। हम चारों विड्थ को वन पिक्सल का रख देते हैं। साथ ही साथ में बॉर्डर की जो विड्थ है उसका कलर क्या होगा, तो कलर आप यहाँ से सेट कर सकते हो वाइट। ओके, इतना हमने कर दिया है। बाकी हमें होवर में सेटिंग करने की ज़रूरत नहीं है, होवर में ऑलरेडी सारी सेटिंग है सेम जैसी यहाँ पर थी। आप यहाँ पे देखो सेम सेटिंग है, बस होवर करने पे जो बॉर्डर है उसका कलर भी ग्रीन हो जाता है। देखो यहाँ पे नोटिस करोगे तो होवर करने पे बॉर्डर कलर भी ग्रीन हो गया। तो वापस चलते हैं, पहले ग्रीन कलर कोड यहाँ से कॉपी कर लेते हैं। ओके, अब होवर स्टेट में हमें बॉर्डर कलर सेट करना है। तो आप यहाँ पे देखो कलर के जस्ट नीचे ऑप्शन दिया हुआ है बॉर्डर कलर। राइट now यहाँ पे डिफ़ॉल्ट कलर होगा। आपने जो ग्रीन कलर का कोड कॉपी किया है उसे यहाँ पर पेस्ट कर दीजिए। Okay, now let's hover on this button. So आप देखो यहाँ पे ये बटन एग्जैक्टली सेम बन चुका है जैसा rishi theme की डेमो साइट के ऊपर है, ठीक है। सो इस टाइप से हम बटन को भी क्रिएट कर सकते हैं। एक बार इस पेज को अपडेट कर देते हैं। Okay, now let's refresh our home page. Okay, now let's scroll down. So आप यहाँ पे देखो हमने इस टाइप का सेक्शन क्रिएट कर लिया है सक्सेसफुली। अब इसके बाद हम दूसरा कॉलम क्रिएट करेंगे। नाउ जैसा कि मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ, elementor में आप बने हुए एलिमेंट्स को डुप्लीकेट कर सकते हो, जिससे आपका काफ़ी टाइम बच जाता है। सिर्फ एलिमेंट्स को ही नहीं बट आप कॉलम्स को, सेक्शंस को भी डुप्लीकेट कर सकते हो। सो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ये कॉलम ने ऑलरेडी रेडी कर लिया है। अब इस कॉलम के आइकन पे राइट क्लिक करो और यहाँ से पूरे कॉलम को डुप्लीकेट कर दो। देखिए ये पूरा कॉलम बन के आ चुका है। एक बार और इसको हम डुप्लीकेट कर लेते हैं, तो इससे हमारा काफ़ी टाइम सेव हो जाएगा। अब रिमेनिंग जो ब्लैंक कॉलम्स हैं उसे आप यहाँ से डिलीट कर दो। ओके, let's delete it. और थर्ड वाले को भी हम यहाँ से डिलीट कर देते हैं। सो हमने टोटल तीन कॉलम्स यहाँ पे बना लिए हैं। अब इसके बाद जैसा कि हम डेमो साइट पे देख सकते हैं, बीच वाले कॉलम का कलर थोड़ा सा डिफरेंट है। तो इंस्पेक्ट एलिमेंट पे चलते हैं और चेक करते हैं कि इसका एग्जैक्ट कलर कोड क्या है। तो यहाँ से कलर पिकर की हेल्प से हम इस कलर कोड को कॉपी कर लेते हैं। अब बीच वाले कॉलम की सेटिंग में चलते हैं और स्टाइल में जाकर के इसके बैकग्राउंड कलर को हम यहाँ से चेंज कर देंगे। ओके, सो आप देखो ये चेंज हो चुका है। अब जो कुछ भी कंटेंट आपको यहाँ पे चेंज करना है वो आप चेंज कर सकते हो। अब आपने एक चीज़ यहाँ पे नोटिस की होगी, डेमो साइट के ऊपर आइकन ऊपर रखा हुआ है, फिर हेडिंग है एंड then text है, बट हमारे केस में ऐसा नहीं हुआ, आइकन साथ में आ गया। तो अगर आपको इस टाइप से क्रिएट करना है तो इसके लिए फिर आपको इंडिविजुअली आइकन विजेट को यूज़ करना पड़ेगा। तो यहाँ पे देखो आइकन विजेट होता है आई सी ओ एन, ये है आइकन, इसे सिंपली आप यहाँ पे ड्रॉप कर दो, ठीक है। अब इसके बाद जो कुछ भी आइकन आप यहाँ पे पुट करना चाहते हो वो आप पुट कर सकते हो। लेट से मैं ये वाला यूज़ कर लेता हूँ, ठीक है। तो ये आइकन यहाँ पे आ गया, इसकी पोजीशन आप लेफ्ट कर दो और बाकी आप इसको साइज़ वगैरह यहाँ से चेंज कर सकते हो। सो लेट से मैं इसको सेट कर देता हूँ वाइट कलर में और आइकन वगैरह का साइज़ हम यहाँ पे आई थिंक बाईस पिक्सल ही रखेंगे, जैसा हमने फर्स्ट आइकन ले रखा है। ओके, इसके बाद हमें यहाँ पे हेडिंग रखनी है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल एक काम करते हैं, इस पूरे विजेट को यहाँ से डिलीट कर देते हैं। ओके, अब यहाँ पे हेडिंग विजेट को आप ड्रॉप कर दीजिए। हेडिंग में क्या लिखा हुआ है डेमो साइट के ऊपर, डॉक्टर्स टाइम टेबल। तो यहाँ पे आप टाइप कर दो डॉक्टर्स टाइम टेबल, ठीक है। आफ्टर दैट अलाइनमेंट लेफ्ट कर दीजिए। स्टाइल पे चलते हैं, टेक्स्ट कलर को हम कर देंगे वाइट यहाँ से। इसके बाद टाइपोग्राफी में चल के सेम फॉन्ट फैमिली फिर से हम यूज़ करने वाले हैं, न्यूनीटो सैंस, और साथ ही साथ में जो फॉन्ट साइज़ है उसको भी आप यहाँ से चेंज कर सकते हो। And then after we can make it 700। मुझे चेक करना होगा इमरजेंसी सर्विस का मैंने कितना फॉन्ट साइज़ यहाँ पे रखा था, तो सेम फॉन्ट साइज़ हम उसका भी रखेंगे, 20 पिक्सल है। ओके, सो यहाँ पे टाइपोग्राफी में चल के इसको भी 20 ही रखते हैं। आफ्टर दैट इसके नीचे अब हम ऐड करने वाले हैं एक पैराग्राफ टेक्स्ट। सो वापस हम चलते हैं ग्रिड आइकन के ऊपर और ये है टेक्स्ट एडिटर। ओके, इसे हम यहाँ पे ड्रॉप कर देते हैं। Then we can go back, यहाँ से टेक्स्ट को पहले कॉपी कर लेते हैं। We can come back to the Elementor और इस बॉक्स के अंदर कॉपीड टेक्स्ट को हम पेस्ट कर देंगे। अब हमें स्टाइल टैब पे जाकर के इस टेक्स्ट के कलर को करना है वाइट, ताकि ये ब्लू बैकग्राउंड पे प्रॉपर तरीके से विजिबल हो जाएगा। और बटन का टेक्स्ट आप यहाँ पे चेंज कर दोगे। सो डमी साइड पे बटन का टेक्स्ट है व्यू टाइम टेबल। ओके, सो यहाँ पे हम टाइप कर देते हैं view time table, that's it. अब आप यहाँ पे देख रहे होगे आइकन और इसके बीच में काफ़ी गैप है, तो आप सीधे इस हेडिंग की टॉप मार्जिन को निगेटिव सेट कर सकते हो ताकि गैप कम हो जाएगा। इन द सेम वे जो नीचे टेक्स्ट लिखा हुआ है इसकी भी आप टॉप मार्जिन को निगेटिव में सेट कर दीजिए ताकि गैप कम हो जाएगा, लाइक दिस. ओके, सो इस टाइप से आप देखो ये सेक्शन क्रिएट कर सकते हो। थर्ड सेक्शन फिर हमारे पास ऐसा कुछ बना हुआ है जिसमें ओपनिंग आवर्स वगैरह लिखे हैं। तो चलिए इस टाइप के सेक्शन को भी क्रिएट कर लेते हैं, बट इसमें बटन वगैरह नहीं है। तो एक काम करते हैं, थर्ड वाले कॉलम को पहले डिलीट ही कर देते हैं। आपको ये सारे कॉन्सेप्ट समझने होंगे क्योंकि elementor में आपको फटाफट काम करना है। एक एलिमेंट को परफेक्ट बनाइए और बाकी रिमेनिंग एलिमेंट्स को आप डुप्लीकेट कर सकते हो। तो मैंने पूरे कॉलम को यहाँ पे डुप्लीकेट कर लिया है। जो फर्स्ट वाला हमारा कॉलम था इसका बैकग्राउंड कलर यहाँ पे कुछ डिफरेंट टाइप का ब्लू कलर है, तो इसका कलर कोड मैंने यहाँ से कॉपी करके और थर्ड वाले कॉलम में पेस्ट कर दिया है। ओके, इस टाइप से। अब आइकन यहाँ पे चेंज कर लेते हैं थर्ड वाले कॉलम का। तो यहाँ पे हम ले लेते हैं सी एल ओ सी के क्लॉक। ओके, ये क्लॉक आ गई, या जो भी आइकन आप पुट करना चाहें आप रख सकते हैं। फिर लिखा है ओपनिंग आवर्स और यहाँ पे ये टेक्स्ट है, इसे कॉपी कर लेते हैं।
ओके, सो हेडिंग को हम चेंज कर देंगे ओपनिंग आवर्स। और थर्ड हमारे पास ये पैराग्राफ टेक्स्ट है, तो इसमें हम ये पुट कर देते हैं विजिट अस एट, जो भी टेक्स्ट वगैरह यहाँ पे लिखा हुआ है। और इस बटन के टेक्स्ट को हम चेंज कर देते हैं। तो यहाँ पे हम टाइप कर देंगे something like contact us. Okay, अब एक बार इसको फिर से रिफ्रेश करके अपने फ्रंट पेज को हम चेक करेंगे कि एक्चुअल में किस टाइप का ये फ्रंट पेज पे दिखाई देता है। ओके, सो आप देख सकते हो यहाँ पे कुछ ये इस टाइप का शो हो रहा है, बट ये हमारे रेफरेंस जो पेज है यानी जो rishi theme की डमी साइट है उससे काफ़ी हद तक मैच तो कर गया, बट फिर भी एग्जैक्टली सिमिलर नहीं हो पाया। सो फर्स्ट ऑफ ऑल एक चीज़ आप यहाँ पे देखो, यहाँ पर ऊपर वाला जो सेक्शन था इसका कुछ बैकग्राउंड कलर सेट है, वेयरस जो नीचे वाला सेक्शन है यहाँ पे वाइट कलर है। तो एक काम करते हैं, फर्स्ट ऑफ ऑल जो हमने टॉप का सेक्शन लिया हुआ है उसका बैकग्राउंड कलर सेट करेंगे। तो यहाँ से हम फर्स्ट ऑफ ऑल इसके बैकग्राउंड कलर का कलर कोड निकाल लेते हैं। ओके, अब इसके बाद वापस elementor के स्क्रीन पे चलते हैं। ये हमारा टॉप का आउटर सेक्शन है। आप यहाँ पे देखो, अगर आपको सेक्शन की सेटिंग ओपन करनी है तो यहाँ पे बीच में दिए होते हैं six little dots. Right click कीजिए, एडिट सेक्शन पे क्लिक कीजिए, then go on to the style, और यहाँ से बैकग्राउंड टाइप में आपको मिलेगा क्लासिक का ऑप्शन। कलर में जा करके आप यहाँ पे कलर कोड को पेस्ट कर दीजिए। देखिए ऊपर वाले सेक्शन का कलर यहाँ पे कुछ सेट हो चुका है। इसके बाद हम नीचे वाले सेक्शन में चलते हैं। ये नीचे का सेक्शन है, फिर से सिक्स लिटिल डॉट्स पे क्लिक करेंगे, एडिट सेक्शन पे क्लिक करेंगे और स्टाइल में जा करके इसके बैकग्राउंड कलर को हम यहाँ से कर देंगे बिल्कुल वाइट। ओके, इतना हमने कर लिया है। इसके बाद अपडेट कर देते हैं। Okay, now let's refresh our front page. All right, so अब आप यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे एक बैकग्राउंड कलर आ चुका है। अब दूसरी चीज़, अगर आप डेमो साइट पे देखोगे तो यहाँ पर आप देखो ये जो नीचे के तीन कॉलम्स हमने ले रखे हैं, बेसिकली ये तीनों कॉलम ऊपर वाले सेक्शन पे ओवरलैप हो चुके हैं, है ना। ये वाले तीनों के तीनों कॉलम्स, या आप यूँ कह सकते हो नीचे का इनर सेक्शन ऊपर ओवरलैप कर रहा है। तो अब ओवरलैपिंग आप कैसे करवाओगे? इसके लिए सबसे अच्छा तरीका ये होता है कि आप पहले इनर सेक्शन की सेटिंग पे चलो। यहाँ पे देखो सिक्स लिटिल डॉट्स हैं, राइट क्लिक कीजिए, एडिट इनर सेक्शन पे जाकर के एडवांस्ड में जाएंगे और यहाँ पे टॉप मार्जिन को हम निगेटिव सेट कर देंगे, तो ये अपने आप ऊपर ओवरलैप कर जाएगा। ओके, इस तरह से। Then we can update it. एक बार फिर से अपने फ्रंट पेज को रिफ्रेश कर लेते हैं। Here we go. सो आप देखो ये ओवरलैप कर चुका है। अब तीसरी इंपॉर्टेंट चीज़ अगर आप यहाँ पे देखोगे, ये इनर सेक्शन कॉर्नर्स थोड़े से यहाँ पे राउंडेड हैं। आप देखो सब राउंडेड हैं, बट हमारे जो कॉर्नर्स हैं वो बेसिकली एकदम शार्प हैं। तो इसको राउंडेड कैसे करते हैं? इन कॉर्नर्स को बेसिकली हम कहते हैं बॉर्डर रेडियस। तो फिर से आप इनर सेक्शन की सेटिंग पे चलिए, स्टाइल में जाकर के यहाँ पे आपको मिलेगा बॉर्डर का सेक्शन। सो यहाँ पे आप देख सकते हो ये दिया हुआ है बॉर्डर रेडियस, बट इससे पहले आपको बॉर्डर टाइप में सेलेक्ट करना होगा सॉलिड, एंड then after जो बॉर्डर का कलर है बेसिकली वो हमें ब्लू करना है, है ना। तो इसके लिए आप एक काम कीजिए, इस कॉलम की सेटिंग में चलते हैं और यहाँ पे जो कलर कोड हमने ले रखा है इस कॉलम के बैकग्राउंड में, इसको यहाँ से पहले कॉपी कर लीजिए।
अब वापस आते हैं इनर सेक्शन पे, तो ये इनर सेक्शन की सेटिंग्स यहाँ से ओपन हो जाती है। इसमें फिर से बॉर्डर में आकर के यहाँ पे बॉर्डर टाइप सॉलिड है और बॉर्डर का कलर आप यहाँ पे सेम पेस्ट कर दीजिए ब्लू, ठीक है। इसके बाद अब आप बॉर्डर रेडियस यहाँ से इंक्रीज करो तो कॉर्नर्स आपके इनर सेक्शन में ऐड हो जाते हैं। Then after we can update it. Okay, एक बार फिर से होम पेज को रिफ्रेश कर लेते हैं। Here we go. सो अब आप देखो ये एग्जैक्टली सेम आ चुका है जैसा rishi theme की डेमो साइट पे दिया हुआ है, है ना। एग्जैक्टली सिमिलर आपको यहाँ पर दिखाई देगा। बाकी इनर पैडिंग वगैरह आप चाहें तो और भी इंक्रीज कर सकते हैं। कुछ इनर पैडिंग को और भी हम यहाँ पे इंक्रीज कर लेते हैं। तो यहाँ पे लेट से मैं इसको कर देता हूँ thirty two. Same inner padding हम इसमें भी कर देंगे thirty two. Okay, and same thing can be applied over here. After that we can update it. So इस टाइप से आप पूरे के पूरे सेक्शन को बहुत ईजिली क्रिएट कर सकते हो with the help of Elementor page builder in Rishi theme. Okay, देखिए काफ़ी अच्छा आ चुका है। इसके बाद अब नेक्स्ट सेक्शन क्या है? नेक्स्ट सेक्शन कुछ इस टाइप का है। यहाँ पे पूरा का पूरा एक सेक्शन लिया गया है, दो कॉलम्स में डिवाइड किया है। लेफ्ट वाले कॉलम में ये एक इमेज पुट की गई है, वेयर एज राइट वाले कॉलम में हेडिंग है, फिर पैराग्राफ टेक्स्ट है। ये कहलाता है icon list widget and then we have a button over here. तो चलिए फटाफट इस टाइप के सेक्शन को भी क्रिएट कर लेते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल फिर से हमें यहाँ पे एक सेक्शन लेना होगा। ये एक सेक्शन ले लिया, इसको डिवाइड कर दीजिए दो कॉलम्स में। तो मैंने इनर सेक्शन ले लिया है जो बाय डिफ़ॉल्ट दो कॉलम्स में डिवाइडेड होता ही है। देन आफ्टर फर्स्ट वाले कॉलम के अंदर हमें लेना है एक इमेज विजेट। ओके, अब इमेज को हम यहाँ से अपलोड कर लेते हैं। मैंने ऑलरेडी इमेज को भी डाउनलोड कर रखा है। अब हो सकता है आपके मन में क्वेश्चन आएगा कि आपको इस टाइप की इमेजेस कहाँ से मिलेंगी। तो इसके लिए सिंपली आप एक वेबसाइट ओपन कर सकते हो, F R double E P I K, Freepik dot com पे आपको काफ़ी हाई रेजोल्यूशन की कॉपीराइट फ्री इमेजेस यहाँ पे मिल जाती हैं। तो आप अपनी वेबसाइट के लिए यहाँ से इमेजेस वगैरह सर्च कर सकते हो। लेट्स से अगर आपको मान लीजिए कार वगैरह की इमेजेस निकालनी है तो आप सिंपली यहाँ पे कार टाइप कर दीजिए। आप जैसे ही एंटर पुश करोगे जितनी भी इमेजेस कार से रिलेटेड है वो सब यहाँ पे आ जाती हैं। तो आप यहाँ पे देखो ये सारे फ्री इमेजेस हैं और यहाँ पे आपको क्राउन सिंबल मिलेगा कुछ इमेजेस के ऊपर। दैट मीन्स ये सारे प्रीमियम है, इसको आप यूज़ नहीं कर सकते, इन्हें आपको परचेज करना पड़ेगा। वेयर एज जिस पर क्राउन सिंबल नहीं है वो आप अपने वेबसाइट के लिए यूज़ कर सकते हो। सो, यहाँ पर ऑलरेडी देखिए ये इमेज अपलोड हो चुकी है। Now let's click on insert media. तो ये इमेज यहाँ पर आ गई है। अब फर्स्ट वाले कॉलम को अगर आपको रिसाइज करना है, मतलब फर्स्ट वाले कॉलम की विड्थ को कम करना है, देखो यहाँ पे फर्स्ट वाला जो कॉलम है इसकी विड्थ काफ़ी कम है, सेकंड वाले कॉलम की विड्थ ज़्यादा है। तो इसके लिए बड़ा सिंपल सा तरीका है, आप माउस को इस कॉलम के बॉर्डर पर रखिए, इस टाइप का देखिए आइकन बन जाएगा। लेफ्ट क्लिक को प्रेस कीजिए और लेफ्ट हैंड साइड पे मूव करना स्टार्ट कर दीजिए। जैसे ही आप मूव करोगे देखिए इस टाइप से लेफ्ट कॉलम रिसाइज होना स्टार्ट हो जाता है। तो फर्स्ट वाले कॉलम की विड्थ को हम अप्रॉक्स 42% पे रखेंगे, वेयर सेकंड वाले कॉलम को हम ज़्यादा रखते हैं। अब इमेज तो हमने यहाँ पे पुट कर ली है। एक चीज़ और देखो, यहाँ पे कुछ आपकी इमेज की सेटिंग्स वगैरह दी होती हैं, जैसे इमेज साइज यहाँ पे सिलेक्टेड है लार्ज, इसे आप हमेशा रखो फुल ताकि बेटर इमेज दिखाई देगी। अब राइट हैंड साइड पे सबसे पहले हमें पुट करनी है एक हेडिंग। अब सबसे अच्छी बात यह है कि आप ऊपर से हेडिंग को डुप्लीकेट कर लीजिए।
ओके, इसके बाद इसे उठा करके हम नीचे ले आते हैं। सो ये हमने सेकंड कॉलम में पुट कर दिया है। अब टेक्स्ट क्या है, वेलकम टू आवर मेडिकल, तो इसे आप यहाँ से कॉपी कर लीजिए और यहाँ पर सिंपली हम इस पूरी की पूरी हेडिंग को वन क्लिक में चेंज कर देते हैं। आफ्टर दैट इसका फॉन्ट साइज थोड़ा सा कम करेंगे, so let's make it 42 pixels. Okay, इतना बेटर है। इसके बाद दूसरी चीज़ यहाँ पे फिर से दी हुई है पैराग्राफ टेक्स्ट, तो आप यहाँ से पैराग्राफ टेक्स्ट को भी डुप्लीकेट करके हेडिंग के जस्ट नीचे पुट कर दीजिए। अब जो कुछ भी टेक्स्ट यहाँ पे लिखा है इसे हम यहाँ से कॉपी कर लेते हैं। Then we can come back to the elementor और यहाँ पर इस बॉक्स के अंदर हम पेस्ट कर देंगे सेम टेक्स्ट को। आफ्टर दैट अब यहाँ पे लिया गया है ये आइकन लिस्ट, ठीक है, 24/7 इमरजेंसी सर्विस। तो ये एक नया विजेट है। फर्स्ट ऑफ ऑल आप ग्रिड आइकन पे क्लिक कीजिए, सर्च बॉक्स में आपको सर्च करना है आई सी ओ एन, तो ये आ गया आइकन लिस्ट, इसे ड्रॉप कर दीजिए यहाँ पर। ओके, जैसे ही आप इसे ड्रॉप करोगे देखो लेफ्ट हैंड साइड पे इसकी सेटिंग ओपन हो चुकी है। तीन टैब यानी तीन लिस्ट आइटम ऑटोमेटिकली क्रिएट हो जाते हैं, जिसमें फर्स्ट में एक चेकबॉक्स लगा हुआ है एज अ आइकन, सेकंड में क्रॉस है एंड थर्ड में एक सर्कल है। तो हम एक काम करते हैं, फर्स्ट ऑफ ऑल सेकंड और थर्ड को डिलीट कर देते हैं। अब फर्स्ट वाले को हम एडिट करेंगे। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे ये एक्सपैंड हो जाएगा। अब टेक्स्ट वाले बॉक्स में जो हमने टेक्स्ट कॉपी कर रखा है उसे यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं। आफ्टर दैट अब हमें अपना आइकन सेलेक्ट करना है, तो आइकन लाइब्रेरी में चलते हैं और यहाँ पे ये वाला आइकन है जो डमी साइट पे यूज़ किया गया है, ठीक है, तो वो हमने यहाँ पे ले लिया है, इंसर्ट कर देते हैं। अब आइकन का साइज़ कहाँ से बढ़ेगा, स्टाइल में जा करके। तो यहाँ पे ये आइकन का टैब है, यहाँ से आप आइकन के साइज़ को इंक्रीज़ कर सकते हो लाइक दिस। ओके, दूसरी चीज़ आप यहाँ पे देखो आइकन का कलर ग्रीन है, ठीक है, तो फिर से कलर कोड निकाल लेते हैं इस ग्रीन कलर का। ये कलर पिकर है। Okay, let's copy it from here, we can go back और यहाँ पर कलर कोड में सेम कलर कोड पेस्ट कर देते हैं। देखिए एग्जैक्टली मैच कर गया। आफ्टर दैट जो टेक्स्ट है इसका कलर डार्क ब्लैक हमें करना है, तो ये डार्क ब्लैक हो गया। Okay, then we can go back. अब यहाँ पे दूसरा आइटम क्या दिया हुआ है, फ्री कंसल्टेशन, तो आप यहाँ से इसे भी कॉपी कर लीजिए। Then we can go over here और यहाँ से आप इसे सीधे डुप्लीकेट कर सकते हो। देखिए दूसरा लिस्ट आइकन भी आ गया। अब इसमें हम टेक्स्ट को सिर्फ चेंज कर देंगे। थर्ड के लिए फिर से इसे डुप्लीकेट कर लेते हैं। थर्ड में क्या लिखा है, मॉडर्न टेक्नोलॉजी, तो आप यहाँ पर मॉडर्न टेक्नोलॉजी को पेस्ट कर दोगे like this. It's really very very simple. After that अगर आपको इस पूरे लिस्ट में जो लिस्ट आइटम्स हैं इनके बीच में अगर आपको वर्टिकल गैप ऐड करना है तो इसके लिए वापस आप स्टाइल पे चलो और यहाँ पर आप देखो स्पेस बिटवीन लिखा है, तो जैसे आप स्पेस को इंक्रीज करोगे देखो लिस्ट आइटम के बीच में स्पेस इंक्रीज हो जाता है। ओके, अब हमारे पास लास्ट टास्क क्या बचा हुआ है, बटन पुट करना है मोर अबाउट अस। तो चलिए बटन को हम ऊपर से डुप्लीकेट कर लेते हैं। ये बटन दिया हुआ है, मतलब सब कुछ आपको डुप्लीकेट कर लेना है, इससे आपका काफ़ी टाइम सेव हो जाता है। ओके, यहाँ पे आप टेक्स्ट को चेंज कर देते हैं more about us. Okay, and then we can click on update, that's all. इसके बाद होम पेज को रिफ्रेश कर लेते हैं।
Here we go. Now let's scroll down. So आप यहाँ पे देख सकते हो काफ़ी सिमिलर सेक्शन हमने क्रिएट कर लिया, just like the one we have over here. ठीक है, इसके बाद अब इस टाइप का सेक्शन हमें क्रिएट करना है। So let's go back to the Elementor और यहाँ पर फिर से एक सेक्शन हमें लेना होगा लाइक दिस। ओके, अब यहाँ पर आप देखो डमी साइट के ऊपर ये पूरा एक सेक्शन है जिसमें एक बैकग्राउंड इमेज को सेट किया गया है। ठीक है, इसी तरह से हमें भी जो हमारा आउटर सेक्शन है इसकी सेटिंग में पहले चलना होगा and then we can jump on style, background type में जा करके यहाँ से एक इमेज अपलोड करेंगे। So let's go back to the upload files, select files and I think I have this image. Yes, let's open it. इसे अपलोड करेंगे अपनी वर्डप्रेस वेबसाइट में। Then we can click on insert media. अब जब भी आप किसी सेक्शन में बैकग्राउंड इमेज को सेट करते हो तो उसके बाद कुछ सेटिंग्स आपको और करनी होती हैं। देखिए इस बैकग्राउंड इमेज का प्रीव्यू यहाँ पे आ चुका है। इसके जस्ट नीचे कुछ और ऑप्शंस दिए हुए हैं जैसे पोजीशन। पोजीशन को आपको हमेशा करना है सेंटर सेंटर। इसके बाद अटैचमेंट में कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। रिपीट में आपको हमेशा करना है नो रिपीट एंड साइज में आप कर दोगे इसे कवर, ताकि ये इमेज पूरे सेक्शन के बैकग्राउंड को कवर अप कर लेगी। अब इसके बाद दूसरा ऑप्शन हमारे सामने है बैकग्राउंड ओवरले, यानी हमने बैकग्राउंड इमेज तो सेट कर दी है, अब इस इमेज के ऊपर हम कुछ कलर वगैरह डिस्प्ले करवा सकते हैं like the one that we have over here. यहाँ पे आप देखो ये बैकग्राउंड इमेज है और इसके ऊपर एक ओवरले ब्लू कलर है। तो यहाँ से first of all colour code निकाल लेते हैं हम। ओके, कलर पिकर हमने यूज़ कर लिया, ये कलर कोड है, इसे हमने यहाँ से कॉपी कर लिया है। वापस चलते हैं elementor में और बैकग्राउंड ओवरले में बैकग्राउंड टाइप में आपको जाना होता है क्लासिक में और यहाँ पर आप सेम कलर कोड को पेस्ट कर दो। ठीक है, okay, now let's close it. और इसके बाद देखो आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा ओपेसिटी। तो राइट नाउ ओपेसिटी है 50%, मतलब 0.5। इसको हम थोड़ा इंक्रीज कर लेते हैं ताकि थोड़ा और ये डार्क हो जाएगा लाइक दिस। ठीक है, इतना बेटर है। आफ्टर that अब इस पूरे आउटर सेक्शन को हम दो कॉलम्स में डिवाइड करने वाले हैं। इसके अंदर हम इनर सेक्शन अभी नहीं लेंगे, इस पूरे आउटर सेक्शन को ही दो पार्ट्स में डिवाइड कर देंगे। तो ये है इसका कॉलम, इस पर हम राइट क्लिक करते हैं and then add new column, यानी आउटर सेक्शन ही अब दो कॉलम्स में डिवाइड हो चुका है। आफ्टर that हमारे फर्स्ट वाले कॉलम में लिखा है what make us the best among others. तो इस टेक्स्ट को पहले हम यहाँ से कॉपी कर लेते हैं। Okay, now let's go back. फिर से सेम टेक्निक का यूज़ करेंगे, ऊपर वाली हेडिंग को डुप्लीकेट कर लीजिए, इसके बाद से ड्रॉप कर देते हैं फर्स्ट वाले कॉलम में। इसके बाद इसके टेक्स्ट को हम यहाँ से चेंज कर देते हैं, टेक्स्ट के कलर को भी यहाँ से चेंज करेंगे, let's make it white. Okay, after that we can change the font size as well. So font size थोड़ा कम कर देते हैं, 34 ठीक है। एंड देन आफ्टर यहाँ पे लिखा हुआ है कुछ पैराग्राफ टेक्स्ट, इसे भी हम यहाँ से कॉपी कर लेते हैं, then we can go back. Okay, ये पैराग्राफ टेक्स्ट है, इसे डुप्लीकेट कर लीजिए, we can drop it just below this heading. Okay, वापस फिर से हम यहाँ पे चलते हैं, इस टेक्स्ट को यहाँ से कॉपी करेंगे। नाउ एक चीज़ आपको और यहाँ पे सीखने को अब मिलेगी, इस पैराग्राफ टेक्स्ट की पहले हम सेटिंग पे चलते हैं और यहाँ पर आप सिंपली उस टेक्स्ट को पेस्ट कर दीजिए जो हमने डमी वेबसाइट से कॉपी किया है। अब आप यहाँ पे देखो, ये होता है विजुअल एडिटर और ये है टेक्स्ट एडिटर, यानी विजुअल में आपको कोई भी कोड वगैरह दिखाई नहीं देगा। मान लीजिए इस टेक्स्ट के पीछे अगर एच टी एम एल कोड वगैरह लगा होता तो वो आपको विजुअल मोड में दिखाई नहीं देगा, बट अगर आप टेक्स्ट मोड पे चलोगे तो देखो कितना सारा यहाँ पे कोड वगैरह लगा हुआ है, डी आई वी टैग लगा है, फिर यहाँ पे सी एस एस क्लास वगैरह लगी हुई है। मतलब ओवरऑल ये सारी चीज़ें आपको विजुअल मोड में नहीं दिखाई देती हैं। तो मैं आपको हमेशा रेकमेंड करूँगा कि अगर आप किसी दूसरी वेबसाइट से टेक्स्ट कॉपी कर रहे हो तो विजुअल मोड की बजाय आप हमेशा उसे टेक्स्ट मोड में ही पेस्ट कीजिए ताकि उसकी एक्स्ट्रा सी एस एस क्लासेस या एच टी एम एल कोड वगैरह पेस्ट ना हो। अब हम वापस विजुअल में चलते हैं। नाउ अब इस टेक्स्ट के हम कलर को चेंज करेंगे। Let's jump on the style tab और यहाँ से इसे हम कर देते हैं white. Okay, that looks cool. वापस चलते हैं अपने डमी साइट के ऊपर। यहाँ पे है बुक एंड अपॉइंटमेंट का बटन। सो फिर से ऊपर से हम बुक एंड अपॉइंटमेंट को यहाँ डुप्लीकेट करने वाले हैं। नाउ लेट्स स्क्रॉल डाउन. पहले इस बटन को हम यहाँ पुट करेंगे, then after again we can scroll up and then we can put the button over here. अब डमी वेबसाइट पे हम बटन की स्टाइलिंग को चेक करते हैं। नॉर्मल स्टेट में बटन का बैकग्राउंड एकदम ट्रांसपेरेंट है, बट बॉर्डर और टेक्स्ट कलर व्हाइट है। सेम चीज हमें यहाँ पे भी इंप्लीमेंट करनी है। पहले बटन की सेटिंग में चलते हैं, then we can jump on the style tab. ये नॉर्मल स्टेट है। नॉर्मल स्टेट में जो कलर है वो ब्लू है, बट यहाँ से आप इसे पूरा का पूरा ट्रांसपेरेंट बना सकते हो। ठीक है, ट्रांसपेरेंट मतलब बैकग्राउंड में कोई भी कलर नहीं होगा, नॉट इवन वाइट। इसके बाद टेक्स्ट कलर ऑलरेडी देखिए वाइट यहाँ पे लगा हुआ है। साथ ही साथ में बॉर्डर टाइप में आपको सेलेक्ट करना है सॉलिड। बॉर्डर की विद वन पिक्सल सेट कर दीजिए और बॉर्डर कलर आप यहाँ से कर दो white, that's fine. After that एक बार होवर करते हैं। सो होवर करने पे ग्रीन बैकग्राउंड कलर आ रहा है, बट बॉर्डर यहाँ पे अभी वाइट है। अब होवर स्टेट में चलते हैं और यहाँ पर आप देखो बॉर्डर कलर कुछ भी सेट नहीं है। सो फिर से आपको इस कलर कोड को यहाँ से कॉपी करना होगा जो कि ग्रीन कलर है, और होवर स्टेट में बॉर्डर कलर को भी आपको ग्रीन दिखाना है। ओके, अब आप देखो यहाँ माउस पुट करो तो यहाँ पर ये एग्जैक्ट सेम बटन बन के आ चुका है जैसा डमी साइट के ऊपर दिया हुआ है। At last we can update this page. Okay, एक बार होम पेज को रिफ्रेश कर लेते हैं। Here we go. सो इस टाइप का देखिए सेक्शन हमने बना दिया है। अभी कोई इशू नहीं है, अभी कुछ और कंटेंट हम यहाँ पे ऐड करने वाले हैं। Now in the right column यहाँ पर हम ऐड करने वाले हैं इनर सेक्शन। तो आप इनर सेक्शन को यहाँ पे ड्रॉप कर दीजिए, मतलब अब हमने सिर्फ आउटर सेक्शन के एक कॉलम के अंदर ही इनर सेक्शन को लिया है। ठीक है, अब इसके अंदर हमें ऐड करना है counter, C O U N T E R. तो ये बेसिकली काउंटर विजेट होता है। आप ये वाला भी यूज़ कर सकते हो। Let's try this one. Okay, देखिए इस टाइप से काउंटर यहाँ पे इंक्रीज होता हुआ दिखाई देगा। काउंटर मीन्स ये, ठीक है। तो यहाँ पे 20 प्लस लिखा हुआ है, मतलब नंबर 20 तक जाना चाहिए। अब लेफ्ट हैंड साइड पे देखो ये है एंडिंग नंबर, तो इसमें आप सेट कर दोगे 20, ठीक है।
इसके बाद हमें ऐड करना है सफिक्स। सफिक्स मीन्स इस नंबर के जस्ट बाद क्या आना चाहिए। आप कोई स्पेशल सिंबल वगैरह भी यहाँ पे सेट कर सकते हो। सो सफिक्स वाले बॉक्स में हम ऐड कर देते हैं plus, okay, like this. After that अब हमें आइकन चेंज करना है। आइकन चेंज करने के लिए आप देखो यहाँ पे डिस्प्ले सेटिंग्स दिया हुआ है। सो यहाँ पर आपको मिल जाएगा आइकन। ओके, सर्च बॉक्स में सर्च करते हैं A W A R D award. देखिए इस टाइप का अवार्ड का आइकन आ रहा है, कोई इशू नहीं है, हम यही यूज़ कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए अवार्ड टाइप का आइकन आ गया। साथ ही साथ में यहाँ पे एक टाइटल लिखा हुआ है ईयर्स ऑफ ऑपरेशन। ओके, तो यहाँ पे भी हम टाइप कर देते हैं ईयर्स ऑफ ऑपरेशंस। ये आपके टाइटल वाले बॉक्स में एंटर हो जाएगा लाइक दिस। अब इसके बाद अगर आप डमी साइट पे चेक करोगे तो यहाँ पे जो कॉलम है इसका बैकग्राउंड वाइट है, that is the reason icon, title and description ये सारी चीज़ें प्रॉपर तरीके से विजिबल हो रही हैं। सेम थिंग हमें यहाँ पे भी करनी होगी। इस कॉलम की सेटिंग में चलते हैं और स्टाइल में जाकर के इसके बैकग्राउंड कलर को हम सेट कर देंगे white. Okay, along with that हम बॉर्डर रेडियस को भी यहाँ पे सेट करने वाले हैं अप टू फाइव पिक्सल। ठीक है, इतना काफ़ी है। इसके बाद हम इस आइकन के कलर को चेंज कर देते हैं। So let's jump on the style tab और यहाँ पर देखो ये है आइकन स्टाइल। यहाँ पे आइकन को हम कर देते हैं ब्लू कलर। ओके, ताकि ये और अच्छा दिखाई देगा। इस तरह से देखिए हमने यहाँ पे क्रिएट कर लिया है। अब इसके बाद सिंपली आपको सेम रूल फिर से यूज़ करना है। डुप्लीकेट कर लीजिए पूरे के पूरे कॉलम को, राइट वाले कॉलम को डिलीट कर देते हैं। ओके, लाइक दिस। अब इन दोनों कॉलम्स के बीच में अगर आपको स्पेस ऐड करना है तो इसका भी तरीका बड़ा अच्छा है। तरीका ये है कि फर्स्ट वाले कॉलम की सेटिंग में चलिए, एडवांस्ड में जा करके मार्जिन में हम राइट में थोड़ी सी मार्जिन को ऐड कर देंगे, लेट्स से फाइव पिक्सल। ठीक है, इसी तरह से सेकंड वाले कॉलम में एडवांस में चलते हैं और इसमें लेफ्ट मार्जिन को फाइव पिक्सल सेट कर देंगे। तो टोटल दस पिक्सल का दोनों के बीच में डिफरेंस आ गया। जब आपके ये सेक्शंस प्रॉपर तरीके से कंप्लीट हो चुके हैं, इसके बाद आप इस पूरे इनर सेक्शन को डुप्लीकेट कर दीजिए। तो देखिए यहाँ पे टोटल चार कॉलम्स बन करके आ गए हैं। अब ऊपर वाले इनर सेक्शन में और नीचे वाले इनर सेक्शन में कोई भी गैप नहीं है, कोई बात नहीं। आप एक काम करो, ऊपर वाले सेक्शन की सेटिंग में चलो, पहले तो एडवांस टैब पे जा करके यहाँ पे बॉटम में मार्जिन को हम सेट कर देते हैं टेन पिक्सल। देखिए गैप आ गया। ठीक है, बाकी वैल्यूज़ वगैरह आप अपने हिसाब से चेंज कर सकते हो। अब एक चीज़ और है यहाँ पर, आप देखो ये ऊपर नीचे दिखाई दे रहा है। आई थिंक गैप भी काफ़ी ज़्यादा है, तो गैप भी थोड़ा बढ़ाएंगे। और यहाँ पे ये ऊपर नीचे कैसे होगा, एक्चुअल में क्या किया है, जो सेकंड वाला कॉलम है इसके ऊपर कुछ मार्जिन को ऐड कर दिया है। तो यहाँ पे हम वापस सेम काम फिर से करने वाले हैं। पहले तो राइट में जो मार्जिन है उसे थोड़ा और इंक्रीज़ करेंगे, तो इसे हम कर देते हैं टेन और इसमें लेफ्ट को भी कर देंगे हम यहाँ पर टेन, ताकि बीस बीस पिक्सल की मार्जिन आ जाएगी। और ऊपर वाले इनर सेक्शन की बॉटम मार्जिन को भी हम यहाँ पे करने वाले हैं ट्वेंटी। आफ्टर दैट जो सेकंड वाला कॉलम है इसके ऊपर मार्जिन को ऐड करो, मतलब टॉप में देखिए यहाँ से हम इंक्रीज करेंगे इसकी मार्जिन को। Okay, so let's make it twenty. But इसके साथ ही साथ में सेकंड वाले कॉलम की भी हाइट यहाँ पे बढ़ गई है, कोई दिक्कत नहीं है। एक काम करते हैं, इस वाले कॉलम में हम क्या करेंगे, इसकी बॉटम मार्जिन को हम यहाँ पे ट्वेंटी पिक्सल सेट कर देंगे।
ओके, लाइक दिस। और जो नीचे वाला कॉलम है इसकी टॉप मार्जिन को भी हम यहाँ पे निगेटिव में ले जाते हैं। तो टॉप मार्जिन आप निगेटिव में ले जाओ, ये ऊपर उठ के आ जाएगा। इस टाइप से हम ये पूरे सेक्शंस को यहाँ पर क्रिएट कर सकते हैं। साथ ही साथ में राइट में भी थोड़ी सी मार्जिन यहाँ पे इंक्रीज कर दीजिए, राइट में कर देते हैं हम टेन, और इसी तरह से इसके लेफ्ट में भी हम कर देंगे यहाँ पर टेन। और एक चीज़ और करनी है, इस वाले कॉलम में भी हमें ऊपर टॉप पे मार्जिन को ऐड करना है। ओके, लाइक दिस। और इस वाले में हम बॉटम की मार्जिन को थोड़ा सा इंक्रीज कर देंगे। Here we go. सो काफ़ी हद तक ये ऐसा सेक्शन बन चुका है जैसा यहाँ पे दिया हुआ है। अब एक बार इसको पहले अपडेट कर लेते हैं। Now let's refresh our front page. Okay, so ये देखिए इस टाइप का दिखाई देगा। मतलब जब भी आपकी साइट लोड होती है तो नंबर इंक्रीज होते हुए दिखाई देते हैं, जो कि काफ़ी अच्छा इफेक्ट लगता है। अब यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड पे आप देख सकते हो ये कंटेंट ऊपर स्टिक हो गया, नीचे काफ़ी एक्स्ट्रा स्पेस है। तो फिर से हम वो पहले वाली सेटिंग करने वाले हैं। इस कॉलम की सेटिंग में चलते हैं और वर्टिकल अलाइन कर देंगे मिडिल। ओके, एक काम और करते हैं, अगर आप यहाँ पर रेफरेंस साइड पे देखोगे तो यहाँ पर आप देखो ये ऊपर एक्स्ट्रा स्पेस है, नीचे भी एक्स्ट्रा स्पेस है। दैट मीन्स ये आउटर सेक्शन की पैडिंग इंक्रीज की गई है। आउटर सेक्शन की टॉप पैडिंग है और ये बॉटम पैडिंग है। तो वापस हम यहाँ पे चलते हैं, ये है आउटर सेक्शन, इसमें आप जाओगे यहाँ पर और ये पैडिंग यानी टॉप पैडिंग, यहाँ पे इसको आप इंक्रीज कर दो। सो लेट्स मेक इट फिफ्टी, ठीक है, या इसको आप एटी कर सकते हो। इसी तरह से बॉटम पैडिंग को भी हम एटी कर देंगे like this, and then we can update it. Okay, it's time to refresh our front page. Here we go. So अब आप यहाँ पे देख सकते हो काफ़ी ब्यूटीफुल साइट यहाँ पे बन करके आ चुकी है। हमने काफ़ी अच्छे अच्छे सेक्शंस यहाँ पर क्रिएट किए हैं। नाउ इसके बाद अब हम ये डॉक्टर्स वाला सेक्शन क्रिएट करने वाले हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल एक सेक्शन ले लेते हैं हम यहाँ पर। ओके, ये सेक्शन है। अब इसके अंदर हम ले लेंगे एक हेडिंग विजेट। सो ऑलरेडी देखिए यहाँ पर हमने हेडिंग ले रखी है, इसे डुप्लीकेट कर लेते हैं। Then we can drop it in this section. Okay, अब चूंकि बैकग्राउंड कलर भी वाइट है, फॉन्ट कलर भी वाइट है, इसीलिए ये यहाँ पर दिख नहीं रहा है। कोई इशू नहीं है, हम स्टाइल पे चल करके इसे कलर को चेंज करके ब्लैक कर देते हैं। ऑल राइट, नाउ इसके बाद हमें टेक्स्ट को चेंज करना है। तो यहाँ पर हम टाइप कर देंगे our doctors. Okay, and alignment कर देते हैं सेंटर। नाउ इसके बाद दूसरा टेक्स्ट हमारे पास ये है, इसे हम यहाँ से पहले कॉपी कर लेंगे। Then we can go back to the Elementor और इसको भी हम यहाँ से डुप्लीकेट करके नीचे वाले सेक्शन में ड्रॉप करेंगे। ओके, नाउ टेक्स्ट मोड में वापस चलते हैं और यहाँ पर इसे हम पेस्ट करेंगे। Then we can jump on this style tab और यहाँ से इसके फॉन्ट कलर को थोड़ा सा डार्क करते हैं ताकि ये बेटर विजिबल हो जाएगा। साथ ही साथ में यहाँ पे दिया हुआ अलाइनमेंट इसे कर देंगे सेंटर। और एक काम और कर लेते हैं, कंटेंट में चलते हैं। अगर आप यहाँ पे गौर करोगे तो सर्टिफाइड के बाद लाइन चेंज हो गई है। तो यहाँ पर आप देखो टेक्स्ट मोड में चलो और ये है सर्टिफाइड। इसके बाद अगर आपको लाइन चेंज करनी है तो यहाँ पर आप एक एच टी एम एल टैग लगाओगे, that is B R tag. देखिए लाइन चेंज हो गई, ठीक है। इसके बाद विजुअल में वापस चलते हैं। अब इस आउटर सेक्शन में हम ले लेते हैं एक इनर सेक्शन। सो ये है inner section, just drop it over here. इस इनर सेक्शन को चार कॉलम्स में डिवाइड करना है। So let's add one more column over here टोटल देखिए चार कॉलम्स आ चुके हैं। Now first वाले कॉलम में हम ले लेते हैं एक इमेज विजेट। ओके, यहाँ पे क्योंकि एक इमेज ली गई है इस लेडी की। अब इसके बाद चूज़ इमेज पे जा करके हम इस डॉक्टर की इमेज को यहाँ पर अपलोड करने वाले हैं। सो मेरे पास ऑलरेडी सारी इमेजेस डाउनलोडेड हैं, सो मैं एक साथ सारी इमेजेस को यहाँ पर अपलोड करूँगा। ओके, ये वो इमेज है। Let's click on insert media. So by mistake ये वाली इमेज आ गई है, कोई इशू नहीं है। इस इमेज को अभी हम चेंज कर लेते हैं। ऑल राइट, इसके बाद जैसा मैंने आपको पहले भी बताया है, आपको यहाँ से इमेज साइज़ को सेलेक्ट करना होता है फुल, that's it, और अलाइनमेंट कर दीजिए सेंटर। Now इसके नीचे टेक्स्ट क्या लिखा हुआ है, काया कैंटर, I think यही इसका नाम है। सो यहाँ पर हम फिर से एक हेडिंग विजेट ले लेते हैं। डॉक्टर्स वाले को ही हम यहाँ से डुप्लीकेट कर लेंगे। Then we can drop it just below it, और यहाँ पर हम इस टेक्स्ट को पेस्ट कर देते हैं। साथ ही साथ में फॉन्ट साइज़ को थोड़ा छोटा करेंगे, काफ़ी बड़ा फॉन्ट है ये। So let's make it this one. Okay, that's fine. वापस चलते हैं और यहाँ पर इनका डेजिग्नेशन लिखा हुआ that is gynaecologist. Okay, so यहाँ से इस टेक्स्ट को भी डुप्लीकेट पहले कर लेते हैं, फिर यहीं पर हम टेक्स्ट को चेंज भी कर देंगे। ओके, इसके बाद हम ड्रॉप कर देते हैं इसको जस्ट नीचे। ऑल राइट, बाकी ऊपर आप देख सकते हो काफ़ी गैप आ रहा है, तो अब एडवांस्ड में चलो और टॉप मार्जिन को थोड़ा निगेटिव में सेट कर दो। अब ये एक कॉलम परफेक्टली बन चुका है, तो इस पूरे के पूरे कॉलम को आप डुप्लीकेट करते चलिए, दो, तीन एंड then चार। रिमेनिंग कॉलम्स को हम यहाँ से डिलीट कर देंगे। Here we go. अब इसके बाद नेक्स्ट डॉक्टर की इमेज ये वाली है, इसका नाम भी हम यहाँ से कॉपी कर लेते हैं। ओके, सो हमने चारों कॉलम्स यहाँ पर कंप्लीट कर लिए हैं। एक काम और कर लेते हैं, आप देखो यहाँ पे our doctors और ऊपर वाले सेक्शन के बीच में कम गैप है, तो जो नीचे वाला हमारा सेक्शन है इसकी हम इंटरनल पैडिंग को थोड़ा इंक्रीज़ कर देते हैं। तो यहाँ पे टॉप पैडिंग को भी 80 कर देते हैं एंड बॉटम पैडिंग को भी 80 कर देते हैं। ठीक है, तो ये बेटर दिखाई देगा। Then we can update it. Okay, it's time to refresh our front page. Here we go. So यहाँ पे आप देख सकते हो हमने डॉक्टर्स वाला सेक्शन भी बहुत ही जल्दी बना लिया है। सो ये काफ़ी अच्छा फीचर है वर्डप्रेस में कि आप बहुत क्विकली वेबसाइट्स को बिल्ड कर सकते हो और rishi theme काफ़ी बढ़िया थीम है। Now let's jump on the contact us page, क्योंकि बाकी जितना भी कंटेंट है सब इसी तरह से बनता है। अब कॉन्टैक्ट अस पेज के ऊपर हम कॉन्टैक्ट फॉर्म वगैरह क्रिएट करेंगे। सो rishi theme के ऊपर भी हम चलते हैं कॉन्टैक्ट पेज पर। ओके, सो कुछ इस टाइप का देखिए कॉन्टैक्ट पेज आज हम क्रिएट करने वाले हैं, जिसमें कॉन्टैक्ट फॉर्म भी होगा, जिसको फिलअप करने से सारी डिटेल्स एक एडमिन के ईमेल एड्रेस पे सेंड हो जाती है। Okay, so let's start creating the contact page. अब elementor वाले पेज को हम यहाँ से बंद कर देते हैं। Okay, let's go back to the WordPress dashboard.
नाउ ये है contact us page, let's click on edit और यहाँ पर फिर से हमें template में सेलेक्ट करना होगा elementor फुल विद। इसके बाद एक बार इस पेज को अपडेट कर देते हैं and then we can click on edit with Elementor, ताकि elementor की एडिटिंग स्क्रीन हमारे सामने लोड हो जाएगी। ओके, अब यहाँ पर हम देखते हैं सबसे पहले एक सेक्शन लिया गया है, ये एक इमेज है। इस इमेज को राइट नाउ मैं डाउनलोड कर लेता हूँ। तो पहले ओपन करते हैं न्यू टैब में। ओके, इसे हम सेव कर लेते हैं। नाउ यहाँ पर लिखा हुआ है contact. So first of all एक सेक्शन लेते हैं। इस सेक्शन की बैकग्राउंड इमेज हम यहाँ पे सेट करने वाले हैं। So let's go on to the style. Background type में ये है चूज इमेज का ऑप्शन, अपलोड करते हैं। Okay, and I think this is the file, let's upload it. Insert media कर दिया, ठीक है। इसके बाद और भी सारी सेटिंग्स हैं, जैसे पोजीशन है, आप, आप आपको करना है सेंटर सेंटर। इसके बाद रिपीट में करेंगे नो रिपीट, एंड साइज में हमेशा हमें करना होता है कवर। ओके, इतना हमने कर लिया। इसके बाद आप देखो यहाँ पे कुछ बैकग्राउंड ओवरले भी है। ओके, सो यहाँ पर हम चलते हैं बैकग्राउंड ओवरले में। यहाँ से बैकग्राउंड टाइप में हम चूज़ करेंगे कलर, कुछ डार्क टाइप का कलर हम यहाँ पे ले लेते हैं और इसके बाद ओपेसिटी को थोड़ा सा इंक्रीज़ कर देंगे। ओके, इतना ठीक है। इसके बाद लिखा हुआ है यहाँ पे कॉन्टैक्ट, जो कि एक हेडिंग है, साथ ही साथ में कुछ यहाँ पर पैराग्राफ टेक्स्ट भी लिखा हुआ है। इसे हम यहाँ से कॉपी कर लेते हैं। नाउ फर्स्ट ऑफ ऑल हम ड्रॉप करेंगे एक heading widget, let's drop it over here और यहाँ पर हम लिख देते हैं अलाइनमेंट कर देंगे centre and then we can jump on style tab. यहाँ से फॉन्ट कलर हम कर देते हैं वाइट एंड देन टाइपोग्राफी में चल के फॉन्ट स्टाइल को भी हम यहाँ पर मैच करने वाले हैं। ओके, और फॉन्ट वेट को हम कर देंगे 700। We can also increase the font size, so यहाँ पे इसे कर देते हैं 45। ठीक है, इतना हमने कर लिया। इसके बाद अब हम यहाँ पे ड्रॉप करने वाले हैं टेक्स्ट एडिटर विजेट और इसके टेक्स्ट में हम पेस्ट करेंगे सेम टेक्स्ट को। साथ ही साथ में देख लेते हैं लाइन कहाँ से ब्रेक है। आफ्टर क्वालिफाइड लाइन ब्रेक हो गई है। सो आफ्टर क्वालिफाइड हमें यहाँ पे लगाना होगा बी आर टैग। ओके, इतना हमने कर लिया। अब स्टाइल में चलते हैं, यहाँ से अलाइनमेंट कर देंगे सेंटर और फॉन्ट कलर यानी टेक्स्ट कलर को हम कर देते हैं वाइट। इतना बेटर विजिबल है। अब एक नई चीज़ मैं आपको और बताऊंगा, किसी भी सेक्शन की हाइट उसके कंटेंट पे डिपेंड करती है। जैसे कॉन्टैक्ट अस मैंने यहाँ पे लिखा है, फिर ये कंटेंट यहाँ पे रखा है, तो देखो सेक्शन की हाइट भी इतनी इंक्रीज हो गई। बट मान लीजिए आपके पास ज़्यादा कंटेंट नहीं है बट आपको हाइट इंक्रीज करनी है, तो उस केस में आप क्या करोगे? बड़ी अच्छी सेटिंग है, आप सिंपली सेक्शन की सेटिंग में जाइए और यहाँ पर लेआउट टैब में आपको एक ऑप्शन मिलेगा हाइट। राइट नाउ डिफ़ॉल्ट है, इसको आप मिनिमम हाइट पे भी सेट कर सकते हो कि कम से कम कितना बड़ा आपका ये सेक्शन होना चाहिए, यानी आपके इस सेक्शन की मिनिमम हाइट कितनी होनी चाहिए। सो बाय डिफ़ॉल्ट 400 है, आप इसको 350 भी यहाँ से कर सकते हो। ओके, तो हमने 350 पिक्सल को सेट कर दिया है। इसके बाद इस पेज को एक बार अपडेट कर लेते हैं।
Now let's refresh our contact us page. आप कॉन्टैक्ट अस मेन्यू पे भी क्लिक कर सकते हो। ओके, देखिए इस टाइप से ये आ गया। अब इसके नीचे हम कंटेंट क्रिएट करना स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पर देखिए एक सेक्शन लिया है जिसको दो कॉलम्स में डिवाइड किया गया है। तो हम ले लेते हैं एक सेक्शन और इस सेक्शन को हम दो कॉलम्स में डिवाइड कर देंगे। So let's divide it into two columns like this. First वाले कॉलम की विड्थ हम थोड़ी कम कर देते हैं। So let's make it 35%। Okay, इतना ठीक है। इसके बाद इस कॉलम का बैकग्राउंड कलर हम सेट करने वाले हैं। बैकग्राउंड कलर होगा blue. So first of all इस कलर का हम कोड निकाल लेते हैं। Let's choose this colour picker. Okay, colour code हमने निकाल लिया है। लेट्स कम बैक और यहाँ स्टाइल में चल के हम बैकग्राउंड टाइप में चलते हैं and then we can paste the colour code. देखिए ब्लू हो गया ये। इसके बाद अब इसके अंदर हमें कंटेंट पुट करना है। सबसे पहले आ रही है हेडिंग जो कि है रीच अस। ओके, सो यहाँ पे हम ले लेते हैं हेडिंग। इस वाले विजेट को हम डुप्लीकेट कर लेते हैं। ओके, लाइक दिस, और यहाँ पे लिख देते हैं रीच अस। साथ ही साथ में अलाइनमेंट कर देंगे लेफ्ट और फॉन्ट साइज थोड़ा छोटा कर देते हैं। फॉन्ट साइज काफ़ी बड़ा है ये। So let's make it 28 pixel, that's fine. After that यहाँ पे कुछ टेक्स्ट लिखा हुआ है, इसे यहाँ से आप कॉपी कर लीजिए। पहले तो वापस चलते हैं, यहाँ से इसको डुप्लीकेट करेंगे। मतलब elementor में फटाफट आप काम कर सकते हो, आपको किसी भी चीज़ को बार बार इनिशियल स्टेज से करने की ज़रूरत नहीं है। ओके, अलाइनमेंट इसका हम कर देते हैं लेफ्ट लाइक दिस। ओके, इसके बाद क्या डिटेल यहाँ पे लिखी है, एड्रेस लिखा हुआ है, देन फ़ोन है और काफ़ी सारी और भी चीज़ें हैं। हम एक काम कर सकते हैं, एड्रेस वगैरह दिखाने के लिए कुछ और अच्छे विजेट हैं हमारे पास जो हम बहुत स्टनिंग वे में यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप एक काम करो, आइकन लिस्ट यूज़ करो। आइकन लिस्ट, ये है आइकन लिस्ट, इसे हम यहाँ पे ड्रॉप कर देते हैं। Okay, first of all second और थर्ड आइकन लिस्ट को हम हटा देंगे। फर्स्ट वाले में हम यहाँ पे टाइप कर देते हैं एड्रेस। ओके, ये एड्रेस हो गया और यहाँ पर आइकन को चेंज कर देंगे। सो आइकन के लिए हम यहाँ पे यूज़ करने वाले हैं। सो एड्रेस के लिए हम यहाँ पे यूज़ करेंगे मैप पिन। ये काफ़ी अच्छा आइकन है एड्रेस रिप्रेजेंट करने के लिए। ओके, इतना हमने कर लिया। इसके बाद स्टाइल पे चलते हैं और यहाँ पे आइकन में जा करके आइकन के कलर को हम कर देंगे एकदम वाइट लाइक दिस और साइज़ हम यहाँ से इंक्रीज़ कर सकते हैं। ओके, देखिए आइकन का साइज़ मैंने इंक्रीज़ कर दिया है। अब टेक्स्ट पे चलते हैं और टेक्स्ट के कलर को हम कर देंगे यहाँ से white. That looks much better. इसके बाद वापस कंटेंट में चलते हैं, इसे डुप्लीकेट करेंगे। अब सेकंड में हम फ़ोन नंबर वगैरह पेस्ट करने वाले हैं। तो ये है फ़ोन नंबर, इसे आप यहाँ से पहले कॉपी कर लीजिए या जो भी आपका फ़ोन नंबर है वो आप यहाँ पे पुट करोगे। साथ ही साथ में आइकन चेंज करना है। अब हम ले लेते हैं फ़ोन का आइकन। सो ये है फ़ोन। ओके, देखिए आइकन चेंज हो गया। लास्ट है हमारे पास ईमेल। ईमेल के लिए बेटर होता है अगर आप एनवेलप ले लोगे। ये है एनवेलप।
सिंपली इंसर्ट पे क्लिक करते हैं, ओके। अब तीनों लिस्ट आइटम में देखिए गैप कम है, तो हम स्टाइल में चल के यहाँ से स्पेस बढ़ा लेते हैं। Okay, that looks much better. अब इसके बाद आप एक काम और करो, यहाँ पे देखो बेसिकली क्या है, जो ऊपर वाला सेक्शन था ये वाला, और इसके बीच में काफ़ी वाइट स्पेस है, यानी काफ़ी गैप है। सेम चीज़ आपको यहाँ पे भी करनी पड़ेगी। इस वाले सेक्शन के टॉप में और बॉटम में आप मार्जिन ऐड कर दो 80 पिक्सल की, तो गैप आ गया, ठीक है। अब इसके बाद इस वाले कॉलम में चलते हैं और यहाँ पे कुछ बॉर्डर रेडियस वगैरह हम सेट करने वाले हैं। सो यहाँ पे बॉर्डर रेडियस हम सेट कर देते हैं लाइक, अ, 8, ठीक है। इसके बाद इंटरनल पैडिंग को भी इंक्रीज़ कर दीजिए ताकि एक्स्ट्रा स्पेस आ जाएगा अंदर। तो यहाँ पे पैडिंग को हम इंक्रीज़ कर देते हैं, दैट लुक्स मच बेटर, ठीक है, ये काफ़ी अच्छा लगेगा। इसके बाद कुछ और डिटेल वगैरह अगर यहाँ पुट की गई है तो वो हम पुट करेंगे, जैसे कि ईमेल, मैंने अभी ईमेल एड्रेस को अपडेट नहीं किया है। Okay, so let's come back और यहाँ पर हम ईमेल एड्रेस को पुट करने वाले हैं। सो लेट्स से मैं अपना ईमेल एड्रेस यहाँ पुट कर देता हूँ। नाउ आप चाहें तो सोशल मीडिया आइकन्स भी यहाँ पे पुट कर सकते हैं। ग्रिड आइकन पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे हम टाइप करेंगे S O C I L social. So ये सोशल मीडिया आइकन्स आप इसे यहाँ पे पुट कर सकते हो। ओके, अलाइनमेंट कर दीजिए लेफ्ट। इसके बाद फेसबुक का जो भी आपका पेज का यू आर एल है वो आप यहाँ पुट कर दीजिएगा। फिलहाल मैं हैशटैग पुट कर देता हूँ और ट्विटर का भी हम यहाँ पे यू आर एल वगैरह पुट कर सकते हैं। Same thing we can do with YouTube icon. और जो भी अगर आपको एक्स्ट्रा सोशल मीडिया आइकन्स यहाँ पे ऐड करने हैं तो आप सिंपली ऐड आइटम पे पहले क्लिक कर दीजिए, एक नया टैब ऐड हो जाएगा। इसके बाद अगर आपको आइकन चेंज करना है तो सेम प्रोसेस है, आइकन लाइब्रेरी में जाइए और यहाँ से आपका जो भी सोशल मीडिया पेज आपको ऐड करना है वो आप यहाँ से ऐड कर सकते हो, जस्ट लाइक इंस्टाग्राम। ठीक है, देखिए इंस्टाग्राम का आइकन यहाँ पे आ चुका है। अब इसके बाद काफ़ी सारे और भी ऑप्शन है, लाइक शेप, आप किस टाइप का आइकन दिखाना चाहते हो, राउंडेड, स्क्वायर या फिर डायरेक्टली आप सर्कुलर दिखाना चाहते हो। तो फिलहाल इसे हम रखेंगे राउंडेड। इसके बाद चलते हैं स्टाइल पे। अब स्टाइल में कलर ऑप्शन है, अगर आपको ब्रांड्स के ऑफिशियल कलर दिखाने हैं तो ऑफिशियल कलर यहाँ पे सेलेक्ट रखिए। अगर आप कस्टम कलर यहाँ पे दिखाना चाहते हो तो कस्टम पहले सेलेक्ट करके फिर यहाँ पे आप प्राइमरी कलर वाइट वगैरह जैसा भी चाहें वैसा कर सकते हैं। सो लेट्स से मैं यहाँ पे ब्लैक कर देता हूँ, ठीक है, ये ज़्यादा विजिबल रहेगा। साथ ही साथ में इसका साइज़ वगैरह भी हम यहाँ से कंट्रोल कर सकते हैं, कितना बड़ा हमें आइकन चाहिए, लाइक दिस। इसके बाद इस पेज को एक बार अपडेट कर देते हैं। ऑल राइट, अब हम फ्रंट पेज को एक बार रिफ्रेश करके देखेंगे कि एक्चुअल में चेंजेस हुए या नहीं। सो, यहाँ पर आप देख सकते हो ये पूरा का पूरा सेक्शन बन गया है, ये वाला सेक्शन भी बन गया। अब इस वाले एरिया में हम कॉन्टैक्ट फॉर्म क्रिएट करने वाले हैं ताकि कोई भी यूज़र हमसे डायरेक्टली कॉन्टैक्ट कर सके। सो कॉन्टैक्ट फॉर्म क्रिएट करने के लिए हम एक फ्री प्लगइन यूज़ करने वाले हैं। आपको सिंपली अपने वर्डप्रेस का डैशबोर्ड वापस ओपन करना है, ओके, और यहाँ पे हम plugins में जाएंगे ऐड न्यू पर। आपको सर्च बॉक्स में सर्च करना है W P F O R M S, W P forms, all one word. So first plugin है contact form by W P forms. आप देख सकते हो 5 मिलियन एक्टिव इंस्टॉलेशंस हैं और 11,000 से भी ज़्यादा 5 स्टार रिव्यूज़ हैं। ये काफ़ी अच्छा प्लगइन है, आप सिंपली इसको इंस्टॉल और एक्टिवेट कर लीजिए।
ओके, सो ये है प्लगइन का वेलकम स्क्रीन। नाउ यहाँ पे हम फर्स्ट फॉर्म को क्रिएट करेंगे, या फिर आप लेफ्ट हैंड साइड पे भी देख सकते हो डब्ल्यू बी फॉर्म्स का ऑप्शन आ गया है। आप ऐड न्यू पे क्लिक करके भी फॉर्म क्रिएट कर सकते हो। सो, फिलहाल मैं क्रिएट योर फर्स्ट फॉर्म पे क्लिक करूंगा, एक नई विंडो स्क्रीन लोड हो जाएगी। ओके, यहाँ पे फॉर्म का नाम देते हैं जस्ट लाइक कॉन्टैक्ट अस, और यहाँ पर काफ़ी सारे प्रीमेड templates अवेलेबल होते हैं, बट मैं आपको रेकमेंड करूंगा कि आप ब्लैंक से स्टार्ट कीजिए, क्योंकि मैं ब्लैंक से भी आपको दिखाने वाला हूं कि एक्चुअल में किस टाइप से कस्टम फॉर्म क्रिएट कर सकते हो। So let's click on create blank form. So ये भी elementor की तरह कुछ वर्क करता है। लेफ्ट हैंड साइड पे काफ़ी सारे विजेट्स अवेलेबल होते हैं, विजेट्स यानी प्री डिफाइंड फील्ड्स अवेलेबल होती हैं, और राइट हैंड साइड पे आप फॉर्म की बिल्डिंग स्टार्ट करोगे। सो नेम कलेक्ट करने के लिए हमारे पास है name field, let's click on it. जैसे आप इसको क्लिक करोगे राइट हैंड साइड पे ये दिखने लग जाती है। अब अगर आपको फ़ोन नंबर कलेक्ट करना है, phone number basically numbers type का फील्ड होता है, ये है नंबर्स, इसे ड्रैग करके आप यहाँ पे ड्रॉप कर सकते हो। ओके, सो ये फ़ोन नंबर के लिए हो जाएगा। आफ्टर दैट ये ईमेल फील्ड है, आप इसे यहाँ पे ड्रॉप कर सकते हो। एंड देन आफ्टर सब्जेक्ट के लिए हम ले लेते हैं सिंगल लाइन टेक्स्ट, और एट लास्ट मैसेज टाइप करने के लिए ये है पैराग्राफ टेक्स्ट। ओके, सो हमने टोटल पांच फील्ड यहाँ पे ले लिए। अब आप यहाँ पे देखो ये फील्ड फुल विद नहीं है। सो फुल विद करने के लिए फर्स्ट ऑफ ऑल हमें क्लिक टू एडिट पे क्लिक करना होता है। सो इस फील्ड की सेटिंग्स लेफ्ट हैंड साइड पे ओपन हो जाती है। अब चाहो तो आप यहाँ पे नेम वगैरह का लेबल भी चेंज कर सकते हो, बट फिलहाल मैं इसको एज इट इज़ छोड़ दूंगा। यहाँ पे फॉर्मेट दिया हुआ है first name and then last name, आप अपने अकॉर्डिंग मिडिल नेम भी कलेक्ट कर सकते हो। फिलहाल हम फर्स्ट और लास्ट पे ही इसको छोड़ देते हैं, और यहाँ डिस्क्रिप्शन में लिख देंगे just like enter your full name. Okay, after that हम चलते हैं एडवांस्ड पे। एडवांस में देखिए फील्ड साइज़ दिया हुआ है मीडियम, यानी ये मीडियम साइज़ है, इसे आप कर दो लार्ज ताकि ये फुल विद स्ट्रेच हो जाएगा। आफ्टर दैट अब ये है प्लेस होल्डर का बॉक्स। प्लेस होल्डर का मतलब जो कुछ भी टेक्स्ट आप इस बॉक्स के अंदर लिखोगे वो टेक्स्ट बाय डिफॉल्ट यहाँ पे दिखाई देगा, ताकि यूज़र को मालूम हो जाएगा कि एक्चुअल में इस फर्स्ट वाले बॉक्स के अंदर क्या लिखना है। तो हम यहाँ पे लिख देते हैं फर्स्ट नेम, ओके, और इस वाले बॉक्स को एज इट इज छोड़ देंगे। नाउ लास्ट नेम वाले प्लेस होल्डर में लिख देते हैं लास्ट नेम। ओके, सो इससे यूज़र को एक्चुअली मालूम चल जाएगा कि किस बॉक्स के अंदर उसे क्या पुट करना है। अब इसके जस्ट नीचे भी लिखा हुआ है फर्स्ट, ये सब हेडिंग कहलाती है, तो इस सब हेडिंग को हम हाइड कर देंगे। तो यहाँ पे आप देखो ये लिखा हुआ है सब लेबल्स, इसे आप हाइड कर दो। देखिए सब लेबल हाइड हो गया। ओके, इसी तरह से अब हम चलते हैं सेकंड फील्ड पे जो कि है नंबर्स। क्लिक टू एडिट पहले कर देते हैं। क्लिक टू एडिट करने के बाद लेबल हम यहाँ पे चेंज कर देंगे, let's put it phone number. Okay, अगर आप इस फील्ड को मैंडेटरी करना चाहते हो तो उस केस में आप रिक्वायर्ड को इनेबल कर दोगे। फिलहाल फ़ोन नंबर को हम एज इट इज़ छोड़ देते हैं। Now let's jump on advance tab. Advance tab में फिर से इसे हम कर देंगे large. Okay, place holder text में आप कुछ भी लिख सकते हो, जस्ट लाइक प्लस नाइन वन। फिर यहाँ पे जो भी आपको फॉर्मेट लेना है मोबाइल नंबर का वो आप यहाँ पे ले सकते हो। आफ्टर दैट अब है हमारे पास ईमेल फील्ड, इसे भी हम फुल विद कर देंगे। ईमेल ऑलरेडी यहाँ पे लिखा हुआ है, आप चाहो तो इसे कर सकते हो ईमेल एड्रेस। एडवांस पे जा करके हम इसे कर देंगे लार्ज। प्लेस होल्डर में आप यहाँ पे टाइप कर सकते हो enter your email address. Okay, now इसके बाद है सिंगल लाइन टेक्स्ट, इसे भी क्लिक टू एडिट कर देते हैं। इसका नाम हम रख देंगे सब्जेक्ट। ओके, बाकी एडवांस में जाकर के इसे भी कर देते हैं हम लार्ज। एंड एट लास्ट हमारे पास है paragraph text. So paragraph text में हम टाइप कर देंगे योर मैसेज। ये एक लेबल हो गया। इसके बाद एडवांस्ड में चलते हैं, इसे कर देते हैं लार्ज। लार्ज में इसकी हाइट बढ़ जाती है, तो आपको यहाँ पे ध्यान देना है, इसे स्मॉल ही रखो ताकि ज़्यादा हाइट ना दिखाई दे। ओके, इसके बाद इस फॉर्म को हम सेव कर देते हैं। ये फॉर्म सेव हो चुका है। अब एक इंपॉर्टेंट चीज़ और, ये फॉर्म तो हमने बना लिया, जब कोई भी यूज़र इस फॉर्म को फिल करके सबमिट करेगा तो उस केस में किस ईमेल एड्रेस पे ये सारी डिटेल्स सेंड होगी। तो इसके लिए आपको जाना होता है सेटिंग्स में। सेटिंग्स में आप ये देखो, ये है नोटिफिकेशंस। अब नोटिफिकेशन में सेंड टू ईमेल एड्रेस, पहले तो आपको ध्यान देना है इनेबल नोटिफिकेशंस यहाँ पे चेक्ड होना चाहिए। इसके बाद सेंड टू ईमेल एड्रेस में आप अपना ईमेल एड्रेस डाल दो, यानी एडमिन का ईमेल एड्रेस इसमें आ जाएगा। सो let's say मैं यहाँ पे अपना ईमेल एड्रेस डाल देता हूँ एंड सेम ईमेल एड्रेस हम यहाँ पर भी एंटर कर देंगे। बाकी आप सब्जेक्ट लाइन वगैरह चेंज करना चाहें तो कर सकते हैं, जैसे कि न्यू इंक्वायरी रिसीव्ड ऐसा कुछ लिख सकते हैं, और नाम वगैरह आपकी वेबसाइट का नाम हो जाएगा, या फिर आप अपना नाम भी यहाँ पे पुट कर सकते हो। एट लास्ट सेव पे क्लिक करते हैं। नाउ अब एम्बेड पे क्लिक करना होगा, इस टाइप का पॉपअप आ जाएगा। नाउ यहाँ पे देखिए ऑप्शन दिया हुआ है, you can also embed your form manually और use a short code. So यहाँ पे फिलहाल हम शॉर्ट कोड यूज़ करने वाले हैं। ये है शॉर्ट कोड, इसे यहाँ से कॉपी कर लीजिए। इसके बाद वापस elementor पे चलते हैं, इस प्लस में क्लिक करेंगे। लेफ्ट हैंड साइड पे हमें सर्च करना होगा S H O R T C O D E short code widget. ये है शॉर्ट कोड विजेट, इसे यहाँ पे ड्रॉप कर दीजिए। इस विजेट में आप कोई भी शॉर्ट कोड पेस्ट कर सकते हो। So let's paste it over here. इसके बाद अप्लाई कर देते हैं and then we can update this page. Okay, एक बार कॉन्टैक्ट पेज को रिफ्रेश करके देख लेते हैं। Here we go. तो देखिए इस टाइप से कॉन्टैक्ट फॉर्म यहाँ पे दिखाई देगा। अगर इस कॉन्टैक्ट फॉर्म को आप और स्टनिंग बनाना चाहते हो उसके लिए कुछ सिंपल सेटिंग्स वगैरह आप यहाँ पे कर सकते हो। जस्ट लाइक ये सेकंड वाला कॉलम है, इसकी सेटिंग में चलते हैं एंड फर्स्ट ऑफ ऑल हम एक काम कर लेते हैं, लेफ्ट से कुछ मार्जिन ऐड कर देंगे। ओके, 50 कर देते हैं, राइट से भी 50 कर देते हैं ताकि फॉर्म की विड्थ थोड़ी छोटी हो जाएगी। इसके बाद बाकी फॉर्म बेटर लग रहा है यहाँ पर। एट लास्ट सिंपली अपडेट कर देंगे। Now let's refresh our contact us page. Here we go. देखिए कॉन्टैक्ट पेज भी रेडी हो चुका है, कॉन्टैक्ट फॉर्म आ गया, सारी कॉन्टैक्ट डिटेल्स भी आ चुकी हैं। सो इस टाइप से आप और भी प्रैक्टिस करोगे, अपने हिसाब से पेजेस को कस्टमाइज कर सकते हो। अब अबाउट अस पेज के भी कंटेंट सेम तरीके से क्रिएट करना है जैसे हमने होम पेज का कंटेंट क्रिएट किया था। सर्विसेज पेज भी आप इसी तरह से क्रिएट करोगे और गैलरी पेज पे आप इमेजेस वगैरह डिस्प्ले करवा सकते हो। इमेजेस के लिए यहाँ पे एक विजेट अवेलेबल होता है, बहुत अच्छे अच्छे विजेट्स elementor में अवेलेबल हैं। सो इमेज डिस्प्ले करवाने के लिए गैलरी इमेज होता है। सो ये है बेसिक गैलरी, इसकी हेल्प से आप मल्टीपल इमेजेस की गैलरी डिस्प्ले करवा सकते हो अपने किसी भी वेब पेज पर। ओके, सो ये तो बेसिकली पेज डिजाइनिंग का पार्ट था। अब इसके बाद हम एग्जिट पे चलते हैं, यानी अब हम वर्डप्रेस के डैशबोर्ड में आ जाएंगे। फिलहाल इस पेज को बंद कर देते हैं। अब एक चीज़ आप ध्यान दो, टॉप पे देखो यहाँ पर क्या दिया हुआ है, ये है हमारा main domain name Medi house dot online. तो एक्चुअल में जब कोई भी user Medi house dot online enter करे तब होम नाम का पेज आना चाहिए, मतलब ये वाला कंटेंट तब आना चाहिए। बट जब हम अपने मेन डोमेन के ऊपर जाते हैं तो आप यहाँ पे देखो हेलो वर्ल्ड का पोस्ट आ रहा है, मतलब जो होम नाम का पेज है वो मेन्यू पे क्लिक करने पर ही डिस्प्ले होता है। इसका रीज़न ये है कि हमने वर्डप्रेस में इस होम नाम के पेज को बना तो लिया, हमारे लिए ये होम पेज हो गया, बट हमने वर्डप्रेस को ये नहीं बताया है कि इस पेज को एज अ फ्रंट पेज दिखाना है, एज अ होम पेज दिखाना है। हमें कुछ सेटिंग करनी होगी ताकि जब भी कोई यूज़र मेन डोमेन ओपन करे तो सबसे पहले ये होम वाला पेज सामने आना चाहिए। इसके लिए बड़ी छोटी सेटिंग है, आप वर्डप्रेस के डैशबोर्ड में जाइए, यहाँ से एक बार इसे क्लोज कर देते हैं। ओके ना यहाँ पे आप देखो ये है सेटिंग्स। सेटिंग्स के अंदर आपको मिलेगा reading menu, let's click on it. So right now अगर आप यहाँ पे देखोगे your home page displays your latest post, यानी अभी हमारा होम पेज लेटेस्ट पोस्ट को डिस्प्ले करता है। यहाँ आपको सेलेक्ट करना होता है आ स्टैटिक पेज, और होम पेज वाले ड्रॉप डाउन में से आप उस पेज को सेलेक्ट करो जिसे आप होम पेज बनाना चाहते हो एक्चुअल में। सो ये हमने सेलेक्ट कर दिया है होम, बाकी पोस्ट पेज को आपको सेलेक्ट करने की जरूरत नहीं है, सिंपली सेव चेंजेस पे क्लिक कर दीजिए, दैट्स इट। इसके बाद देखिए अब मैं फिर से लोगो पे एक बार क्लिक कर देता हूँ। देखो ये हमारा मेन डोमेन है, अभी फिलहाल नहीं आया, कोई इशू नहीं है, कैश मेमोरी का इशू हो सकता है ये। ओके, सो यहाँ पे कैश मेमोरी का प्लगइन है, here we go. सो अब आप यहाँ पे देख सकते हो ये हमारा मेन डोमेन है और मेन डोमेन पे होम पेज डिस्प्ले हो रहा है, यानी कि अब यूज़र को बार बार होम वाले मेन्यू पे जाना नहीं पड़ेगा, डायरेक्टली वो डोमेन एंटर करेगा और ये वाला पेज सामने आ जाएगा। काफ़ी ब्यूटीफुल, काफ़ी अच्छा पेज हमने यहाँ पे क्रिएट किया हुआ है। अब बारी है फुटर की, हम हम फुटर क्रिएट करने वाले हैं in the Rishi theme. So footer के लिए भी rishi theme में पहले से ही काफ़ी अच्छे अच्छे विजेट्स और एरियाज अवेलेबल हैं। आप सिंपली अपीयरेंस में जाइए कस्टमाइज पर। ओके, सो ये है फुटर का area, let's click on it. आप जैसे इस पर क्लिक करोगे देखिए फुटर में भी तीन रो होती हैं, टॉप रो है, मेन रो है एंड बॉटम रो है। बॉटम रो में कॉपीराइट वगैरह आता है, आप चाहें तो कॉपीराइट को एडिट भी कर सकते हैं। पेंसिल आइकन पे क्लिक कीजिए, इसकी सेटिंग लेफ्ट हैंड साइड पे ओपन हो जाती है। कुछ वेरिएबल पहले से ही हैं, जैसे करंट ईयर, जो भी करंट ईयर चल रहा होगा वो ऑटोमेटिकली यहाँ पे अपडेट हो जाएगा। राइट now 2022 में मैं वीडियो बना रहा हूँ तो 2022 यहाँ पे आ गया है। अगर 2023 में कोई इस वेबसाइट को ओपन करेगा तो 2023 अपने आप यहाँ पे लिख करके आ जाएगा। देन आफ्टर ये है वेबसाइट का नाम मेडी हाउस। तो यहाँ पे देखो आप लिखा हुआ है साइट टाइटल, जो भी आप वेबसाइट का नाम चेंज करोगे वो ऑटोमेटिकली फुटर में अपडेट हो जाएगा। इसके बाद लिखा है पावर्ड बाय rishi theme. अब ये इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे लिखा है पावर्ड बाय थीम ऑथर, यानी कि जो भी इस थीम का ऑथर है उसका लिंक वहाँ पे डिस्प्ले हो रहा है। आप चाहो तो इसे कंप्लीटली चेंज भी कर सकते हो। सिंपली इसे हम यहाँ से हटा देते हैं और लिख देते हैं, जैसे मैं अपना नाम लिख देता हूँ पावर्ड बाय Saddam Kassim, और यहाँ पे लिख देते हैं made with Rishi theme. Okay, इस टाइप से लिख दिया। इसके बाद एक बार इसे पब्लिश कर देते हैं and then we can refresh our front page. कोई सा भी पेज आप रिफ्रेश कर सकते हो अब।
Okay, let's scroll down. So आप यहाँ पे देख सकते हो बॉटम में फुटर एडिट हो चुका है ना, क्रेडिट्स वगैरह हमने एडिट कर दिया है। अब कुछ और फुटर में कंटेंट क्रिएट करते हैं, समथिंग सिमिलर टू दिस। आप देखो यहाँ पे काफ़ी सारे लिंक्स वगैरह दिए हुए हैं। सो इस टाइप का कंटेंट हम क्रिएट करने वाले हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल दिया हुआ है अबाउट अस, इसे यहाँ से कॉपी कर लेते हैं। Let's come back. Okay, यहाँ पे आ गए। सो मेन रो में हम यहाँ पर लेने वाले हैं टेक्स्ट। ओके, सो वापस चलते हैं। अब यहाँ पर ले लेते हैं विजेट वन, इसे आप यहाँ पे ड्रॉप कर दीजिए and then we can edit it. इसके बाद गॉट इट पे क्लिक कीजिए। नाउ यहाँ पे ऐड ब्लॉक करेंगे, हमें ऐड करना है बेसिकली हेडिंग। सो ये है हेडिंग, इस पर क्लिक कर देते हैं, हेडिंग ऐड हो जाएगी। अब इस हेडिंग में आप लिख सकते हो just like about us. Okay, इसके बाद फिर से एक ब्लॉक यहाँ पे ऐड करेंगे, ये है पैराग्राफ। पैराग्राफ के अंदर हम टेक्स्ट पेस्ट कर देंगे जो टेक्स्ट हमने ऑलरेडी कॉपी कर रखा है। ओके, तो इस टाइप से ये आ गया। इसके बाद दूसरा हमारे पास क्या विजेट है, क्विक लिंक्स यहाँ पे दिया हुआ है, होम, अबाउट, सर्विसेज, टीम्स। तो हम एक काम फिर से कर लेते हैं, सेकंड वाले एरिया पे चलते हैं। यहाँ पे दूसरे विजेट को हम ड्रॉप करने वाले हैं। ओके, सो हमारे पास दूसरा विजेट ये है, इसे ड्रॉप कर देते हैं यहाँ पर। Okay, now let's edit it. अब यहाँ पर हम ऐड करने वाले हैं हेडिंग फिर से। ओके, इसमें लिख देंगे हम just like quick links and then we can add some menu over here. तो ये है नेविगेशन मेन्यू। तो यहाँ पर बेसिकली हम मेन मेन्यू के लिंक्स को डिस्प्ले करवा देंगे एंड एट लास्ट हम कॉन्टैक्ट डिटेल्स को यहाँ पे डिस्प्ले करवाने वाले हैं। Okay, let's edit it. तो ईमेल यहाँ पे आप जो भी चाहो वो एडिट कर सकते हो, हालांकि मैं आपको हेडर के केस में ये बता भी चुका हूँ। सो आप यहाँ पे कुछ भी अपना ईमेल एड्रेस वगैरह मेंशन कर सकते हो। ये सारे फीचर आपको सिर्फ rishi theme में ही मिलेंगे और कहीं नहीं मिलने वाले हैं। इवन आप देखो rishi theme के फ्री वर्जन में इतने सारे फीचर्स आपको मिल जाते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट, आपको एक रुपये भी खर्च करने की ज़रूरत यहाँ पर बिल्कुल भी नहीं है। अब आप चाहो तो और भी फील्ड्स वगैरह ऐड कर सकते हो, जस्ट लाइक वर्किंग आवर्स यहाँ पे ऐड कर देते हैं। अब वर्किंग आवर्स जो भी आपके आवर्स हैं वो आप यहाँ पुट कर सकते हो। इसके अलावा अगर आप चाहो तो और भी डिटेल्स वगैरह यहाँ पुट कर पाओगे, जैसे कि फॉर एग्जांपल यहाँ पे हम वेबसाइट का एड्रेस पुट कर सकते हैं। ओके, जो भी आपकी वेबसाइट का एड्रेस है वो आप यहाँ पे टाइप कर सकते हो। At last we can publish it. Now it's time to refresh our front page. Okay, let's scroll down. So आप यहाँ पर देख सकते हो फुटर का एरिया भी हमने बहुत ईजिली क्रिएट कर लिया है। अब कुछ सेटिंग्स और रह जाती है, सो इसके लिए वापस हम चलते हैं कस्टमाइज़ पे। आप चाहो तो इसका कलर वगैरह भी चेंज कर सकते हो, आई मीन इस मेन रो का कलर। सिंपली सेटिंग्स वाले आइकन पे जाइए और यहाँ पे देखिए लेआउट वगैरह का भी ऑप्शन दिया हुआ है। साथ ही साथ में यहाँ पर आप देखो डिज़ाइन, अब डिज़ाइन में रो का बैकग्राउंड क्या होना चाहिए। इसके बाद यहाँ पे काफ़ी सारे और भी ऑप्शन है लाइक रो टॉप डिवाइडर, तो हम टॉप डिवाइडर भी यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। Let's make it blue. Okay, and इसके बाद देखिए यहाँ पे दिया हुआ है नन, यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना होगा solid line and then we can click on publish. Now it's time to refresh our front page. Okay, एक छोटी सी लाइन यहाँ पे आ चुकी है, इसकी विड्थ हम थोड़ी सी और बढ़ा भी सकते हैं। आप चाहें तो यहाँ पे इसको पाँच पिक्सल भी कर सकते हैं and then we can publish it. Let's refresh once again.
ओके, सो आप यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे एक डिवाइडर लाइन भी आ चुकी है। सो, काफ़ी सारे और भी कमाल के ऑप्शंस यहाँ पे आपको मिल जाते हैं, जैसे कि कॉन्टैक्ट डिटेल्स में अगर हम चलें यहाँ पे देखो इसका डिज़ाइन वाला पार्ट भी ओपन हो जाता है। अब डिज़ाइन वाले पार्ट में आप आइकन के कलर को चेंज कर सकते हो, ये इनिशियल कलर है। आप इनिशियल कलर को यहाँ पे कर दीजिए बिल्कुल डार्क ब्लैक, ठीक है, इतना करके देखते हैं एक बार। Let's publish it, refresh the home page. So आप देखो आइकन प्रॉपर तरीके से यहाँ पर विजिबल हो चुके हैं। ओके, इसके बाद कुछ और सेटिंग्स यहाँ पे देख लेते हैं। एक टॉप रो भी हमारे पास आती है, आप चाहें तो यहाँ पे भी कुछ और इन्फॉर्मेशन वगैरह पुट कर सकते हैं। काफ़ी सारे और भी विजेट्स अवेलेबल हैं, जैसे सोशल मीडिया आइकन्स आप चाहें तो यहाँ पे पुट कर सकते हैं। सोशल मीडिया आइकन्स चलिए इस वाले रो में पुट करते हैं। पहले हम चलते हैं इस आइकन के ऊपर और यहाँ पर आप चाहो तो लेआउट वगैरह स्पेसिफाई कर सकते हो कि एक्चुअल में किस टाइप का लेआउट होना चाहिए। नंबर ऑफ कॉलम्स भी आप यहाँ पे डिफाइन कर सकते हो। सो हम यहाँ पे वन कॉलम का सेक्शन बना लेते हैं। देखिए वन कॉलम का आ गया। आप चाहें तो पाँच कॉलम्स में डिवाइड कर सकते हैं, छः कॉलम्स में डिवाइड कर सकते हैं, दो में कर सकते हो और सिर्फ एक में। सो फिलहाल हम यहाँ पे एक ही यूज़ करने वाले हैं और इसमें मैं पुट करूँगा सोशल मीडिया आइकन्स। तो वापस बैक चलते हैं और यहाँ पर है social, let's drop it over here. Okay, ये यहाँ पे आ चुका है। Then we can click on this pencil icon. अब जितने भी सोशल मीडिया आइकन्स के आपने लिंक वगैरह ऑलरेडी सेट कर रखे हैं सोशल नेटवर्क वाले पेज पे, वो ऑटोमेटिकली यहाँ पे फैच हो जाएंगे। बाकी और भी काफ़ी सारे ऑप्शंस यहाँ पे आते हैं, जैसे राउंडेड शेप आप ले सकते हो, शेप फिल टाइप सॉलिड है, आउटलाइन है, किस टाइप का आपको लेना है। यहाँ पे हॉरिजॉन्टल अलाइनमेंट हम कर देते हैं सेंटर, ताकि बीचों बीच में सारे सोशल मीडिया आइकन्स डिस्प्ले होने वाले हैं। इसके बाद एक बार हम पब्लिश करके अपने फ्रंट पेज को चेक कर लेते हैं कि एक्चुअल में ये कैसा दिखाई देता है। तो यहाँ पे आप देखो आइकन्स प्रॉपर तरीके से विजिबल ही नहीं हो रहे हैं। तो चलिए फिर से इन आइकन्स की विजिबिलिटी भी हम ठीक ठाक करेंगे। हम चलते हैं वापस अपने डिज़ाइन वाले पार्ट में और यहाँ पर देखो icon colour right now initial white है, इसे आप डार्क कर दीजिए, ठीक है। Then publish and it's time to refresh our home page. Here we go. So अब आप यहाँ पे देख सकते हो होवर इफेक्ट के साथ में सोशल मीडिया आइकन्स भी आ चुके हैं। तो ये पेज काफ़ी कूल लग रहा है, बहुत इजी है और rishi theme काफ़ी कमाल की थीम है। इस थीम की हेल्प से आप बहुत अच्छी अच्छी वेबसाइट्स बना सकते हैं और Google loves fast websites. Rishi theme काफ़ी लाइट वेटेड थीम है। rishi theme के फ्री वर्जन में ही आपको इतने सारे फीचर्स मिल जाते हैं जो कि आपको किसी प्रीमियम थीम के वर्जन में भी शायद नहीं मिलेंगे। अब एक काम और कर लेते हैं, आप देखो यहाँ पे जैसे मैं स्क्रॉल डाउन करता हूँ तो हेडर भी ऊपर चला जाता है। आप चाहें तो इस हेडर को स्टिकी भी कर सकते हैं। कैसे करेंगे, हम वापस चलते हैं अपने कस्टमाइजेशन पैनल के ऊपर। ना यहाँ पे हेडर में जाना होगा। ओके, इसके बाद देखो दो टैब्स हैं, एलिमेंट्स एंड हेडर्स। आप हेडर्स पे क्लिक करो, ये है ग्लोबल हेडर। यहाँ पे आप देखो आपको ऑप्शन मिलेगा sticky header, let's click on it. Okay, देखिए स्टिकी हेडर आप इस टाइप से कर सकते हो, या तो सिर्फ आप मेन रो को स्टिकी बना सकते हो या आप टॉप एंड मेन रो को स्टिकी बना सकते हो, दोनों को बना सकते हो सिर्फ एक को। फिलहाल हम मेन रो को ही रखेंगे and then click on publish. It's time to refresh our home page.
Okay, now let's scroll down. अब आप देखो जो मेन रो थी वो स्टिकी हो चुकी है यहाँ पर, है ना। प्रीमियम वर्जन अगर आप देखोगे ओशन डब्ल्यू पी या एस्ट्रा थीम, तो उसमें आपको प्रीमियम एडॉन्स परचेज करने पड़ते हैं स्टिकी हेडर बनाने के लिए, बट यहाँ पे ऐसा कुछ भी नहीं है। free theme में ही आपको इतने कमाल के फीचर्स मिल जाते हैं कि मुझे नहीं लगता आपको कई सारे डॉलर्स इन्वेस्ट करने पड़ेंगे थीम फॉरेस्ट की किसी भी प्रीमियम थीम के ऊपर। सारे फीचर्स आपको इस थीम में आराम से मिल जाएंगे। अब इसके बाद कुछ और सेटिंग्स हम चेक कर लेते हैं rishi theme की। सो इस कस्टमाइजेशन पैनल को फिलहाल यहाँ से बंद करते हैं, वापस चलते हैं वर्डप्रेस के डैशबोर्ड में एंड अपीयरेंस में आपको मिलेगा Rishi theme. Let's click on it. Okay, now यहाँ पे काफ़ी सारे देखो फीचर्स दिए हुए हैं। साइट आइडेंटिटी हम ऑलरेडी प्ले कर चुके हैं इस ऑप्शन के साथ में। कलर सेटिंग्स में फिलहाल प्ले नहीं किया है, बट कलर सेटिंग में आप कलर स्कीम सेट कर सकते हो। टाइपोग्राफी में आप डिफ़ॉल्ट हेडिंग वगैरह सेट कर सकते हो। ये है लेआउट वाला सेक्शन। तो चलिए लेआउट सेक्शन को एक बार चेक करते हैं। Let's click on it. फिर से देखिए कस्टमाइजेशन पैनल ओपन हो गया। ऑलराइट, सो लेआउट का सेक्शन ये है। अब यहाँ पे कंटेनर, कंटेनर मतलब जो एक्चुअल में सेक्शन होता है जहाँ पे आप कंटेंट पुट करते हो। सो बाय डिफॉल्ट इसकी जो विड्थ होती है वो है 1170 पिक्सल। आप चाहो तो इसको बढ़ा भी सकते हो, बट रिकमेंडेड ये नहीं है। जो डिफॉल्ट सेटिंग है उसको एज it is रहने दीजिए। इसके बाद नीचे आते हैं कंटेनर वर्टिकल स्पेसिंग, यानी वर्टिकली कंटेनर की स्पेसिंग बाय डिफॉल्ट कितनी होती है, 80 पिक्सल होती है। और बाकी कुछ और भी डिफॉल्ट पैडिंग वगैरह यहाँ पे है। बैक चलते हैं हम। अब यहाँ पे चेक करते हैं साइड बार। साइड बार की जो डिफॉल्ट विड्थ है, अगर आप किसी भी पेज पे साइड बार को इनेबल रखोगे तो साइड बार की विड्थ 28% रहेगी। मतलब अगर 1000 विड्थ है टोटल पेज की तो उस केस में 280 पिक्सल सिर्फ साइड बार को ही अलॉट हो जाएगा। ना यहाँ पे देखिए दिया हुआ है डिफॉल्ट साइड बार लेआउट। अब अगर आप मान लीजिए किसी पेज के ऊपर साइड बार को इनेबल रखते हो तो डिफॉल्ट वो साइड बार कहाँ पे डिस्प्ले होगा। सो बाय डिफॉल्ट राइट में साइड बार डिस्प्ले होता है। आप चाहें तो लेफ्ट में इनेबल कर सकते हैं या फिर नो साइड बार कर सकते हैं हर एक पेज पे। मतलब बाय डिफॉल्ट किसी भी पेज के ऊपर साइड बार फिर डिस्प्ले नहीं होने वाला है। सो फिलहाल इस ऑप्शन को हम यहाँ पे सेलेक्ट कर लेते हैं and then we can click on publish, ताकि मैनुअली हमें बार बार पेजेस पे जा करके साइड बार को डिसेबल नहीं करना पड़ेगा। Let's come back. Okay, इसके बाद देखिए एक बटन दिया हुआ है स्क्रॉल टू टॉप। इस ऑप्शन को अगर आप इनेबल कर देते हो तो यहाँ पे एक बैक टू टॉप का ऑप्शन आ जाएगा। मैं एक बार इस पेज को पब्लिश करके आपको फ्रंट पेज पे दिखाता हूँ। Let's refresh our front page. Okay, let's scroll down. देखिए जैसे मैंने स्क्रॉल डाउन किया तो यहाँ पे एक बटन आ गया बैक टू टॉप का। आप इस पर क्लिक करोगे तो वापस हम ऊपर स्क्रॉल कर जाएंगे, मतलब मैनुअली आपको बार बार स्क्रॉल अप नहीं करना पड़ेगा। तो इस स्क्रॉल टू टॉप बटन से आप अपना टाइम और एफर्ट सेव कर सकते हो। Okay, now let's come back to the WordPress dashboard. So layout में फिलहाल इतने सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं। इसके बाद फिर है हमारे पास हेडर बिल्डर, हम ऑलरेडी प्ले कर चुके हैं हेडर के साथ में। ब्लॉग सेटिंग इसमें होती है। Let's jump on the blog settings page. So यहाँ पे काफ़ी सारे ब्लॉग पेज के लेआउट्स अवेलेबल हैं। बाय डिफॉल्ट तो क्लासिक लेआउट ऐसा होता है, बट आप चाहें तो ब्लॉग पेज का लेआउट इस टाइप से भी कर सकते हैं। मतलब लिस्टिंग टाइप में आपके ब्लॉग पोस्ट दिखाई देंगे। आप चाहें तो ग्रिड टाइप का कर सकते हैं, आप चाहें तो मैसनरी टाइप का भी कर सकते हैं। यार इतने सारे फीचर्स आपको free theme में किसी में नहीं मिलते हैं, आपको सबके प्रीमियम एड ऑन परचेज करने पड़ते हैं, बट rishi theme में कमाल के फीचर्स हैं ये।
इसके साथ ही साथ में पोस्ट के एलिमेंट्स को भी री ऑर्डर कर सकते हो, यानी सिंगल पोस्ट वाला जो पेज आएगा उसमें सबसे ऊपर फीचर्ड इमेज फिलहाल दिखने वाली है, फिर पोस्ट मेटा आएगा, फिर टाइटल आएगा। आप चाहें तो इनके ऑर्डर्स वगैरह को भी चेंज कर सकते हैं। सिंपली यहाँ से आप ड्रैग एंड ड्रॉप करके लाइक दिस। ओके, फिलहाल मैं इसको छेड़ूंगा नहीं। फिर ब्लॉग पेज के लिए यहाँ पे साइड बार का लेआउट है, राइट नाउ डिफ़ॉल्ट है। इसके अलावा आप चाहें तो कस्टम, अ, साइड बार के लोकेशंस वगैरह भी सेट कर सकते हैं, लाइक राइट में साइड बार आना चाहिए, लेफ्ट में या कहीं पर भी नहीं। तो फिलहाल मैं रेकमेंड करूंगा जब आप ब्लॉग पेज के लिए, अ, यू नो सेटिंग्स को सेट कर रहे हो तो उस केस में राइट साइड बार को ही इनेबल रखें ताकि आप कुछ कॉमन एलिमेंट्स अपने हर एक ब्लॉग पेज पे दिखा सकें। देन आफ्टर यहाँ पे कुछ और सेटिंग्स फिलहाल मिल जाती है, इन्हें हमें चेंज करने की जरूरत नहीं है। At last we can click on publish. Now let's come back to the WordPress dashboard. Okay, scroll down करते हैं। इसके बाद फुटर बिल्डर हम ऑलरेडी प्ले कर चुके हैं, पेज सेटिंग भी हम देख चुके हैं, साइड बार सेटिंग्स भी हो चुकी हैं। तो ये कुछ अच्छे फीचर्स हैं आपको जो rishi theme में बहुत ईजिली मिल जाते हैं और इस थीम पे आप ऑलमोस्ट किसी भी तरह की वेबसाइट बना सकते हैं, चाहे वो बिजनेस वेबसाइट है, चाहे वो, अ, ई कॉमर्स स्टोर है, ब्लॉग है, एफिलिएट मार्केटिंग साइट है, किसी भी टाइप की साइट आप बहुत ईजिली इस थीम के ऊपर बना सकते हैं without spending a single money on theme purchase. So I hope ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। प्लीज़ लाइक करना मत भूलिएगा। अगर आपको कोई क्वेरी या क्वेश्चन है just drop in the comment section और इसी तरह के और भी हेल्पफुल वीडियोस के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you so much and have a wonderful day.